Started. Hello everyone, welcome to Engineers Wallah. Very good morning to all of you. कैसे हैं आप सभी? जल्दी से मुझे बता दीजिए लास्ट लेक्चर में आप लोगों को कितना कुछ सीखने को मिला है, ये भी एक बार कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए। तो आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। कमेंट बॉक्स में आप लोगों की एनर्जी दिख जानी चाहिए और एकदम टाइम पे, जैसा कल हम लोग दो पांच मिनट लेट हो गए थे, आज मैंने बोला था कि आज आपकी क्लास जो होगी वो एकदम टाइम पे होगी, ठीक है। और मेरी जो आवाज है वो एकदम परफेक्ट आ रही है कि नहीं आ रही? मुझे ऐसा लग नहीं रहा, आवाज नहीं आ रही ना, क्लियर आ रही है सही? चलो ठीक है। तो एक बार सभी लोग मुझे आवाज और ये सारी चीजें कल क्लियर कर देंगे कि आपको मेरी आवाज आ रही है, आप लोगों को मैं सुनाई दे रहा हूं अच्छे से। तो हम लोग शुरू करते हैं आज की क्लास को। आज की क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होगी और कल वाली क्लास में एक टॉपिक रह गया था जिसका नाम था स्टोन मैसनरी का पार्ट था, that is was the ashlar masonry. तो एसलर मैसनरी के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, then उसके बाद इसको प्रॉपरली स्टार्ट करेंगे बढ़िया तरीके से। और आज मुझे लग रहा है कि मौसम बहुत अच्छा है, इसलिए सारे जो हमारे भाई हैं सिविल इंजीनियर्स वो सबके सब सो रहे हैं, आराम से सो रहे हैं, मुझे ऐसा फील हो रहा है, है ना। तो जल्दी से एक बार बताइए, हमारे यहाँ पे बहुत शानदार बारिश है आज, बाहर में आया अभी ऑफिस आ रहा था तो एकदम शानदार जो है बारिश आ रही थी। तो I hope आप लोगों के शहरों में भी, आप लोगों के गांव में, कस्बों में भी बारिश का माहौल होगा, अच्छा मौसम हो रहा होगा, है ना। चलिए, उत्तराखंड में तो बारिश बहुत होती है। ओके, हाँ हाँ बिल्कुल होती होगी यार, वो तो ड्रीम प्लेस है लोगों का। चलिए तो शुरू करें हम लोग। Voice not clear, voice not clear, good morning. एक बार बता दीजिए, एक मिनट रुकिए एक बार। आलोक भाई आवाज क्लियर नहीं है यार, जस्ट वन मिनट, तब तक सभी बच्चे आ भी जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। एक बार आवाज क्लियर नहीं आ रही, चेक करो यार एक बार। <clears throat> चलिए अभी एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट में चीजें ठीक हो जाएंगी, फिर हम लोग शुरू करेंगे प्रॉपर वे में। ओके, सुन के देखो एक बार, अभी देखें, बताएं मुझे जल्दी से, आवाज आ रही है सभी को अभी? क्लियर? क्लियर है, ओके, अभी क्लियर है? जल्दी से बता दीजिए, क्लियर है सर? ओके ओके, चलिए वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। चलिए हम लोग शुरू करें फिर अपने इस जर्नी को, आज के इस शानदार से जबरदस्त से चैप्टर को, और ये बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। ओके हाँ अभी ठीक है, क्लियर है। ओके चलिए फिर शुरू करते हैं हम लोग। आज क्लास को हटा दीजिए।
और पास में लगाना, अभी ठीक है, उसी वजह से दूर किया था इसको। ओके, अभी अभी सुन के देखो एक बार, आवाज आ रही होगी सही। अभी बताएंगे एक बार सभी लोग एकदम परफेक्टली क्लियर है तो हम लोग फिर शुरू करते हैं अपनी इस क्लास को जिसका नाम है brick And brick masonry. यह हमारा थर्ड लेक्चर है। लास्ट वाली जो क्लास थी उसके अंदर भी हमने कुछ चीजों को छोड़ दिया था, उसके बारे में मैं डिस्कशन करूंगा। लाइम वाला पार्ट जो है वो आपको मैंने उसके नोट्स दे दिए, तो प्लीज आप लोग वहां से उसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इतना समय नहीं मिल पा रहा है यहाँ पे, लेकिन आज की जो क्लास रहेगी वो थोड़ी लंबी रहेगी, दो घंटे से ज्यादा की, ऑलरेडी मैं आपको बता देता हूं। तो बने रहिएगा क्लास में अंतिम समय तक, लास्ट समय तक, जैसा हम लोग डेली पढ़ाई कर रहे हैं। ओके, चलिए हो गया, डन है एकदम। ये हटा दो एक बार यहां से, हाँ चलिए शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे हम लोग बात करेंगे बीएमसी एंड सीटी सब्जेक्ट को, जिसमें हम लोग कौन सा टॉपिक कौन सा चैप्टर देख रहे हैं, that is brick and the brick masonry, मतलब ईंट और ईंट की चिनाई, इस चैप्टर को हम लोग देख रहे हैं इस जगह पर, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। सर सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, that is the brick, क्या लिखा है पहला पॉइंट brick, उसके बाद में पढ़ेंगे brick masonry और उसके बाद में पढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उसकी, ठीक है, साथ साथ। चलिए अभी देखें, सबसे पहले जैसा मैं हमेशा बताता हूं कि ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, और बहुत अच्छे अच्छे नोट्स, कंटेंट या आपके क्वेश्चंस के सॉल्यूशन आपको देखने को जो है मिलेंगे इस जगह पर, ठीक है। ओके, वॉइस स्लो है सर, अरे यार एक मिनट रुको, सही में प्रॉब्लम है क्या वॉइस में? मैं एक बार सुन लूं एक बार अच्छे से आवाज को। परफेक्ट तो आ रही है यार आवाज, अच्छे से आवाज को नहीं, एक बार आवाज, फोन की आवाज बढ़ाओ, एकदम परफेक्ट है। परफेक्ट तो आ रही है, मेरे फोन में ही परफेक्ट आ रही है यार, आपको पता नहीं क्या दिक्कत है। चलो ये बकवास नहीं, क्लास में एकदम परफेक्ट है। क्लास का डिस्टर्बेंस करोगे तो उतना ही ज्यादा आपके टाइम वेस्ट होगा, मेरा भी टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। ऑलरेडी पांच मिनट हम लोग वेस्ट कर रहे हैं। ओके, स्लो आ रहा है, ठीक है सर। अब अब ये फालतू बातें नहीं होंगी ना क्लास के अंदर, हम लोग पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं। चलिए तो सबसे पहले देखें आज हम लोग क्या पढ़ेंगे। आज मैं आपको एक चीज बताता हूं, that change your life in one year. एक साल में अपनी लाइफ को कैसे चेंज करें, आप लोगों ने कैसे चेंज किया होगा। तो सबसे पहले लिखा है रिमूव द नेगेटिव पीपल्स, जो नेगेटिव लोग हैं उनसे दूर रहें। दूसरा, commit 500% to your goal, मतलब कि जो आपने खुद से एक गोल डिसाइड किया है उसके लिए 500% ज्यादा एफर्ट डालने की कोशिश करें ताकि उसे टाइमली अचीव कर सकें। दूसरा यहां पे लिखा हुआ है स्टे हम्बल, बहुत ज्यादा ही हम्बल रहें लोगों के लिए, अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए हम्बल रहने की कोशिश करें। नेक्स्ट लिखा है learn from all the mistake, जितनी भी गलतियां आप लोगों ने अपने जीवन में की हैं उन गलतियों से सीखने की जरूरत है, तो उन गलतियों से हमेशा सीखें। देन उसके बाद लिखा हुआ है कीप बिल्डिंग रिलेवेंट स्किल्स, मतलब कि जो रिलेवेंट स्किल्स हैं जो आपके काम आने वाली हैं जिंदगी में, उन स्किल्स के ऊपर काम करें, उनको हमेशा डेवलप करने की कोशिश करें। और लास्ट में लिखा हुआ है रीइन्वेस्ट योरसेल्फ, मतलब खुद को, अपने आप को एकदम निखार के लोगों के सामने प्रस्तुत करें। This should be your attitude. ये आपका होता है कि change in goal in one year, एक साल में अपने गोल को कैसे आप चेंज कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज का अपना लेक्चर, जिसमें कल वाला टॉपिक हम लोग सबसे पहले करेंगे, जिसका नाम था एस्लर मैसनरी। क्या था नाम चैप्टर का? That was the ashlar masonry. अब देखिएगा एक बार क्या लिख रहा है इस जगह पे एस्लर मैसनरी में, that ashlar masonry is a type of the stone masonry which is formed using the finely dressed stone of same size shape. अब देखो जैसे मैंने बताया था आप लोगों को, एक थी आपके पास में कौन सी, that was the rubble masonry. Rubble masonry में हम लोग क्या करते हैं, जो पत्थर होता है उसको कैसा लेते हैं, रफली स्टोन या फिर डायरेक्टली हम लोग क्वेरिंग करने के बाद में उस स्टोन को लगा देते हैं, ऐसा ही करते हैं। लेकिन यहां पर एस्लर मैसनरी के अंदर ऐसा नहीं किया जाता। एस्लर मैसनरी एक प्रॉपरली ड्रेस्ड मैसनरी होती है, मतलब कि यहां पे एस्लर मैसनरी में जो स्टोन मैसनरी, एक ऐसी टाइप की स्टोन मैसनरी है जिसके अंदर हम लोग फाइनली ड्रेस्ड, मतलब कि बहुत ही सुंदर तरीके से उसको प्रॉपर शेप और साइज में कन्वर्ट करने के बाद में, और सेम साइज के स्टोन्स को, सेम शेप के स्टोन को, सेम टेक्सचर के स्टोन्स को हम लोग एक साथ लाइम या सीमेंट के मोटार के साथ में बिछा करके जमाते हैं और उसकी चिनाई करते हैं, और इसे हम लोग क्या कहते हैं, that is the ashlar masonry. ठीक है, नेक्स्ट लिख, और इसमें जो ज्वाइंट होते हैं वो एक दूसरे से राइट एंगल पे होते हैं, ये चीज मैं आपको आगे दिखाऊंगा। ओके, नेक्स्ट लिखा हुआ है the masonry build using the ashlar stones is rectangular where the cuboid blocks are laid in the horizontal course. मतलब जो एस्लर मैसनरी से जो बिल्ड स्ट्रक्चर होता है जिसमें कि एस्लर स्टोन यूज किए जा रहे हैं वो एकदम प्रॉपर रेक्टेंगुलर होती है, और जो इसमें क्यूबॉइड शेप के जो पत्थर यूज किए जा रहे हैं वो एकदम सिस्टमेटिक, आपको एक बढ़िया अरेंज्ड सिस्टमेटिक एक मैसनरी को शो करते हैं। ठीक है, आगे देखेंगे, और इसकी जो थिकनेस होती है बेटा वो यूनिफॉर्म होती है, जबकि जो आपके पास में हमने रूबल मैसनरी पढ़ी थी उसमें दीवार की जो थिकनेस होती है वो कभी भी यूनिफॉर्म नहीं होती है। ओके, चलिए बेटा आवाज कम है क्या, एक मिनट रुक जाओ यार, मेरा बाकी टाइम वेस्ट मत करना प्लीज क्लास के अंदर, ठीक है। एक हाँ, दो मिनट एडजस्ट कर लो, उसके बाद हम लोग कर लेंगे, ठीक है। अभी कोई दिख नहीं रहा, अभी आ जाएंगे वो स्टूडियो पर्सन तो मैं आपको सीख करा दूंगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या लिख रहा है उसके बाद में, तो यूनिफॉर्म थिकनेस होती है, जबकि और देखो प्लीज डिस्टर्ब मत करिए, है ना, मुझे प्लीज डिस्टर्ब ना करें। तो ये देखो, ये है बेटा आपकी एस्लर मैसनरी। अब आपको दिख रहा होगा एस्लर मैसनरी बड़ी सिस्टमेटिक दिखाई देती है, जबकि रूबल मैसनरी ऐसी दिखाई नहीं देती है। ओके, चलिए आगे बढ़ सकते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट पॉइंट जो आपका दिखा हुआ है ये है आपका type of the ashlar masonry कि सर एस्लर मैसनरी कितने टाइप की होती है। पहला एसलर फाइन मैसनरी, दूसरा एसलर कैम्फर्ड मैसनरी, तीसरा ashlar rock quarry faced, ashlar rough tooled masonry इसको बोल सकते हैं, या फिर लास्ट में आपके पास एसलर फेसिंग मैसनरी। ये चार तरीके की मैसनरी हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं अच्छे तरीके से। देखिएगा एक एक करके मैसनरी कैसी कैसी होती है। पहली बात तो ये दिमाग में फिट करिए, रूबल मैसनरी जो होती है वो आपकी रफली ड्रेस्ड स्टोन से बनाई जाती है या फिर बिना बिना ड्रेस की अनड्रेस्ड मैसनरी होती है। जैसे आपने चट्टानों से पत्थर प्राप्त किया उसी से आपने क्या कर दिया, चिनाई कर दी। सेम टू सेम जैसा आपने यहां पे, लेकिन यहां इस जगह पे अगर मैं बात करूंगा तो जब आप लोग एसलर मैसनरी करते हो तो इसमें सिस्टमेटिक प्रॉपर शेप साइज और टेक्सचर का आप एकदम सिस्टमेटिक उसको पहले ड्रेसिंग करते हो, उसके बाद उसका इस्तेमाल करते हो। रूबल मैसनरी के अंदर स्टोन की जो आपके पास में थिकनेस होती है स्टोन मैसनरी के बाद में उस वॉल की, वो आपकी इरेगुलर होती है, नॉन यूनिफॉर्म होती है, लेकिन यहाँ पे एकदम प्रॉपर यूनिफॉर्म थिकनेस होती है, हर जगह से सेम थिकनेस होती है। ओके चलिए, ओके आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में कि चार तरीके की ashlar masonry, ashlar fine masonry, ashlar chamfered masonry, ashlar rock masonry, ashlar facing masonry. देखिएगा एक बार, सबसे पहले पढ़ते हैं हम लोग एसलर फाइन मैसनरी। क्या लिखा हुआ है? एसलर फाइन मैसनरी। इसका डायग्राम देखेंगे सबसे पहले तो ये इसका डायग्राम है, एसलर लिखा हुआ है, एसलर फाइन मैसनरी जो सबसे पहले दिखाया था, ठीक है। अब देखिए एसलर फाइन मैसनरी क्या होती है? This is the finest type of the ashlar stone masonry, मतलब कि एसलर स्टोन मैसनरी का ये सबसे बढ़िया प्रकार है। आगे लिखा है the bed joints and the face of the stone are chisel dressed, मतलब जो आपके पास में बेड होते हैं, मतलब जहां से आपको स्टोन को जिसपे बिछाते जा रहे हो वो आपका जो बेड है जिसके ऊपर स्टोन को बिछाते बिछाते जा रहे हो वो, और जो जॉइंट है वो आपके एकदम चीजल से, छैनी हथौड़े से आराम से ड्रेस किए जाते हैं to remove all the unevenness, जो भी आपका ऊबड़ खाबड़ टेढ़ा मेढ़ा जो भी किनारे निकले होते हैं उनको अनइवननेस को रिमूव करने के लिए, and obtain the perfectly horizontal और वर्टिकल जॉइंट, जिससे कि परफेक्टली हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जॉइंट आपको प्राप्त हो जाए। नेक्स्ट लिखा हुआ है the mortar joint are so thin, mortar का जो जॉइंट है वो इतना पतला होता है इस जगह पे, thin that they are barely exposed, कि उनको बहुत ही मुश्किल से देखा जा सकता है, ठीक है, which give this type of masonry a very close and packed finish, मतलब कि इस मोटार के अंदर कोई फाइन मैसनरी है तो इस मोटार के अंदर जो आपके पास जॉइंट का जो थिकनेस होती है वो बहुत ही कम होती है, जिसको हम हम अपनी आंखों से बहुत ही रेयरली देख पाते हैं, दूर से तो बिल्कुल नहीं दिखेगी, जो कि इसको एक काफी पैक्ड फिनिश देती है और फाइन फिनिश देती है, ठीक है। देखेंगे एक बार डायग्राम में आपको पता भी नहीं चल रहा होगा कि इसमें कहीं पे भी मोटार का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन एक्चुअली इसमें मोटार का इस्तेमाल हो रखा है, ये आपको बहुत जरूरी है देखना। ये बात बहुत अच्छी कही एक बच्चे ने कि सर इसमें स्किल्ड मैसन की जरूरत पड़ती है, डेफिनेटली इसके अंदर स्किल्ड मैसन या स्किल्ड पर्सन की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट देखेंगे सर, नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपके पास, that is the ashlar chamfered masonry. अब देखो ये वाली मैसनरी बहुत बढ़िया है, क्या लिखा हुआ है? It is a special type of ashlar rock face in which the strip provided around the perimeter of the exposed face is chamfered at angle of 45 to the depth of the 25 mm। तुमने देखा होगा कई बार घरों के एलिवेशन में हम लोग इस तरीके की डिजाइन बनाते हैं। यहां पे होता क्या है सर, यहां पे हम लोग हर एक पत्थर की तरफ लिखा है ना इसमें, this is a special type of ashlar masonry, ये स्पेशल टाइप की एस्लर मेसनरी है। और इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, उस पत्थर के चारों तरफ, उसकी पैरामीटर, उसकी परिधि के चारों तरफ हम लोग एक स्ट्रिप प्रोवाइड करा देते हैं। लेकिन ये जो स्ट्रिप होती है ये टूल्स की सहायता से कैम्फर्ड की जाती है। कैम्फर्ड का मतलब क्या होता है, क्या बोल रहा हूं मैं, ये हमेशा आपकी with the help of some tools ये आपकी कैम्फर्ड की जाती है। और कैम्फर्ड कैसे की जाएगी, ये आपकी एक तो डेप्थ देखेंगे तो इसकी जो डेप्थ है, गहराई है, वो कितनी आपके पास 25 mm है। और अगर ये एंगल आप मेजर करोगे यहां से तो ये जो एंगल बना आपका ये 45 डिग्री एंगल आपका मेंटेन होता है। तो यहां पे लिखा हुआ है कि 45 डिग्री एंगल पे और 25 mm की डेप्थ पर हम इसे कुछ स्पेशल टूल से कैम्फर्ड करके बनाते हैं and this is known as the chamfered masonry. क्या कहलाती है ये? Ashlar chamfered masonry. I hope आपको ये समझ में आ गई होगी, बहुत बढ़िया है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपके पास, that is the ashlar rock quarry faced masonry. मतलब कि इसमें क्या होता है, ये जो मेसनरी है ना, ये दिखती ही कुछ पुराने जमाने की टाइप है, ठीक है। जैसा आपको दिख रहा होगा, इसको ऐसा नहीं कि देखिए ये थोड़ी सी रफ रही है सर, इसमें अच्छे से हमने किया नहीं है इसकी ड्रेसिंग, नहीं, इसकी स्टाइल ही ऐसी है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है पढ़ेंगे एक बार। In this type of ashlar masonry, इस तरीके की एस्लर मेसनरी में the beds and the sides are finally chisel dressed. जो आपके पास बेड्स होते हैं और जो आपके पास में साइड्स होती हैं वो काफी ज्यादा फाइनली चीजल ड्रेस्ड होती है। मतलब चीजल मतलब समझते हो ना, छैनी हथौड़े से ड्रेस की गई होती हैं। बट जो एक्सपोज फेस होता है, एक्सपोज फेस का मतलब सामने से जो इसका फेस दिखाई दे रहा है हमें, जैसे दीवार है तो सामने से जो मुझे दिखाई दे रहा है, तो इस फेस को, जैसे घर के सामने का जो फ्रंट होता है अपना, वो जो फेस है, अगर उस पर मैं इसको कर रहा हूं तो यहां पे आप लोग, हम लोग क्या करते हैं, इसको रफिंग टूल से, रफ टूल से इसको ड्रेस करते हैं। रफ टूल से ड्रेस क्यों करते हैं? क्योंकि इसकी डिजाइन ही कैसी होती है, रफ होती है, स्टाइल जो उसकी रफ होती है, इस वजह से। एक बच्चा पूछ रहा है कि सर इसको 45% ही क्यों करते हैं? बेटा देखो, पहली बात तो पीएचडी करने नहीं आए हम लोग, पीएचडी करनी नहीं है बेटा इसके अंदर। एक बात दिमाग में फिट कर लो कि पीएचडी तो बिल्कुल नहीं करने आए हम लोग, ठीक है। दिमाग में अभी फिट ये करना है, SSC JE में पूछा जाएगा क्यों करते हैं, और दूसरी चीज क्यों करते हैं, तो बेटा ये एस्थेटिक लुक बनाने के लिए करते हैं। कोई और एंगल पे तुम देखना एस्थेटिक लुक इतना अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, इस वजह से ऐसा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो ये बात समझ में आ गई। नेक्स्ट लिखा है the dressing give the masonry a rough expose finish to the masonry. मतलब कि जो ड्रेसिंग होती है, जो, जो हम लोग उसको रफ टूल से ड्रेसिंग कर रहे हैं, वो इसको एक पुराने जमाने टाइप, एक रफ मेसनरी टाइप लुक देता है, जो कि उसको एक अलग तरीके की मेसनरी में कन्वर्ट करता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपका एस्लर फेसिंग मेसनरी। क्या नाम है? एस्लर फेसिंग मेसनरी। लिखा हुआ है this type of ashlar masonry use to give the building and expose and good aesthetic. मतलब कि एक बिल्डिंग को एक बढ़िया एक लुक देने के लिए, एस्थेटिक लुक देने के लिए हम लोग इसको बनाते हैं। जैसा आपको दिख रहा होगा बिल्कुल brick जैसी दिखाई दे रही है। क्या दिख रही है? brick जैसी दिखाई दे रही है। ओके, क्या लिखा हुआ था? Expose faces of the stone are rough tooled and chamfered. मतलब कि जो इसके यहाँ पे जो आ, आपके पास में दिखाई दे रहा है पत्थर, इसको बाहर से हम लोग कैम्फर्ड भी करते हैं। देखा होगा आपने कई बार एक ड्रिल मशीन होती है और ड्रिल, सॉरी ड्रिल नहीं, कटर होती है जो आपके पास में देखा होगा आपने, तो जिसमें ब्लेड लगा होता है, तो इस ब्लेड से हम लोग इस पर डिजाइन भी बनाते हैं और साथ ही साथ इसको कैम्फर्ड भी करते चले जाते हैं। इससे इसका एस्थेटिक लुक जो है वो बहुत ही शानदार आपका हो जाता है। ठीक है, आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आपके पास में यहां पे एक क्वेश्चन भी दे रखा है, इसमें दिया गया है the type of masonry in which the stone of the irregular size and shape are used and there is no regular course is known as. जल्दी से इसका आंसर बताएंगे। मतलब कि, और भाई देखो, एक तो मुझे आज वैसे अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि कल वाली 700 बच्चे थे, आज 500 बच्चे रह गए। तो ये अगर आपकी हरकतें हैं तो यार मेरा कैसे मन करेगा पढ़ाने का इस चीज में, थोड़ा सा तो विचार कीजिए इस बात के ऊपर। ठीक है, तो क्या लिखा है बेटा, the type of masonry, masonry का एक ऐसा टाइप जिसमें कि स्टोन जो होता है इरेगुलर साइज का होता है और शेप का होता है, और जिसको हम लोग जहां पे हम लोग नो रेगुलर कोर्सेज, वहां रेगुलर कोर्सेज होते ही नहीं है, तो वहां पे हम लोग कौन सी मैसनरी का इस्तेमाल करते हैं। पहला लिखा हुआ है अनकोर्स्ड रूबल मैसनरी, दूसरा लिखा है कोर्स्ड रूबल मैसनरी, तीसरा लिखा है यूनिफॉर्म रूबल मैसनरी और ड्राई रूबल मैसनरी। तो मैंने आपको बताया था और बहुत बढ़िया सही आंसर दिया आप सभी ने, अनकोर्स्ड रूबल मैसनरी। ठीक है, तो सीधी सीधी भाषा में ये बात समझ में आ गई आपको, देखते ही आपको क्लियर हो गया है। ठीक है, चलिए आप लोग तो हैं लेकिन भाई एक एनर्जी रहती है, है ना, एनर्जी भी तो रहनी चाहिए। चलिए, तो ये बात आपको समझ में आई होगी, आई होप आपने बढ़िया तरीके से इसको समझ लिया होगा और कर लिया होगा। चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं आज का हमारा सबसे जबरदस्त टॉपिक जिसका नाम है brick. जल्दी से कमेंट बॉक्स में एक एनर्जी दिखाई दे जानी चाहिए मुझे कि हाँ सर ये वाली एनर्जी है और हम लोग इस चैप्टर को इतना दिल से पढ़ेंगे कि मजा आ जाएगा। जल्दी से बताएंगे एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर आप लोगों का जो जोश है वो एक बार दिख जाना चाहिए मुझे स्क्रीन के ऊपर। ठीक है, चलिए शुरू करें। ओके, स्टार्ट करते हैं हम लोग। क्या लिख रहा है इस जगह पे, brick. वैसे मेरी जो वीडियो है उसको आप टू एक्स टाइम देखते हो तो बहुत ज्यादा फास्ट नहीं हो जाती, ऑलरेडी मैं बहुत फास्ट और बहुत एनर्जी के साथ पढ़ा रहा होता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहला बहुत ही शानदार सा चैप्टर है ये, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा और आप लोगों को काफी ज्यादा फायदा होगा इस चैप्टर में। ठीक है, डायरेक्ट आप लोगों को क्वेश्चंस मिलेंगे एग्जाम में। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, brick are the basic unit of any civil engineering structure. कोई भी civil engineering स्ट्रक्चर का जो एक बेसिक यूनिट होती है वो है brick. मतलब कि brick के बिना तो स्ट्रक्चर को बनाना नामुमकिन सा लगता है। बात सही है, नामुमकिन सा लगता है किसी भी एक स्ट्रक्चर को बनाना। अब यहां पे देखो आप लोगों को दिख रहा होगा, यहां पे हम लोग जो इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, this is the brick. क्या चीज है सर, ये आपके पास में है brick. ओके, और, और इसको अगर मैं देखूं, ये जो आपके पास में एक जो धागा लग रहा है, किसके लिए लग रहा है बेटा, ये आपका फॉर अलाइनमेंट, मतलब कि जो आपके पास में जो ये जॉइंट बना रहे हैं, ठीक है, ये आपके टेढ़े मेढ़े ना हो जाए और प्रॉपर अलाइनमेंट में आपकी दीवार बने, एकदम एक सीध में दीवार बने, उसके लिए किया जा रहा है। ठीक है, समझ में आ गया। ओके, चलिए अब दूसरा पॉइंट देखेंगे हम लोग साथ में। ये जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये ये क्या है sir? This is the mortar. क्या है आपका ये? This is the cement sand mortar, cement sand mortar है ये आपका। तो तीन, तीन चीज आपको दिखाई दी। पहला आपको दिखाई दिया, और ये क्या है सर आपके पास में? ये आपकी कन्नी है। क्या है बेटा? ये आपकी कन्नी है। क्या करते हैं इससे? इससे हम लोग इस मोटार को फैलाते हैं और इसको अच्छे से स्प्रेड करते हैं पूरी दीवार, पूरी की पूरी इस जगह पर। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ जाते हैं सर नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, बढ़िया तरीके से सिस्टमेटिक वे में। यहाँ पे वापस से एक लाइन वही लिखी हुई है कि bricks जो होती है वो बेसिक यूनिट होती है किसी भी civil engineering स्ट्रक्चर की। अब जैसे कि आपके सामने एक brick दिखाई गई है बहुत ही बढ़िया तरीके से, आई होप आप लोगों को ये समझ में भी आ गई होगी। ठीक है, चलिए करें एक बार, चलिए ओके करें एक बार। तो देखें एक बार क्या होगा इसमें कि ये जो आपके पास में brick है, ये brick आप लोगों की, ये जो brick है आप लोगों की, इसमें आपके पास कुछ चार पार्ट हैं। कैसे सर? ये जो brick है इसका जो टॉप सरफेस है, ये वाला जो टॉप सरफेस दिखाई दे रहा है आप लोगों को, ये वाला जो टॉप सरफेस है बेटा, इसे हम लोग बोलते हैं फ्रॉग। क्या बोलते हैं? इसे हम लोग बोलते हैं फ्रॉग। ठीक है, ध्यान रखना। ओके, जो टॉप सरफेस है इसे हम लोग बोलते हैं फ्रॉग। और इसके ऊपर क्या होता है, कई बार कंपनी का नाम भी लिखा होता है। जैसे मान लो ए बी सी डी एक नाम है कंपनी का, तो मैन्युफैक्चरर कंपनी का नाम भी लिखा होता है। अब ईंट का जो आपका लॉन्गेस्ट पार्ट होता है और एक शॉर्टेस्ट पार्ट होता है, तो ये मान लो ईंट का क्या है बेटा, ये आपका ईंट का एक लॉन्गेस्ट पार्ट है जिसे हम लोग बोलते हैं स्ट्रेचर। क्या बोलते हैं? स्ट्रेचर बोलते हैं। और ये आपके पास में ईंट का शॉर्टेस्ट पार्ट है जिसे हम लोग हेडर कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम लोग? इसे हम लोग हेडर कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? इसे हम लोग हेडर कहते हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट देखेंगे, ये आपके पास में जो टॉप है, टॉप सरफेस, ये वाला जो पार्ट दिखाई दे रहा है, इसे हम लोग क्या कहेंगे? इसे हम लोग फ्रॉक कहेंगे। अब यहाँ पे जो इसका डायमेंशन होता है वो क्या है? इंडियन स्टैंडर्ड के अनुसार इसका जो डायमेंशन है वो आपके पास कितना है? This is 190, this is 90 height इसकी दिख रही होगी यहाँ पे, और इसकी विड्थ भी 90 है। तो टोटल अगर इसकी यूनिट, मतलब टोटल अगर इसका मैं साइज के बारे में बात करूंगा तो इसकी साइज कितना हो गया बेटा? 190 mm into 90 mm into 90 mm, ठीक है, L into B into H, ठीक है, ये लेंथ हो गई, ये बी मतलब विड्थ होगी और ये इसकी हाइट होगी, ठीक है। L into B into H देखेंगे तो कितना हो जाएगा, 190 इंटू 90 इंटू 90 आपके पास वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ पे बोला मैंने कि brick are the basic unit of any civil engineering structure, किसी भी civil engineering स्ट्रक्चर की बेसिक यूनिट होती है brick, और इसका जो डायमेंशन है वो है आपके पास 190 इंटू 90 इंटू 90। एक चीज मैं क्लियर कर देता हूं, ये क्वेश्चन एग्जाम में जाने कम से कम बता रहा हूं आप लोगों को, हजारों बार पूछा जा चुका है अलग अलग एग्जाम्स के अंदर, इंटरव्यूज के अंदर, आपके, अ, यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के अंदर। तो यहाँ पे देखो एक चीज क्लियर समझने की कोशिश करना, ठीक है, क्लियर समझने की कोशिश करना। यहां पे क्या लिखा हुआ है आपके पास में, ये जो एग्जाम में पूछा जाएगा कि longest part of the brick is called the stretcher, shortest part of the brick is called the header. और brick और जो आपके पास टॉप सरफेस पे जो डिप्रेशन बना हुआ है, जो गड्ढा बना हुआ है, उसे हम लोग क्या कहेंगे? तो सर उसे हम लोग कहेंगे आपका फ्रॉक कह देंगे। क्या कह देंगे उसे हम लोग? उसे हम लोग फ्रॉक कह देंगे। तो ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट चल रहा है। अब यहां पे समझने की कोशिश करना बेटा, इसका जो टोटल डायमेंशन है 190 इंटू 90 इंटू 90। तो अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इस वाले सेक्शन को देखूंगा तो इसका डायमेंशन कितना हो जाएगा स्ट्रेचर का, that is यहां पे लिखा भी हुआ है 190 ऐसे और 90 ऐसे, तो टोटल कितना हो गया बेटा 190 इंटू 90, ये आपके पास में वैल्यू होगी। कितनी होगी? 190 इंटू 90 एमएम इसकी वैल्यू हो गई। अब हेडर की बात करूंगा तो ये भी आपका कितना है बेटा, ये आपका 90 है यहां से यहां तक, और ये भी आपका यहां से यहां तक कितना है 90। तो फाइनली इसका डायमेंशन कितनी हो जाएगी टोटल हेडर की, दैट इज 90 इंटू 90 हो जाएगी। उसके बाद में जो आपका फ्रॉक बचा, तो फ्रॉक को देखेंगे आप तो फ्रॉक में क्या होता है बेटा, ये इसका जो डायमेंशन है वो अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग लिखा हुआ है। जैसे किसी जगह पर nine into four into one लिखा हुआ है, किसी जगह nine into four into two लिखा हुआ है, किसी जगह पर ten into four into one लिखा हुआ है, और किसी जगह पर ten into four into two लिखा हुआ है। जो आपको सूटेबल एग्जाम्पल या आपका आंसर लगता है आप उसके अकॉर्डिंग अपना आंसर यहाँ पे चूज कर लेना और इसका आंसर दे देना। तो I hope जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएंगे कितने क्वेश्चन क्लियर हुए sir. Shortest part header, longest part stretcher, top surface पे डिप्रेशन को फ्रॉक बोलेंगे। डायमेंशन, brick की डायमेंशन चार हो गए, brick की डायमेंशन 119 टू 19 टू 90, उसके बाद स्ट्रेचर की डायमेंशन 119 टू 90, हेडर की डायमेंशन 19 टू 90, फ्रॉक की डायमेंशन आपके पास में nine into four into one, ten into four into one, nine into four into two, ten into four into two. तो नौ क्वेश्चन लगभग लगभग यहां से आपके बन जाते हैं। अब इसको कभी भी आप लोगों को भूलना नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर है सभी को। देखो एक बच्चा पूछ रहा है सर फोर और वन क्या है, जैसे कि ये बेटा सेंटीमीटर में एक सेंटीमीटर जो होता है वो आपके पास में 10 एम एम के बराबर होता है, ठीक है। यदि मैं इसको सेंटीमीटर में लिखता तो इसको मैं लिखता 19 सेंटीमीटर इंटू नौ सेंटीमीटर। बेटा अब तो ऐसी हरकतें मत करो, और 9 सेंटीमीटर एग्जाम एकदम पास में, तुम अभी भी ऐसी चीजें पूछ रहे हो, ठीक है। तो ये जो डायमेंशन हुई इसका मतलब ये हुआ, जैसे nine into four into one का क्या मतलब है कि 9 तो ये ऐसे है, देख लो समझ लो इस बात को सर, 9 तो ये ऐसे है 9, ठीक है, समझाने का मतलब ये 9 सेंटीमीटर बोले या 90 एम एम बोल दो। और उसके बाद में सर 4 ये ऐसे है, कैसा 4 सेंटीमीटर ये आपका ऐसे है, 4 सेंटीमीटर। और जो इसकी गहराई है यहां से यहां तक की जो गहराई है ये कितनी है, this is this is 1 centimetre, यानी कि 10 एम एम। अब बात समझ में आ गई, अब भूलना मत, गलती मत करना, क्लियर है बेटा सभी को। फ्रॉक का साइज बता दिया, ten into four into one क्या होता है ये आपको बता दिया, nine into four into one क्या होता है ये आपको क्लियर कर दिया है सभी को, ठीक है, क्लियर है सभी को। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, नेक्स्ट पॉइंट क्या रहेगा, ओके चलिए, तो यहां से कितने सारे क्वेश्चन आपके बन गए। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे sir, classification of brick. Brick का जो क्लासिफिकेशन होता है दो तरीके से होता है। पहला है आपके पास में this is the modular brick, कौन सा है, फर्स्ट है आपके पास में मॉड्यूलर brick और दूसरा है आपके पास में ट्रेडिशनल brick. कौन सा है, एक है मॉड्यूलर brick और एक है ट्रेडिशनल brick.
मतलब कि समझना इस बात को भी, ऐसी brick, एक तो आपके पास में क्या है मॉड्यूलर brick है, एक आपके पास में ट्रेडिशनल brick है। तो ऐसी brick जिसका साइज नेशनल लेवल पर डिसाइड किया जाता है उसको मॉड्यूलर brick, जिसका साइज आपका नेशनल लेवल की जगह स्टेट लेवल पर डिसाइड किया जाता है उसे हम लोग ट्रेडिशनल brick बोलते हैं। तो दो चीजें क्लियरली समझ में आ गई सर, मॉड्यूलर brick समझ में आ गया और आपको ट्रेडिशनल brick जो है वो भी आपको समझ में आ गया है, ठीक है। ट्रेडिशनल brick भी आप लोगों को जो है समझ में आ गया है। बस एक मिनट मुझे देंगे तो आप लोगों के लिए बहुत शुक्रिया रहेगा। एक मिनट, एक क्या मैसेज आया यार, एक मिनट बस देंगे तो यहां तक एक बार कमेंट बॉक्स में बता देंगे मुझे कि कंटेंट में मजा आ रहा है, डायग्राम्स के साथ समझना, और एकदम प्रॉपर मैंने वो डायग्राम्स का यूज किया है जो डायग्राम आप लोगों के लिए बेहतर होते हैं, जो डायग्राम्स आप लोगों को समझ में एक्चुअली में आते हैं, जिन डायग्राम्स को देख करके आप लंबे समय तक चीजों को याद रखते हो, मैं उन्हीं चीजों के ऊपर ज्यादा अच्छे से काम करता हूं। जल्दी से एक बार प्लीज मुझे बताएंगे कि यहां तक आप लोगों को प्लीज समझ में आ गया है तो जरूर बताएं, जरूर बताइए। यहां तक अगर आप लोगों को समझ में आ गया है तो मुझे जरूर बता दीजिए, ठीक है। जल्दी से बताएंगे यहां तक अगर समझ में आ गया है तो। ओके ओके, वेरी नाइस। चलिए बढ़े आगे, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलें फिर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्या आएगा। जस्ट वन मिनट, ओके, हाँ जी, हाँ <clears throat> एक बस अर्जेंट मैसेज था। क्या है, हमारी कई बार चीज़ें आ जाती हैं फैमिली में तो वो है। बाकी चलिए स्टार्ट कर देते हैं। ओके चलें स्टार्ट करें फिर हम लोग। तो और अपने फोन में भी इसको खोल के रख लेता हूँ। Okay, yes sir, yes sir, all clear sir. आवाज रुको जरा सर, लाइन डोरी का डाया कितना होता है बेटा, बताऊंगा, सब बताऊंगा, ठीक है, सारी चीजें बताऊंगा आगे। ओके चलो, ओके बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट पॉइंट की बात कर देते हैं। तो ट्रेडिशनल brick होती है, एक होती है बेटा मॉड्यूलर brick. जबरदस्त तरीके से आगे चलते हैं ना, बढ़िया तरीके से। तो देखेंगे एक बार, सबसे पहला पॉइंट क्या है आपके पास में, यह है आपका मॉड्यूलर brick. क्या नाम है बेटा, this is the modular brick. अब मॉड्यूलर brick का साइज देखो 190 इंटू 90 इंटू 90, क्या बोला गया, जिनका साइज नेशनल लेवल पर डिसाइड होता है, मतलब कि राष्ट्रीय स्तर पर इसका साइज आईएस कोड द्वारा भी इसका साइज कौन सा है बेटा, दिस इज 190 इंटू 90 इंटू 90। देख रहे हो क्या जबरदस्त ईंटा दिखा रखा, आरकेबी कंपनी ने बनाया इसको। कौन सी कंपनी है बेटा, आर के आरकेबी कंपनी है जिसने इसको बना रखा है। ये है आप लोगों का 190 इंटू 90 इंटू 90 का क्या आपका साइज का brick. और इसका साइज किस लेवल पर डिसाइड होता है बेटा, नेशनल लेवल पर डिसाइड होता है। दूसरा सुनेंगे, दूसरा आपके पास में क्या है, ट्रेडिशनल brick. अब देखो यहां पे तो साइज समझ में आ गया 190 इंटू 90 इंटू 90 एमएम, और ये आपका दिमाग में फिट भी हो गया। क्या हो गया सर, ये आपका दिमाग में जो है फिट भी हो गया, तो इसको फिट कर देते हैं। चलिए इसको फिट भी कर देते हैं सर, चलिए फिट हो गया, ओके। और ये डायग्राम इस सर, इसका मतलब ये होता है इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा। दूसरा क्या होता है सर, दूसरा होता है ट्रेडिशनल brick. अब ट्रेडिशनल brick के बारे में लिखा हुआ है, ऐसा brick जिसका साइज स्टेट लेवल पर यूपी में अलग, बिहार में अलग, महाराष्ट्र में अलग, झारखंड में अलग, अलग अलग स्टेट में अलग अलग इसका साइज होता है, ठीक है। तो यहां पे क्या लिखा हो बेटा, इसका जो साइज है वो है 230 into one forty into seventy six, two forty into one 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 four और इंटू सेवेंटी सिक्स, ये इसका क्या हो गया बेटा, साइज हो गया। तो ये इसको आपको ध्यान रखना है। अब जैसे आप बोलोगे सर ये कैसा साइज है, अब ये जो साइज है बेटा ये वेरी कर सकता है। क्या कह रहा हूं, ये जो साइज है ये it can vary, it can change और वेरी, मतलब ये वेरी कर सकता है, ये आपका चेंज हो सकता है अलग अलग स्टेट के अनुसार। लेकिन एक एवरेज, मतलब एक एवरेज सा रखा गया कि सर 230 थर्टी इंटू one one four into seventy six, इसे हम लोग एक स्टैंडर्ड चीज मान करके चल लेते हैं। तो मैंने लिखा size fixed on the state level और 230 थर्टी इंटू one one four into seventy six, यहां पे आपका असली कहानी चालू हो जाती है। ठीक है साहब, समझ में आ गई कहानी। बढ़ते हैं सर आगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। देखो यहां पे दिखा भी रखा है, this is 230, this is 76, this is 114, ठीक है। तो ये आप लोगों को क्या करना है, ध्यान रखना है। और देखो आगे कुछ चीजें और एक्सप्लेन करूंगा, टेंशन मत लो। ये बहुत जबरदस्त चीज है जो आप लोगों को बता रहा हूं, है ना। ये किस स्टेट का है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है बेटा। एक मैंने उसको भी एक आइडियल मान के कि इसके आसपास बाकी सारे स्टेट की जो वैल्यूज है वो आ जाएंगे, ठीक है। चलिए ओके सर, मॉडुलर और स्टैंडर्ड का फर्क क्या है? मॉडुलर और स्टैंडर्ड का फर्क पड़ता है जब हम लोग एक तो एक लोकल काम कर रहे हैं, हमारे घरों पे लेके आ रहे हैं, और दूसरा होता है कि हम लोग किसी एक प्रॉपर गवर्नमेंट स्ट्रक्चर को बना रहे हैं। तो गवर्नमेंट स्ट्रक्चर में आपने देखा होगा प्रॉपर हर एक चीज का हर एक सेंटीमीटर तक का ना हिसाब लिया जाता है, एस्टिमेट बनाए जाते हैं, ठीक है। घरों में तो 19-20 हो गया, तुम सोच रहे थे 10 लाख लगाने, तुमने 15 लगा ली, लेकिन गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट में अगर तुम्हें पता है ना, टेंडर वगैरह जानते हो, टेंडर बिड्स होती हैं, टेंडर्स जानते हो, तो और <clears throat> अर्नेस्ट मनी, ये सारी चीजें जो होती हैं, एस्टिमेट बनता है। <clears throat> तो अगर थोड़ा सा भी ऊपर नीचे हुआ ना तो सवाल जवाब हो जाते हैं। तो इसलिए उस साइज को स्टैंडर्ड मान के सारी कैलकुलेशन की जाती है। ये इसका एक बड़ा फर्क है, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए <clears throat> ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो यहां पे लिखा हुआ है कि standard size of the modular brick, एक मॉडुलर brick का स्टैंडर्ड साइज क्या होता है। अब देखो एक बात समझ लो क्लियरली, एक होता है बेटा स्टैंडर्ड साइज और एक होता है आपके पास एक, देखो क्या लिख रहा है इस जगह पे, स्टैंडर्ड साइज बोलो या इसको बोलो नॉर्मल साइज जो होता है brick का। अब इसका मतलब हुआ विदाउट मोटार, आपने इसको चिना नहीं है दीवार के अंदर, डायरेक्ट इसका आप सिर्फ और सिर्फ डायमेंशन देख रहे हो। तो कितनी डायमेंशन होगी सर, दिस इज 190, This is 90 and this is also 90, 190 into 90 into 90 mm without mortar. अब यहीं पर एक बात यहां पे क्लियरली लिखी हुई है, इसको जरा समझने की कोशिश करें। यहां लिखा है सर कि जो मोटार की थिकनेस होती है, जो सर मोटार की थिकनेस होती है वो 10 से 12 एमएम होती है। क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है कि सर जो मोटार की थिकनेस होती है वो 10 से 12 है, तो मैं एक एवरेज लेके चल लेता हूं, 10 एमएम इसकी थिकनेस है। तो 10 एमएम अगर इसकी थिकनेस है तो यहां पे 190 में 10 ऐड करोगे तो 290 में ऐड करोगे तो 100, 90 में ऐड करोगे तो 100। यहां लिखा हुआ है विद मोटार। यदि आप इसको दीवार में चिनाई कर रहे हो और उस टाइम पर जो brick होती है उसका साइज जो होता है विद मोटार, उसे हम लोग कहते हैं नॉमिनल साइज। इसको दिमाग में फिट कर लो बेटा, ठीक है। देखो एक चीज और बता देता हूं, इसको नॉमिनल साइज भी बोल सकते हो या इसको या इसको कन्वेंशनल साइज भी बोल सकते हो, ठीक है। क्या बोल सकते हो इसको? इसको आप लोग कन्वेंशनल साइज भी बोल सकते हो, आप चाहो तो इसको नॉमिनल साइज भी बोल सकते हो, ठीक है। कौन से को? विद मोटार को। अब यहीं पे हम लोगों ने क्या देखा, ट्रेडिशनल brick को भी देखा। तो ट्रेडिशनल brick का जो साइज है वो कितना था, 230 इंटू 114 इंटू 76 था। ये कैसा था आपके पास में, विदाउट मोटार। तो ये आपका एक ब्रेक, एक बेसिक साइज रहा, नॉर्मल साइज रहा। लेकिन जब हम लोग इसके ऊपर मोटार लगा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, या तो इसको कन्वेंशनल बोल दो या इसको आप लोग क्या बोल सकते हो बेटा, या इसको आप लोग नॉमिनल भी कह सकते हो। तो नॉमिनल बोलो या कन्वेंशनल बोलो एक ही बात है ना, नॉमिनल या कन्वेंशनल बोलो बेटा एक ही बात है। तो नॉमिनल या कन्वेंशनल साइज क्या होगा, लगभग लगभग इसका बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे देखो एक जगह पे क्या दिख रहा है आपको, 250 में आप ऐड करोगे तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी 250। जैसे यहाँ पे लिखा 230 से, अब बोलोगे सर 20 एमएम, नहीं भाई, ये जैसे कि मैंने बताया कि इसमें ये 240 भी हो सकता है, 245 भी हो सकता है, ठीक है। ये 114 की जगह, ये 114 की जगह आप लोगों का 110 भी हो सकता है, ये आप लोगों का 116 भी हो सकता है। सेम टू सेम 76 की जगह ये वैल्यू आप लोगों की 76 ना होकर 75 भी हो सकती है, 78 भी हो सकती है, 82 भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे एक और स्टैंडर्ड साइज ले लिया। जैसे यहाँ पे तो देखो एवरेज है, यहाँ पे 11 जुड़े हुए हैं, यहाँ पे 10 जुड़े हुए हैं, यहाँ पे बस 20 जुड़े हुए हैं। आप चाहो तो इसको 240 कर लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। आप बेटा आरसीसी भी मैं ही पढ़ाऊंगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप आराम से इसको समझ सकते हो, कर सकते हो। ओके, क्लियर है सभी को? चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो देखो अभी तक जो कहानी समझ में आई वो क्या समझ में आई कि सर बेसिक यूनिट है, यहाँ पे मैंने आपको बेसिक आइडिया दे दिया, उसके बाद brick का सारी कहानी आपको खोल के एकदम समझा दी। देन उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट मैंने क्या बताया, brick का क्लासिफिकेशन आपको पूरे बढ़िया तरीके से समझा दिया। दो तरीके की brick है, एक मॉड्यूलर है और एक क्लासिकल है, ठीक है, सॉरी एक आपकी एक मॉड्यूलर है, एक ट्रेडिशनल है। फिर मॉड्यूलर आपको बताया, एक्सप्लेन किया इसका साइज, फिर ट्रेडिशनल बताया, इसका साइज आपको दिखा दिया। देन उसके बाद में हर एक brick का, दोनों टाइप की brick का, चाहे वो मॉड्यूलर है चाहे वो आपकी ट्रेडिशनल है, दोनों का एक स्टैंडर्ड साइज क्या है और दोनों का कन्वेंशनल है नॉमिनल साइज क्या है, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी बढ़िया तरीके से, ठीक है। चलिए अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं सर, यहां से आगे जरा आगे बात करेंगे, इंपॉर्टेंट नोट के बारे में बात करेंगे। तो इंपॉर्टेंट नोट क्या है इस जगह पे, तो इंपॉर्टेंट नोट दिखा रहे हैं यहाँ पे, Weight of the standard brick, एक स्टैंडर्ड brick का जो वेट होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत बढ़िया है, इस तरीके से बच्चे आएंगे तो मेरे को मजा नहीं आ जाएगा। चलो तो क्या हुआ बेटा, यहां पे लिख रहा है थ्री टू थ्री पॉइंट फाइव, क्या लिखा मैंने, that is the three to three point five KG एक brick का वेट होता है। एक जो brick होती है उस brick का जो वेट होता है बेटा वो कितना होता है, तीन से साढ़े तीन किलो तक का उसका वेट रहता है, तीन से साढ़े तीन किलो तक का उसका जो है वेट देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहां पे weight of the ordinary brick masonry और brick masonry का जो ऑर्डिनरी यूनिट वेट होता है वो कितना होता है सर, वो होता है सोलह सौ से उन्नीस सौ बीस। कितना होता है, सोलह सौ से उन्नीस सौ बीस होता है। किताबों में कई बार देखोगे तो यहां पे लिखा होगा सोलह सौ से उन्नीस सौ या फिर सत्रह सौ से अठारह सौ भी कई जगह लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो इतना ज्यादा परेशान होने वाला पॉइंट नहीं है, आप थोड़ा बहुत इसके ऊपर काम करोगे तो आपको समझ में ये आ जाएगा, ठीक है। चलिए सर आगे बढ़ जाए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ जाते हैं आगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है इस जगह पे, The relation between the length, width and the thickness of mortar. Length, width, thickness of mortar के बीच में क्या रिलेशनशिप है, तो ये एक रिलेशनशिप है बेटा, L equals to two B plus T। क्या है, that is L equals to two B plus T। क्या है, L equals to two B plus T। जहां पे लिखा गया है कि in one brick width wall, एक brick मतलब कि एक ईंट के जितनी मोटी दीवार जो होती है, एक ईंट के जितनी जो मोटी दीवार होती है उतनी चौड़ाई के हिसाब से, मतलब कि क्या हुआ, नाइन इंचेस की जो वॉल होती है, या इसको वन नाइंटी या दो सौ एम एम की जो वॉल बोलते हैं, या बीस सेंटीमीटर की वॉल बोलते हैं, ठीक है, या इसको बीस सेंटीमीटर की वॉल भी कह सकते हैं। मतलब कि एक ईंट है कोई, जैसे मान लो ये एक ईंट है, अब इस ईंट की, ईंट की चौड़ाई के जितनी, ये, ये जो ईंट की आपके पास टोटल लेंथ है, इस लेंथ के जितना मैंने इस brick को ऐसे रख दिया तो इस दीवार की जो चौड़ाई होगी या दीवार की जो कह सकते हो आप लोग मोटाई होगी वो कितनी होगी, वन नाइंटी एम एम होगी, और दोनों तरफ मसाला या मोटार लग जाएगा तो एवरेज एक दो सौ एम एम के लगभग आ जाएगी। तो दो सौ एम एम की, दो सौ एम एम की जो आपके पास में दीवार है, या फिर कह दोगे आप लोग की एक ईंट की लंबाई जितनी दीवार की मोटाई है, उस दीवार के अंदर जो लेंथ, विड्थ और मोटार का जो रिलेशनशिप होता है वो आपके सामने यहां पे मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो क्या लिखा हुआ है बेटा, L is the brick length, B is the brick width, T is the thickness of mortar. Comment box में आ जाना चाहिए, समझ में आया कि नहीं आया जबरदस्त तरीके से, ठीक है। ये समझ में आ गया क्लियर सभी को। चलिए सर आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, modulus of plasticity of brick. Brick का मॉडुलस ऑफ प्लास्टिसिटी होती है बेटा पांच से seven, five to seven point five into ten to power three newton per M M square. ये स्क्वायर है, क्यूब नहीं है, स्क्वायर है, ठीक है, स्क्वायर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा, minimum thickness of the brick wall. किसी भी दीवार में यदि मैं ईंटों की चिनाई कर रहा हूं, क्या कह रहा हूं, किसी भी दीवार में अगर मैं ईंटों की चिनाई कर रहा हूं तो उस जगह पर एक जो, जैसे आपके पास में ये एक brick है, let's see कि ये आपके पास में एक brick है, ठीक है। अब ये brick है, अब मैं इसको दो तरीके से किसी एक वॉल के अंदर पुट कर सकता हूं, किसी भी वॉल के अंदर मैं इसको दो तरीके से पुट कर सकता हूं। देखिए ये आपके पास में जो इसका साइज रहेगा वो कितना रहेगा, ये आपका साइज रहेगा दिस इज द 190 mm, ठीक है। ये आपका जो साइज रहेगा दिस इज 90 mm, दिस इज 90 mm, और ये जो आपका साइज रहेगा ये भी आपका कितना है, दिस इज आल्सो 90 mm। तो ये मैं जो brick है इसको दो तरीके से रख सकता हूं, या तो मैं इस brick को, या तो मैं इस brick को डायरेक्टली कैसे रख सकता हूं, ऐसे रख सकता हूं सर, ऐसे दीवार में सामने से तुम्हें ऐसे दिखेगी, कहां से, साइड से दिखेगी, या फिर दीवार में मैं इसको ऐसे रख सकता हूं। बात मेरे हिसाब से आपको समझ में, सारी कहानी समझ में आ जाएगी। देखिए या तो मैं ईंट को इस दीवार में दो तरीके से रख सकता हूं, या तो मैं इस brick को कैसे रख सकता हूं, या तो मैं इस brick को कुछ ऐसे रख सकता हूं, ऐसे, ठीक है, ऐसे, और या मैं इस दीवार के अंदर इस brick को ऐसे रख सकता हूं। बात सही है, सही है, ऐसे रख सकता हूं, सही है एकदम बात। तो ये जब दो तरीके से रख सकता हूं तो मैं फिर भी आपसे पूछूं कि मिनिमम जो थिकनेस है मैं कैसे भी रखूंगा तो कम से कम थिकनेस कितनी आएगी, कम से कम थिकनेस आपकी 90 mm की जितनी तो आएगी आएगी 90 mm की जितनी। और अगर मैं इसको दीवार में लगा रहा हूं तो इसमें 10 mm का मोटार भी लगेगा, और जब इसमें 10 mm का मोटार लगेगा तो 10 mm के मोटार के साथ में टोटल मिला के, टोटल मिला के आपके पास जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी 100 mm। तो ये बोला जा रहा है कि मिनिमम थिकनेस जो होती है किसी भी एक ईंटों की दीवार की जो मिनिमम थिकनेस होती है बेटा वो आपकी 100 mm होती है। कितनी होती है बेटा वो आप लोगों की कितनी होती है, 100 mm आपके पास होती है। इस बात को दिमाग में फिट कर लीजिए, कितनी होती है बेटा, 100 mm आपके पास में होती है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही जबरदस्त। चलिए सर आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। यहां पे लिखे हुए कुछ पैरामीटर्स कि brick और स्टोन के बीच में डिफरेंसेस हैं। देखो कितना मजा आ रहा है समझने में, मतलब कि कोई चीज को थोड़ा दिल से समझोगे, अच्छे से समझोगे, 100% नहीं 2000 100% समझ में आएगी, 2000% समझ में आएगी, दिमाग में फिट होगी। चलिए तो यहां पे क्या लिखा गया सर आगे, एक तरफ है पैरामीटर, एक तरफ है bricks, एक तरफ है स्टोन। अब इसको ध्यान से सुनना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, कई बार इसमें से क्वेश्चन फंस जाते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। समझ नहीं आ रहा डीडीएजे नॉन टेक कैसे कवर करें बेटा, देखो क्लास के अंदर अभी तो मैं पढ़ा रहा हूं, तो ये चीज और नॉन टेक के बारे में मेरे से बेहतर और नॉन टेक के जो सेशंस पढ़े उनमें जाके देखो तो ज्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले क्या लिखा है बेटा, डेड लोड। अब देखो डेड लोड जो होता है वो brick का तो थोड़ा कम होता है डेड लोड, लेकिन आपने देखा होगा जो पत्थर होते हैं ना उनका वजन काफी ज्यादा होता है, उनका जो वेट होता है, उनका जो वजन होता है ना वो काफी ज्यादा होता है। तो इस वजह से जो डेड लोड है वो brick का तो कम है लेकिन स्टोन का ज्यादा है। फायर रेजिस्टेंस की बात करूंगा तो आपको पता है जो ईंटें होती हैं उन ईंटों को हम लोग क्या करते हैं, तेज टेम्परेचर पर पकाते हैं। फायर रेजिस्टेंस brick की बात कर रहा हूं तो brick को हम लोग हाई टेम्परेचर पे पकाते हैं तो इसका जो फायर रेजिस्टेंस है वो ज्यादा होता है कंपैरेटिव टू यहां पे स्टोन से, स्टोन के कंपैरिजन में।
और लेकिन मैं आपको बता चुका हूं कि जो सिलिका, सिलिशियस रॉक होती है जिनमें सिलिका उपस्थित होता है वो मेनली हाईली रेजिस्टेंस स्टोन की कैटेगरी में भी आते हैं, जैसे कि आपके पास कॉम्पैक्ट सैंडस्टोन, ठीक है, वो आपका हाईली फायर रेजिस्टेंस स्टोन को शो करता है, लेकिन उससे भी ज्यादा कौन होते हैं, brick होती हैं। ओपनिंग मेकिंग की बात करूंगा तो ईंटों से जब आप चिनाई कर रहे हो तो दीवार के अंदर ओपनिंग बनाना काफी ज्यादा आसान है कंपेयर टू स्टोन। स्टोन के अंदर हम लोग जब ओपनिंग बनाते हैं तो वहां पे उस पत्थर के अंदर से होल करना, ओपनिंग बनाना काफी टफ हो जाता है। नेक्स्ट है स्किल्ड लेबर एंड इकोनॉमी। तो brick के अंदर बहुत ज्यादा स्किल्ड लेबर की आपको आवश्यकता नहीं पड़ती और साथ में ही इकोनॉमिकल होता है, सस्ता होता है, इसकी हैंडलिंग आसान होती है, इसको यूज करना आसान होता है और इसके लिए आपको बहुत ज्यादा मटेरियल या कोई स्किल्ड लेबर की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन जब आप स्टोन मेसनरी की बात कर रहे हो, जैसे हम लोग पढ़ते हैं एसलर मेसनरी होती है, रूबल मेसनरी होती है, तो स्पेशली जैसे एसलर मेसनरी कर रहे हैं तो उसके अंदर हमें स्किल्ड लेबर की आवश्यकता होती है और इवन ये कॉस्टली भी होती है, इसकी हैंडलिंग भी कॉस्टली है, इसकी ड्रेसिंग अगर कर रहे हो तो ड्रेसिंग भी इसकी कॉस्टली होती है, साथ ही साथ इसका मेंटेनेंस भी कॉस्टली रहता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट मोटार का जॉइंट। तो यहाँ पे जो मोटार के जॉइंट होते हैं bricks के अंदर वो थोड़े पतले होते हैं और ये ज्यादा ड्यूरेबल होते हैं brick के जो जॉइंट है। लेकिन जो स्टोन के जॉइंट है ना वो आपके थोड़े थिक होते हैं, लेकिन ड्यूरेबल ये भी रहते हैं, लेकिन ये थिक जॉइंट बनाने पड़ते हैं हमें compare to brick, compare to brick. Life की बात करूंगा तो brick के, अभी तुमने जैसे सोचा होगा कि यार सर एसलर मेसनरी इनमें तो बहुत थिन मोटार यूज करते हैं, लेकिन एक सिर्फ एक टाइप के मेसनरी का कंपैरिजन हम लोग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट ओपनिंग का मतलब तुमने देखा होगा, जैसे आप लोग आ, कई बार दीवार जब बन रही होती है तो उसमें हम लोग ना क्या करते हैं, होल करते हैं और उस होल में करके फिर हम लोग वहां पे स्कैफोल्डिंग बना देते हैं और फिर उसके ऊपर बैठ के हम लोग आगे की दीवार की चिनाई करते हैं। आप समझ में आ गया होल क्यों बना रहे हैं, या फिर आप ये समझो कि विंडो बना रहे हैं हम लोग, तो उसके लिए हमें ओपनिंग बनानी पड़ेगी, दीवार के अंदर छेद करना पड़ेगा, या फिर आपके पास डोर बना रहे तो उस तरीके से हम लोग बात कर रहे हैं, ओके। देन उसके बाद या फिर आपको समझ में आ गया ओपनिंग अगर बनानी है, बाद में भी अगर बनानी है कोई वेंटिलेशन वगैरह के लिए तो भी टफ होगा। आगे बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट आपके पास लाइफ। तो लाइफ जो होती है brick की कैसी होती है, कम होती है, लेकिन जो पत्थर की जो स्ट्रक्चर है वो बहुत लंबे समय चलती है। आप चाहे किले देख लें, पुराने मंदिर इमारतें, जितने भी महल वगैरह हैं वो जो पत्थर से बने हुए वो आज भी सस्टेन कर रहे हैं अगर वो अच्छे पत्थर से बने हैं तो, ठीक है। तो इस वजह से पत्थर की जो लाइफ होती है वो ज्यादा अच्छी होती है कंपेयर टू brick. नेक्स्ट है मेंटेनेंस कॉस्ट। तो मेंटेनेंस कॉस्ट brick के अंदर हाई होती है लेकिन स्टोन के अंदर लो। क्यों ऐसा, ऐसा होता है? क्योंकि देखो brick के ऊपर आप लोगों को प्लास्टर भी करना पड़ता है, वो भी एक मेंटेनेंस कॉस्ट है। brick के ऊपर आप लोग और फिर उस दीवार के ऊपर आपको पुट्टी भी करनी पड़ेगी, पेंट भी करना पड़ेगा, उसको साफ रखने के लिए हर साल पेंट करना पड़ेगा। इसके अलावा आप लोग जब दीवार बनाते हो कोई भी, तो उस जैसे दीवार है कोई तो उसकी तराई भी करते हो बहुत ज्यादा, तो उसमें भी मतलब क्योरिंग करते हो, उसमें भी काफी ज्यादा पानी लगता है, तो मेंटेनेंस काफी हाई होता है, लेकिन स्टोन का कम होता है। वाटरप्रूफ की बात करूंगा तो brick आपकी कैसी है, लेस वाटरप्रूफ है कंपेयर टू स्टोन के, क्योंकि पानी के जो brick होती है उसमें बहुत ज्यादा पोर्स, बहुत ज्यादा छोटे छोटे छेद होते हैं, तो उनमें जो पानी है वो चला जाता है, लेकिन स्टोन के अंदर इतना ज्यादा पानी नहीं जाता है। नेक्स्ट देखेंगे वाटरप्रूफ, तो ये हो गया waterproof. Thickness of wall, wall की जो थिकनेस होती है वो 100 से 200 एमएम तक जनरली हम लोग जनरली हम लोग बनाते हैं, लेकिन जो स्टोन है इसकी जो थिकनेस है, स्टोन brick की जो थिकनेस है, स्टोन मैसनरी की जो थिकनेस है वो आपकी 300 mm कम से कम होती है, इससे ज्यादा ही बनाई जाती है। मतलब ज्यादा थिकनेस की दीवारें बनाने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, स्टोन मैसनरी का। Next is thickness of wall हो गया प्लास्टर। तो brick के अंदर हमें प्लास्टर करने की आवश्यकता पड़ती है उसकी अपीयरेंस को बढ़ाने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए और उसको ज्यादा एस्थेटिक लुक प्रोवाइड कराने के लिए। लेकिन स्टोन के अंदर आपको मैसनरी के बाद में आप लोगों को प्लास्टर करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, लेकिन अगर करना चाहें तो बेसिक प्लास्टरिंग आप कर सकते हैं। लास्ट में है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। तो brick की जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है कंपेरेटिव टू स्टोन कम होती है, एडॉप्टेड इन द मैसनरी। अगर हम लोग मैसनरी में एडॉप्टेड कर रहे हैं तो उसको कम होती है कंपेयर टू स्टोन जिसमें हाई आपके पास होती है, जिसलिए हम इसका देखो यहाँ पे इसका इस्तेमाल ओनली मैसनरी में होता है brick का, लेकिन स्टोन का इस्तेमाल पियर बनाने में, एबिटमेंट बनाने में, डैम बनाने में, इन सभी जगहों पर हम लोग स्टोन का इस्तेमाल करते हैं। And that was the comparison between brick and the stone, जिसको आप कोई पूछे इंटरव्यू में, जिससे आप कोई पूछे किसी एग्जाम में, या कोई कन्वेंशनल क्वेश्चन पूछ लिया, यूनिवर्सिटी में पूछ लिया, एग्जाम में ऑब्जेक्टिव बन गया, तो आप लोगों को कभी भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, बड़े आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े बहुत बढ़िया तरीके से। बेटा हैवी ड्यूटी brick क्या होती है, परफोरेटेड brick क्या होती है, सारी bricks के बारे में आगे आपको बताऊंगा, इसका भी टेंशन आप लोग बिल्कुल मत लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। जैसे हम लोग बात कर रहे थे पहले आपने बात की थी सीमेंट के बारे में, सेम ऐसे ही मैं आपसे बात करूंगा brick के इंग्रेडिएंट के बारे में। किसके बारे में? Brick के इंग्रेडिएंट के बारे में। क्या लिखा हुआ है? Generally bricks are made from clay. Generally जो bricks होती हैं वो किससे बनी होती है बच्चे? वो आपकी क्ले से बन करके बनी होती है। मतलब कि क्ले का मतलब हुआ आपके पास में वो मिट्टी से मिलकर के बनी होती है। किससे बनी होती है बेटा? वो आप लोगों की मिट्टी से जो है मिलकर के बनी होती है। जो bricks होती है वो मिट्टी से मिलकर के या क्ले से मिलकर के, चिकनी मिट्टी जो होती है उससे जो है मिलकर के बनी हुई होती है। ठीक है, समझ में आ गई कहानी। चलिए अब देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। वॉइस का दिक्कत हो रहा है बेटा, किसको दिक्कत हो रहा है यार? बार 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 मत करिए, अगर हो रहा है तो मैं एक बार और ठीक करवा लेता हूं, लेकिन क्लास को बीच में डिस्टर्ब मत करिए, ठीक है, ये मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से। ओके, तो देखो लिखा है generally bricks are made from the clay according to ये I S लिखा हुआ B I S bureau of Indian standard के आधार पर 2117 1991 के अनुसार some of the following ingredient are mixed in the correct proportion for making a dense and durable brick. एक डेंस और ड्यूरेबल, एक बढ़िया जबरदस्त डेंस मजबूत एक और लंबी समय चलने वाली एक brick बनाने के लिए हम लोग brick में कुछ करेक्ट प्रोपोर्शन, सही अनुपात में कुछ यहां पे क्या करते हैं, मिलाते हैं इंग्रेडिएंट को, जो इंग्रेडिएंट आपके यहां पे शो हो रहे हैं। ठीक है, चलिए वॉइस तो बिल्कुल ठीक है, किसको हो रही है आवाज की? अरे भाई आप थोड़ा सा ना, आप थोड़ा सा उसको क्या कर लो, आप थोड़ा सा उसको सही कर लो, आप थोड़ा सा उसको ठीक कर लो, आराम से सही हो जाएगा, कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, जल्दी से इसको सही कर लो। ओके चलिए बढ़े आगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है, generally bricks are made from clay, clay से बनाई जाती है अकॉर्डिंग टू BIS 2117। आगे लिखा हुआ है 1991 के अनुसार sum of the following ingredient जो होते हैं वो आप लोगों के करेक्ट प्रोपोर्शन में मिक्स किए जाते हैं, जिससे कि डेंस और ड्यूरेबल आपकी brick बनती है। अब देखेंगे आगे इंग्रेडिएंट को, तो यहाँ पे परसेंटेज की बात करूंगा, silica, alumina, lime, iron oxide, magnesia. इसकी जो ट्रिक है, परफेक्टली ट्रिक है, वो क्या है आपके पास में, सलीम ट्रिक है। क्या नाम है बेटा इस ट्रिक का? नाम है that is the Salim. क्या नाम है बेटा ट्रिक का? ट्रिक का नाम है सलीम। ट्रिक का नाम है बेटा सलीम। क्या नाम है बेटा ट्रिक का? That is Salim. Salim है बेटा ट्रिक का नाम। ओके, अब देखना ध्यान से, समझना, थोड़ा समझने की कोशिश करना, थोड़ा समझने की कोशिश करना। ओके, तो यहां पे क्या लिखा हुआ है, S for silica, A for alumina, L for lime, I for iron oxide और एम फॉर मैग्नीशिया। ये सारी की सारी कहानी आप लोगों को समझ में आती होगी, ठीक है। तो अब यहां पे थोड़ा और समझने की कोशिश करें तो एक बच्चे ने लिखा अभी सलीमा, ठीक है, तो सलीमा में आपके पास ए मैंने क्यों नहीं लिया उसको भी जरा समझते हैं। तो इसलिए नहीं लिया क्योंकि ए जो होता है मतलब कि एल्कलीज, वो brick के लिए आपकी एक बढ़िया प्रॉपर्टी नहीं होती है, वो brick की एक नेगेटिव प्रॉपर्टी को शो करती है। क्या करती है बेटा? वो brick की एक नेगेटिव प्रॉपर्टी को शो करती है, ये आपको थोड़ा समझना होगा। तो यहां पे समझ में आ गया सलीम क्या होता है, तो S for silica, A for alumina, L for lime, I for iron oxide, M for magnesia. बहुत बढ़िया। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट आपके पास क्या आया, जैसे मैंने बता दिया silica, alumina, lime, iron oxide, magnesia. Percentage की बात करूंगा, एग्जाम में सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा वो आपसे पूछा जाएगा सिलिका और एल्यूमिना के लिए। <clears throat> सिलिका की परसेंटेज सबसे ज्यादा 50 से 60, एल्यूमिना की परसेंटेज उससे कम 20 से 30, फिर लाइम की 4 से 5, आयरन ऑक्साइड 5 से 6, मैग्नीशिया एक परसेंटेज। ओके गॉट इट, समझ में आ गया है। चलिए सर बहुत बढ़िया। अब देखो यहां पे थोड़ा तेज भी बोल रहा हूं बेटा मैं, समझ में तो आना ही चाहिए, आवाज भी आपको प्रॉपर आनी चाहिए। और इस सब्जेक्ट के इस वाले चैप्टर के जो नोट्स मैंने बता रखे हैं ना, वो नोट्स भी कुछ इस तरीके से बना रखे हैं कि ज्यादा सुंदर दिखाई देते हैं। और अभी तक किसी ने टेलीग्राम चैनल को फॉलो नहीं किया तो आप टेलीग्राम चैनल को जरूर फॉलो कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास, देखो silica, alumina, lime, iron oxide, magnesia. Okay next है, सबसे पहले सिलिका क्या है सर? तो देखो सिलिका में लिखा हुआ है, पहली बात इसकी परसेंटेज 50 से 60% होती है। SiO2 इसका क्या है, दैट इज द नेम, ठीक है, क्या नाम है इसका, दैट इज सिलिका, सिलिका या बोल सकते हो सिलिकॉन ऑक्साइड, तो इसको SiO2 हमने लिख रखा है। ये पहला मेन कंपोनेंट है, क्या है, this is the first main component of the brick manufacturing. It prevent cracking, shrinkage and warping. ये क्या करता है, ये brick में क्रैक आने से, उसके सिकुड़ने से, श्रिंकेज से, और साथ के साथ वार्पिंग। वार्पिंग का मतलब होता है कि brick का मुड़ जाना, brick का बेंड हो जाना, उसको हम लोग वार्पिंग बोलते हैं। इसको बोल सकते हो आप लोग बेंडिंग।
brick का बेंड हो जाना, उसको हम लोग बोलते हैं वार्पिंग। आगे लिखा हुआ है ये brick को प्रॉपर शेप प्रोवाइड कराता है। दिस इज इंपॉर्टेंट, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि brick को प्रॉपर शेप और साइज प्रोवाइड कराने का जो काम है वो किसका है। brick का जो प्रॉपर शेप और साइज प्रोवाइड कराने का जो काम है वो किसका है, तो बेटा वो आपके पास में किसका है, that is of the silica, silica का है वो काम। आगे लिखा हुआ है कि due to, uh, sorry in excess, यदि आपने अधिक मात्रा में मिला दिया सिलिका को तो जो brick है आपकी वो ब्रिटल हो जाती है, क्योंकि कोहेजन जो होते हैं उनका लॉस हो जाता है। इसका मतलब क्या हो बताता हूं। जैसे सिलिका को तुमने ज्यादा मात्रा में मिला दिया तो सिलिका ज्यादा मात्रा में मिलाने के कारण से सिलिका के बीच में जो बॉन्ड बने हुए थे कोहेजन बॉन्ड, वो ज्यादा मिलाने से वो कमजोर पड़ जाएगा और लॉस ऑफ कोहेजन के कारण से जो brick है आपकी वो अपने बॉन्ड को बड़ी जल्दी से तोड़ देगी और उस वजह से वहां पे ब्रिटल नेचर शो होगा brick का। ये आपको समझ में आया। नेक्स्ट लिखा हुआ है sir due to the silica the corners of the brick remain strong. जो brick अगर सिलिका आपने मिलाई है प्रॉपर मात्रा में तो सिलिका के कारण से जो ईंटों के जो कॉर्नर्स होते हैं वो भी मजबूत हो जाते हैं। ठीक है, आगे लिखा है sir the particle of the silica doesn't absorb water, hence the water absorption capacity increases. अब वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी इंक्रीजेस का मतलब होता है, अब इसका एक्सप्लेन करूंगा ताकि बाद में कंफ्यूजन ना हो, देखना एक बार ध्यान से। The particle of the silica doesn't absorb water, silica के पार्टिकल पानी को एब्जॉर्ब नहीं करते, इसीलिए वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी जो होती है वो आपके पास में यहां पे लिख सकते हो आप लोग डिजायरेबल होती है। इंक्रीजेस से तुम समझोगे कि ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब करेगी, नहीं, इंक्रीजेस का यहां पे मतलब है डिजायरेबल होती है। क्या होती है बेटा? डेंसिटी कैपेसिटी इज डिजायरेबल, एक मिनट, इज डिजायरेबल, ये आपकी कैसी होती है? डिजायरेबल होती है। अब थोड़ा आपको समझ में आएगा, आपको गलत नहीं लगेगा। चलिए आगे लिखा हुआ है कि यदि आपने ज्यादा मात्रा मिलाया सिलिका को तो साथ में प्लास्टिसिटी जो होती है brick की, मतलब जो अपना प्रॉपर शेप लिए हुए है, ठीक है, वो भी घट जाती है, क्योंकि पुअर एडेशन बॉन्ड बनता है सिलिका पार्टिकल के बीच में। मतलब कि एडेशन का मतलब क्या हुआ, पहली बात तो लॉस ऑफ कोहेजन के कारण से तो ये ब्रिटल हो गई, ज्यादा मात्रा मिलाने पर लॉस ऑफ कोहेजन के कारण, लेकिन ये जो सिलिका है ये बाकी के इंग्रेडिएंट के साथ भी तो एक बॉन्ड बना रही है, तो वो भी एडेशन बॉन्ड भी आपका क्या हो जाता है, कमजोर पड़ जाता है, जिसके कारण से brick की जो प्लास्टिसिटी है वो खत्म होना चालू हो जाती है। बात क्लियर हुई, समझ में आई? ओके, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पढ़ते हैं बेटा हम लोग, बेटा हिंदी में ही बोल रहा हूं, सिर्फ इंग्लिश में टेक्निकल वर्ड्स लिखे हुए हैं, समझें इस बात को, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास में एल्यूमिना। अब एल्यूमिना में क्या होता है सर, एल्यूमिना में दो चीजें होती हैं, मतलब, अ, एल्यूमिना के अंदर मेनली क्या होता है, आपके पास दो रीजंस होते हैं इसको मिलाने के। पहली बात इसका परसेंटेज, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम के अंदर इतनी बार पूछा गया है कि आप पूछो ही मत, पूछना ही मत मुझसे, क्योंकि आप लोगों को किस किस को पता है कि ये क्वेश्चन कितनी बार, दो क्वेश्चन बता रहा हूं, दो क्वेश्चन बेटा दिमाग में छाप लो। पहला तो ये प्लास्टिसिटी को इंपार्ट करता है ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन। दूसरा कि यहां पे आपके पास इसका परसेंटेज क्या होता है, ये क्वेश्चन। बेटा ये दो क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं, बहुत ज्यादा बार पूछे गए हैं आप लोगों से, तो ये दो क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में फिट हो जाने चाहिए कि इसका परसेंटेज कितना होता है। और ये इंपार्ट द प्लास्टिसिटी, brick की प्लास्टिसिटी को इंपार्ट करने का काम किसका है, एल्यूमिना का काम है। किसका काम है बेटा, एल्यूमिना का काम है। वेरी नाइस। नेक्स्ट आपके पास ज्यादा मात्रा मिलाने पर ये श्रिंकेज और वार्पिंग कर देगा ऑन बर्निंग एंड ड्राइंग। जब ईंट को पकाया जाएगा और ईंट को सुखाया जाएगा तो उस टाइम पर ये ईंट में क्या कर देगा, श्रिंकेज पैदा कर देगा और वार्पिंग पैदा कर देगा ज्यादा मात्रा मिलाने पर। दूसरा लिखा हुआ है help in easy moulding of brick, क्योंकि ऑब्वियसली इसने बात कह दी कि प्लास्टिसिटी को बढ़ाता है, तो ये बात भी क्लियर हो गई कि brick के साइज, brick को प्रॉपर शेप और साइज में मोल्ड करने में भी कौन मदद करता है, एल्यूमिना मदद करता है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। इंपार्ट का मतलब होता है बेटा बढ़ावा देना, कोई दिक्कत नहीं है, ये चीज आप पूछोगे जरूर बताऊंगा, ठीक है, लेकिन प्रॉपर हिंदी बोलना मेरे लिए टफ है, ठीक है। तो यहां पे होता है बढ़ावा देना, बढ़ावा देना, अब समझ में आ गया होगा, ऐसे चीजें आप पूछ सकते हो, ठीक है, लेकिन आप बोलोगे प्रॉपर एकदम हिंदी टू हिंदी वर्ड लिखो, वो थोड़ा सा टफ होता है मुझे पढ़ाना भी और इवन बहुत सारे बच्चों को समझना भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर लाइम क्या है? लाइम लिखा हुआ है कि लाइम एक फ्लक्स की तरह। एक बच्चे ने आज सुबह मॉर्निंग में एक क्वेश्चन पूछा था मुझसे कि सर फ्लक्स मटेरियल की तरह कौन काम करता है brick के अंदर? कोई है बच्चा वो वाला जिसने सुबह सुबह एक क्वेश्चन पूछा था और मैं पर्सनली उसका मैसेज आया, तो दो तीन क्वेश्चन थे, तो उसमें एक क्वेश्चन ये भी था कि लाइम जो होता है सर वो एक फ्लक्स मटेरियल की तरह काम करता है। फ्लक्स का मतलब होता है प्रॉपर जितने भी इंग्रेडिएंट हैं उन सभी को आपस में बांध के उनके बीच में दोस्ती करा के रखने का काम करता है। कौन करता है? लाइम। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट लिखा है हाई टेम्परेचर पर यह सिलिका के साथ रिएक्ट करता है। कौन? लाइम आपका सिलिका के साथ रिएक्ट करता है और सी थ्री एस बना देता है। अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा C three S sir tri calcium silicate, बात तो सही है, लेकिन सुनना इस बात को, बात तो एकदम सही है कि सी थ्री एस बनाता है, लेकिन ये सी थ्री एस तुम वो वाला रिलेट मत करने लग जाना कि सर सी थ्री एस मतलब इनिशियल स्ट्रेंथ आएगी brick के अंदर, नहीं, ये हार्ड मटेरियल है एक तरीके का, लेकिन ये बता रहा है कि लाइम के साथ, क्योंकि देखो सीमेंट के अंदर भी तो क्या था, लाइम ही तो था, ये इसका केमिकल फॉर्मूला क्या था, three C A O dot S I O two, और ये क्या करता था, इनिशियल स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराता था। तो डेफिनेटली बात है कि ये brick के अंदर स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराता है, लेकिन वैसे प्रोवाइड नहीं कराता जैसा ये सीमेंट में कराया करता था, ठीक है, इस बात को क्लियर कर लेना। नेक्स्ट है आपके पास लाइम प्रिवेंट श्रिंकेज। लाइम क्या करता है, श्रिंकेज को रोकता है। नेक्स्ट लिखा है ज्यादा मात्रा मिलाने पर brick जो है वो लो टेम्परेचर पर मेल्ट हो जाएगी और ओवर बर्न करेगी। अब ये चीज कई बार बच्चों को समझ में नहीं आती। देखो जहां जहां मुझे लगता है ना कि ये पॉइंट समझ में नहीं आएगा मैं उसको डिटेल में बताऊंगा। जैसे मैंने आपको बोला कि सर एक्सेस में अधिक मात्रा में brick जो है वो पिघल जाती है लो टेम्परेचर पर और ज्यादा ओवर बर्न्ट हो जाती है, ज्यादा पक जाती है। तुम देखना कभी भी अगर तुम किसी एक सूखे कपड़े को जला रहे हो एक जगह पे, क्या कर रहे हो, अब आप किसी जगह पर एक सूखे कपड़े को जला रहे हो और एक ऐसी जगह है जहां पर आप लोग एक गीले कपड़े को जला रहे हो, तो सूखा कपड़ा क्या होगा, थोड़ी सी देर में आग पकड़ लेगा और आपको पता रहेगा कब आप आग को ये पकड़ने वाला है। लेकिन अगर किसी गीली चीज को जला रहे हो तो पहले क्या होगा, जो हीट आप दे रहे हो, जो इसको जला रहे हो, तो जो हीट है ना वो पहले क्या करेगी, उस गीले कपड़े को सुखाएगी।
क्या करेगी, उस गीले कपड़े को पहले सुखाएगी और गीले कपड़े को सुखाने के बाद में क्या करेगी, वो उस गीले कपड़े को पहले सुखाती रहेगी, सुखाती रहेगी। लेकिन तुम्हें पता है जब ज्यादा हीट किसी एक ज्यादा गीली चीज को दी जाती है तो वो एकदम से बहुत ज्यादा सूख जाता है। तो जब एकदम से ज्यादा सूखेगा ना तो वहां पे फायर कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल होगा और जब वो जलना चालू होगा ना तो एकदम तेजी से जल जाएगा। ये आप शायद आप समझते भी होंगे, ठीक है। तो इस वजह से बोला गया कि लो टेम्परेचर पर मेल्ट हो जाती है और हाइट और जो आपके पास क्या करेगी, ओवर बर्न कर जाएगी। अचानक से क्या करेगी, ओवर बर्निंग करना चालू कर देगी लो टेम्परेचर पर ही, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। इन एक्सेस अधिक मात्रा में मिलाने पर brick जो होती है वो अनसाउंड हो जाती है। अनसाउंड क्या बताया था, अब यहां पे थोड़ा कैसे लिखा हुआ है इसको, prevention of expandation is soundness, मतलब कि जो brick, जो brick है ना उसका शेप जो टेढ़ा मेढ़ा फैल जाएगी जो brick, उसको प्रिवेंट करने का काम भी किसका है, लाइम का काम है। I hope आपको सबको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, आयरन ऑक्साइड। आयरन ऑक्साइड कितना होता है बेटा, पांच से छह प्रतिशत मात्रा में आपका आयरन ऑक्साइड जो है बनता है। <clears throat> अब यहां लिखा हुआ है it provide colour and strength, ये आपका कलर और स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराने का काम करता है आयरन ऑक्साइड, जैसा हमारे सीमेंट में प्रोवाइड कराता था। नेक्स्ट लिखा है हाई टेम्परेचर पर ये एल्यूमिना के साथ रिएक्ट करता है और रेड कलर प्रोवाइड कराता है अपनी brick को। सही बात है एकदम। आगे लिखा हुआ है कि ज्यादा मात्रा मिलाने पर जो brick का कलर है वो डार्क ब्लू, या तुमने देखा होगा ना brick किस किसने देखी है, जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि डार्क ब्लू कलर की एकदम ऐसा लगता है नील पड़ गई है उस brick के ऊपर, तो डार्क ब्लूइश कलर की या फिर पर्पल, थोड़े से पर्पल ब्लैक कलर की brick बन जाती है। उसका मतलब ये होता है कि ब्लैक लिखा है ना इसमें ब्लैकिश पर्पल, तो इसका मतलब ये होता है कि उसमें ज्यादा मात्रा में आयरन ऑक्साइड मिलाया गया है। और यदि कम मात्रा में आयरन ऑक्साइड मिलाया गया है तो इसका मतलब आपके पास वो येलो कलर की रह जाती है। जो brick होती है वो येलोइश कलर की, थोड़ी थोड़ी फीके ऑरेंज कलर की, फीका फीका सा ऑरेंज कलर, फीका फीका सा येलो कलर, ऐसी कुछ रह जाती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पे कुछ कलर भी बताए गए कि डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में आपके पास जो brick का कलर है वो क्या रहेगा, ठीक है। नोट्स के अंदर बेटा आप लोगों को इतना कुछ मिलने वाला है, इतना कुछ मिलने वाला है कि आप लोगों ने इससे पहले कभी भी इतना कंटेंट नहीं पढ़ा होगा। एग्जाम में सीधा सटीक सीधा सीधा देखने को मिलेगा आपको, टेंशन मत लीजिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। इवन यूट्यूब पर भी आप लोगों को इतना कंटेंट कहीं नहीं मिलेगा, आप पढ़ लीजिएगा आराम से। चलो देखते हैं, एक बार स्टार्ट करते हैं। देखो क्या लिख रहा है, ब्लैक कलर की बात करूंगा। जब लार्ज क्वांटिटी में आप लोग मैग्नीशियम ऑक्साइड या मैग्नीशियम ऑक्साइड मतलब मैग्नीशिया, मैग्नीशियम ऑक्साइड मतलब मैग्नीशिया, लार्ज मात्रा में आप मैग्नीशिया या फिर आयरन ऑक्साइड को मिला देते हो, आयरन ऑक्साइड को आप मिला देते हो, तो वहां से क्या होगा, आपके पास में ब्लैक कलर हो जाएगा। अभी बताया था ना ज्यादा मात्रा में मिलाने पर। अगर कम मात्रा में मिलाया तुमने तो येलो कलर हो जाएगा, अगर प्रॉपर मात्रा में मिलाया तो रेड कलर हो जाएगा। बात क्लियर है। नेक्स्ट, अगर एल्कली उपस्थित है और उस brick को हाई टेम्परेचर पर बर्न किया गया, पकाया गया है, तो वहां पे उसका ब्लूइश ग्रीन कलर हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, ब्लूइश ग्रीन कलर हो जाएगा आपकी brick का। नेक्स्ट पॉइंट है कि यदि आपके पास प्योर क्ले का इस्तेमाल किया है आपने तो व्हाइट कलर हो जाएगा।
और यदि आप लोगों ने लार्ज क्वांटिटी में आयरन ऑक्साइड मिला दिया तो बहुत ही ज्यादा चमकीले रेड कलर का या डार्क ब्लू कलर का आपके पास में हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है सभी को, समझ में आ गया बहुत बढ़िया तरीके से। आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। लास्ट बच के आपका मैग्नीशिया। मैग्नीशिया बहुत कम मात्रा में मिलाया जाता है एक brick के अंदर। It provide yellow colour tint and provide the shrinkage. ये क्या करता है, येलो कलर के टिंट प्रोवाइड कराता है और साथ में श्रिंकेज भी प्रोवाइड कराता है। श्रिंकेज मतलब क्या लिख रहा है इसमें, sorry not provide, prevent shrinkage. Prevent का मतलब होता है विरोध करना, प्रिवेंट का मतलब होता है विरोध करना या फिर रोकना। ठीक है, तो क्या करता है ये आपका श्रिंकेज को रोकता है और साथ में क्या करें हम लोग, येलो कलर का प्रिवेंट, येलो कलर प्रोवाइड कराता है। मैंने बताया था टिंट्स वगैरह, धब्बे वगैरह, टिंट्स मतलब बहुत ही बारीक येलो कलर प्रोवाइड कराता है जिससे कि प्रॉपर जो brick है उसका येलोइश ऑरेंज कलर आपको दिखाई देता है। ठीक है, चलिए देखा है ना आपने, टिंट का मतलब होता है जैसे तुम फॉर फॉर एग्जांपल कोई बड़े से बर्तन में एक तुम्हारे व्हाइट कलर, उसमें बहुत ही बारीक सा आप लोग एक पिंक कलर मिला दोगे तो वो कलर चेंज होगा। जैसे रेड कलर के अंदर आयरन ऑक्साइड की वजह से रेड कलर आया, उसमें येलो कलर आया किससे, मैग्नीशिया से, तो वो ऑरेंज कलर की brick बन गई। ये माइंडसेट रखो तो याद हो जाएगा। ठीक है, चलिए ओके। और बेटा पीडीएफ की बात करें जो, तो पीडीएफ बेटा आप लोगों को जो आपका ऑफिशियल पीडब्ल्यू ऐप है वहां पे आपको मिलेगी और फ्री ऑफ कॉस्ट है। कोई बच्चा कह रहा है सर पेड है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप वहां जाके डाउनलोड कर सकते हैं सारी पीडीएफ्स को। आगे लिखा हुआ है बेटा ये येलो कलर लिखा हुआ है, इसमें ज्यादा मात्रा में मिलाने पर जो ईंट है आपकी वो प्रॉपर येलो कलर की रह जाती है और कम मात्रा में मिलाने पर ब्लैक कलर की। सेम उल्टा हो गया किसका, आयरन ऑक्साइड का उल्टा हो गया है। आगे आ जाते हैं सर कुछ इंपॉर्टेंट नोट के बारे में जो कि एग्जाम में आ सकते हैं, डायरेक्टली आपसे पूछे जा सकते हैं। क्या पूछा गया सर देखें एक बार। लिखा हुआ है सिलिका जब ज्यादा मात्रा में मिलाई जाती है तो loss, there is loss of cohesion, so after burning of brick it become brittle. ये तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको कि लॉस ऑफ कोहेजन के कारण से यदि आपने सिलिका ज्यादा मात्रा में मिलाई तो सिलिका के बॉन्ड जो होते हैं आपस में एक दूसरे के बीच में सिलिक जो आपका कोहेजन बॉन्ड है वो कमजोर हो जाता है और जिसके कारण से आपकी जो brick है वो ब्रिटल रह जाती है। एक अच्छी एक अच्छी मिट्टी के अंदर जिस मिट्टी से हम लोग ईंट को बना रहे हैं उसका जो आपके पास में परसेंटेज है लाइम का, वहां पे पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। क्या कह रहा हूं मैं, एक अच्छी brick अर्थ के अंदर लाइम का जो परसेंटेज है वो कभी भी पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये भी एक बढ़िया पॉइंट है। नेक्स्ट आपके पास number of brick in one metre cube is five hundred. One metre cube में के अंदर जो नंबर ऑफ brick होते हैं वो आपके पास पांच सौ होते हैं। क्या कह रहा हूं मैं, Number of brick in one metre cube, एक मीटर क्यूब में जो नंबर ऑफ brick होते हैं बेटा वो आपके कितने होते हैं, पांच सौ होते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है size of modular brick is decided by BIS। किस कौन डिसाइड करता है बीआईएस, मतलब इसको कौन डिसाइड करता है पूछा जा रहा है आपसे। Bureau of Indian standard decide करता है brick के मॉडुलर brick के साइज को। तो चार पॉइंट समझ में आए। पहला तो वही कि सिलिका ज्यादा मात्रा में होगा तो brick आपकी लॉस ऑफ कोहेजन के कारण से ब्रिटल हो जाएगी, मतलब जमीन पे थोड़ा सा गिराओगे तो बिखर जाएगी, टूट जाएगी। दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि एक अच्छी brick अर्थ के अंदर जो लाइम होता है वो पांच परसेंट से ज्यादा मात्रा में नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट लिखा हुआ है कि number of brick in one metre cube is five hundred, कि एक नंबर ऑफ brick जो होते हैं एक मीटर क्यूब के अंदर पांच सौ होते हैं। कैसे होते हैं देखो, जो आपके पास में एक brick होती है, ये क्या हुआ इसको, अरे ठीक है, जो एक brick होती है बेटा, वन brick जो होती है वो आपके पास कितने की होती है, वो होती है आपके पास एक brick जो होती है, एक ईंट जो होती है आपके पास, वो कितना साइज होता है उसका, उसका साइज होता है, कौन सी बात कर रहा हूं, विद मोटार, वो साइज होता है आपके पास में 0.20 मीटर में बात करूंगा, 0.20, सॉरी 0.10 इंटू 0.10 होता है। अब एक मीटर क्यूब में देख रहे हो तो क्या करो, one metre cube, one metre cube upon 0.20 into 0.1 into 0.1, इससे आप डिवाइड करोगे तो आपके पास जो आंसर है वो कितना आ जाएगा, 500 bricks आपके पास जो है देखने को मिलेंगी। ठीक है भाई, क्या मिलेंगी, 500 bricks जो है वो आपको जो है देखने को मिलेंगी, ये आपको ध्यान रखना है। क्या मिलेंगी बेटा, 500 bricks जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी, ये आप लोगों के दिमाग में फिट हो जाना चाहिए। क्लियर हो गया सभी को? चलिए सर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, बढ़िया तरीके से देखते हैं क्या लिखा हुआ। और इंडियन स्टैंडर्ड बता रही है कि कौन साइज को डिसाइड करता है, तो BIS मतलब bureau of Indian standard size को डिसाइड करता है। बेटा इतना टेंशन मतलब ब्यूरो की स्पेलिंग, अच्छा ब्यूरो की स्पेलिंग यहां पे गलत लिखी है, मैं इसको सही कर देता हूं, ठीक है, ओके, ठीक है बेटा। अब ठीक है, तो bureau of the Indian standard because लिख दिया था, लेकिन मैंने बोला तो सही है ना, ओके। तो bureau of the Indian standard यहां पे मैंने बात कर ली। और बेटा जो कॉन्टैक्ट नंबर मांग रहे हैं वो आप मुझे यहां पे एक बार बात कर सकते हैं, देवेश सर पीडब्ल्यू, इस पे टेलीग्राम चैनल पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाए सर नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ जाते हैं। आपके पास क्वेश्चन क्या है लिखा हुआ है सर, फर्स्ट क्लास brick. अब यहां पे हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, type of the brick according to compressive strength. Compressive strength के आधार पर जो आपके पास में brick होती है उनको किस तरीके से क्लासिफाइड किया गया है। तो जनरली हम लोग इसको तीन से चार तरीके में क्लासिफाइड करते हैं, थोड़ा फास्ट समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली जो brick है, सबसे पहला जो टाइप है वो है आपके पास में फर्स्ट क्लास brick. देखो भाई सुनना एक बार, सबसे बेस्ट क्वालिटी की जो brick होती है उसको हम लोग फर्स्ट क्लास brick कहते हैं। लिखा हुआ है brick should be proper in size. देखो ये चैप्टर बहुत आसान है पढ़ने में, मतलब यूं चुटकियों में समझ में आता है ये चैप्टर आप लोगों को, इसलिए मैं आपसे क्या कह रहा हूं, जैसे बता रहा हूं वैसे पढ़ते हुए जाना, जिस तरीके से आपको समझा रहा हूं वैसे पढ़ते हुए चले जाना बस, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखा है कि brick जो होता है इसका जो शेप, जो साइज है आपके पास वो एकदम प्रॉपर होता है। दूसरा, brick earth should be free from pebbles vegetative materials. मतलब पहली बात तो brick का जो शेप और साइज है वो एकदम प्रॉपर होता है फर्स्ट क्लास brick का। Brick earth should be free from pebbles. Brick earth मतलब जिस मिट्टी, brick अर्थ का मतलब होता है वो मिट्टी जिससे ईंट को बनाया गया है, तो उस मिट्टी के अंदर आपके पेबल्स, वेजिटेटिव मटेरियल्स नहीं होने चाहिए, इनसे फ्री होना चाहिए। नेक्स्ट है the texture of the brick should be homogeneous. जो brick का जो टेक्सचर है मतलब जो बनावट है वो हर जगह से एक जैसी होनी चाहिए। The dry weight of the first class brick, किसी भी एक ड्राई वेट का, जो एक ऐसी brick सर याद कैसे रखें सर? बेटा याद पता कैसे होता है? याद होता है, मैंने डेली एक चीज बताता हूं, तुम्हें ध्यान है एक चीज मैं बता रहा होता हूं कि ये करो वो करो, इससे होता है इससे होता है, मेडिटेशन करो, अच्छा हेल्दी खाओ, नींद लो पूरी, प्रैक्टिस करो। तो प्रैक्टिस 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 करने से ही सब कुछ होगा। मैंने कहा था do it, do again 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 and again and you will the successful. ठीक है, तो ये तरीका है और कोई तरीका नहीं है इसका। कोई बेटा तुमको दवाई नहीं मिलती मार्केट में, दवाई मिलती होती तो सबसे पहले मैं लेके आता उस दवाई को, ठीक है ना। तो याद करने की कोई दवाई नहीं है, याद करने का एक ही कॉन्सेप्ट है, और वो क्या कॉन्सेप्ट है, दैट इज द प्रैक्टिस. ठीक है, अब मुझे ये तक पता है कि आगे आने वाली स्लाइड्स में क्या लिखा हुआ है, क्योंकि वो मैंने बनाई है और कई बार पढ़ा चुका हूं। तो दिस इज द प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस करते जाओगे ना तो आपको ये पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप ये पूछ रहे हो as being as being an student, तो आप ये गलत पूछ रहे हो मुझसे, ठीक है, क्योंकि मुझसे ज्यादा बेहतर प्रैक्टिस करने की जो जो एक हैबिट होती है ना, वो आप लोगों की होती है, और नहीं होती तो डेवलप कर लो, नहीं करोगे तो दिक्कत होगी। ये, ये छोड़ो, आपको बेसिक फॉर्मूला भी याद नहीं रहेंगे, तो इसलिए हैबिट डेवलप करो, चीजें अपना आप हो जाएंगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा हुआ है, brick should be proper size, और जिस मिट्टी से बना रहे हैं उसमें पेबल्स वेजिटेटिव मैटर्स नहीं होने चाहिए। brick का टेक्सचर होमोजीनियस होना चाहिए। एक ड्राई brick का, एक फर्स्ट क्लास ड्राई brick का जो वेट है वो आपका 2.75 से 3 केजी तक होना चाहिए। आगे लिखा हुआ है कि यदि दो ईंटों को आप आपस में टकराते हो तो उनसे मेटलिक रिंगिंग साउंड, क्या लिख रहा है, मेटलिक रिंगिंग साउंड आपको सुनाई देना चाहिए। नेक्स्ट लिखा है कि जो brick है should have the proper red colour, brick का जो कलर है वो एकदम प्रॉपर रेड कलर होना चाहिए। कैसा कलर होना चाहिए बेटा? प्रॉपर रेड कलर होना चाहिए। ठीक है sir. The surface of it should be hard in such a way, जो एक फर्स्ट क्लास brick है उसका सरफेस इतना हार्ड होना चाहिए कि यदि उसके ऊपर हम लोग नेल से स्क्रैच बनाना चाहें तो स्क्रैच ना मतलब। जल्दी से सुनेंगे एक बार, brick आपका प्रॉपर शेप में होना चाहिए। brick में पेबल्स, वेजिटेटिव मैटर्स, मतलब लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े, पत्तियां, ये सभी चीजें, पत्थर कंकड़ वगैरह नहीं होने चाहिए। brick का टेक्सचर होमोजीनियस होना चाहिए। brick का फर्स्ट क्लास brick का जो वेट है 2.75 से 3 केजी होना चाहिए। दो brick को आपस में बजाने पर मेटेलिक रिंगिंग साउंड सुनाई देना चाहिए। brick को यदि आप लोग brick का जो कलर है प्रॉपर रेड कलर होना चाहिए और जो सरफेस है उस पर यदि मैं नेल से स्क्रैच बना रहा हूं तो स्क्रैच नहीं बनना चाहिए। आगे सुनेंगे, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट आपके पास क्या है कि यदि तुम एक brick को 24 घंटे के लिए, क्या बोला मैंने, 24 घंटे के लिए पानी में डुबो करके रख रहे हो फर्स्ट क्लास brick को, तो वो अपने ओरिजिनल वेट या ड्राई वेट के 20% से ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब नहीं करनी चाहिए। और अपने सैचुरेटेड वेट, सैचुरेटेड वेट का मतलब होता है इसमें पहले से कुछ मॉइस्चर कंटेंट मौजूद है, तो उस मॉइस्चर कंटेंट के 15 से 16% से ज्यादा पानी को वो एब्जॉर्ब नहीं करनी चाहिए। तो यहां लिखा है कि यदि 24 घंटे पानी में डुबोया तो ये आप लोगों की कभी भी 20% ऑफ इट्स ड्राई वेट, अपने ड्राई वेट के 20% से और पंद्रह पंद्रह से 16% ऑफ इट्स सैचुरेटेड वेट से ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब नहीं करनी चाहिए। नीचे भी यहां पे एक्सप्लेन करके लिखा हुआ है। इसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है वो आप लोगों की 10.5 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, या इसको हम लोग एमपीए मेगा पास्कल भी कहते हैं, या फिर इसी को अगर मैं चेंज करूं केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में तो सब सिर्फ इसमें 10 का मल्टीप्लाई कर दो तो 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए। इसकी स्ट्रेंथ है।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। If the brick is drop from 1.5 metre height, यदि एक brick को 1.5 मीटर की हाइट से गिराया जाएगा तो वो टुकड़ों में नहीं टूटनी चाहिए। अच्छा एक काम करिएगा आप लोग, यूट्यूब पे इसी चैनल पे जाके शॉर्ट्स में जाना, शॉर्ट्स में जाके मैंने इसके टेस्ट को, ये जो सारी चीजें हैं इन सभी को मैंने कहां दिखा रखा है बेटा, मैंने आपको दिखा रखा है एक शॉर्ट के अंदर बढ़िया तरीके से, एक या दो शॉर्ट्स के अंदर अच्छे से बता रखा है। चलिए सर आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या होगा, दूसरा आपके पास में सेकंड क्लास brick, और किसके आधार पर हम लोग बात करें, ये आईएस कोड 1077 के आधार पर बात करें। शायद लिखा हुआ हुआ था क्या आगे, चलो ये लिखा हुआ आईएस कोड 1077, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में सेकंड क्लास brick की बात करेंगे तो इसमें लिखा हुआ है, देखो जब दो ईंटों को आपस में टकरा रहे हैं, आपस में बजा रहे हैं, तो उनसे पहले क्या साउंड सुनाई दे रहा था, मेटेलिक रिंगिंग साउंड, लेकिन इससे सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को मेटेलिक साउंड सुनाई देता है। मतलब एक मतलब सुनाई तो अच्छा देगा लेकिन फर्स्ट क्लास के कंपैरिजन में थोड़ा सा डल साउंड सुनाई देगा। नेक्स्ट है, यदि दो यदि ईंट को 24 घंटे के लिए आप, आप, आप पानी के अंदर डुबो के रख रहे हो तो पानी के अंदर डुबो के रखने के बाद में वो अपने वेट के, ड्राई वेट के 22% से ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब नहीं करना चाहिए। अब कई सारे बच्चे सैचुरेटेड वेट के बारे में चिल्लाएंगे तो सैचुरेटेड वेट का कोई कॉन्सेप्ट यहां पे अप्लाई नहीं होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं sir. The bricks have the dull red colour, जो ईंटें होती हैं ये वाली, इनका डल रेड कलर होता है, फीका रेड कलर होता है। नेक्स्ट देखेंगे इसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, जैसे उसकी थी 10.5, इसकी है 7 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर या एमपीए या फिर 70 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। लास्ट में लिखा हुआ है कि यदि इसको हम लोग नेल से स्क्रैच करते हैं तो आपके पास में स्क्रैच बन तो जाता है, mark is formed, but brick जो होती है फिर भी सफिशिएंटली हार्ड होती है। हमारे घरों में जाता है सेकंड क्लास से थर्ड क्लास की brick आती है। ठीक है बेटा, क्लियर हो गया यहां तक। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में थर्ड क्लास brick. देखो थर्ड क्लास brick में और कमजोर हो जाएगा, जब दो ईंटों को आपस में बजाएंगे तो डल साउंड सुनाई देगा, बिल्कुल फीका साउंड सुनाई देगा। दूसरा, यदि ईंटों को एक मीटर डेढ़ मीटर के हाइट से गिराएंगे तो टुकड़ों में टूट जाएगी। तीसरा, यदि पानी के अंदर डुबो के रखेंगे 24 घंटे के लिए तो अपने वेट के 25% से ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब आपकी नहीं करनी चाहिए, मतलब इसकी डब्ल्यू ए सी आपकी कितनी होगी, 25% हो गई। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की बात करूंगा तो 3.5 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर या एमपीएस की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को शो करता है, या 35 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। यदि इसको हम लोग नेल से स्क्रैच करते हैं तो इस पे डीप स्क्रैच आपका बन जाता है, ठीक है। और ये जो brick होती है ये कमजोर होती है। अब कमेंट बॉक्स में आप लोग मुझे जल्दी से बताएंगे, अगर एग्जाम में फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों क्लासों से अगर कोई क्वेश्चन आया तो क्या आप गलत करके आओगे? कमेंट बॉक्स में अगर नहीं करके आओगे तो ग्रीन हार्ट बनना चाहिए, करके आओगे तो रेड हार्ट बनना चाहिए। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता देंगे मुझे। अगर आप लोग गलती करके आओगे तो ग्रीन हार्ट बनना चाहिए और नहीं करके आओगे तो रेड हार्ट बनना चाहिए। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए आप लोग बढ़िया तरीके से। चलिए सर आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट आपके पास में क्या है, नेक्स्ट आपके पास में पीला brick. क्या चीज है सर? पीला brick. अब पीला brick क्या होती है? पीला brick आपके पास में होता है ऐसा brick. एक बच्चा देखो अभी भी रेड भेज रहे हो, रेड का मतलब मैंने क्या बोला था पता है, तुम गलत करके आओगे। अब सुनते नहीं हो, मक्कारी करते हो क्लास के अंदर।
मक्कारी करबो। चलो आगे चलें, ओके बढ़ते आगे बेटा। पीला brick, less burnt brick are called the पीला brick. लेस बर्न्ट brick जो होती है वो पीला brick होती है, मतलब कि कम पकी हुई जो ईंट है उसको पीला brick कहते हैं। क्या कह रहा हूं बेटा? और इसको सेशन है यार, तुम पसंद करते हो सेशन को तो तुम्हें पता है क्या करना चाहिए, तुमको एकदम ठोक देना चाहिए। किसको? जल्दी से करो, है ना। चलो अगर तुम्हें पसंद आ रहा है सेशन तो समझ रहे क्या करना है। चलो बढ़े आगे, क्या लिखा हुआ है सर? नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, लेस बर्न्ट brick, कम पकी हुई ईंट जो होती है उसे हम लोग पीला brick कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चे? पीला brick कहते हैं। आगे लिखा हुआ है कि इन bricks को हम लोग पोज़ोलैनिक मटेरियल को प्राप्त करने में करते हैं, मतलब कि जो हम लोग ग्राइंडिंग, मतलब ग्राइंडिंग प्रोसेस से इनको पीस करके हम लोग यहां से पोजोलैनिक मटेरियल जैसे कि सुर्खी वगैरह प्राप्त करते हैं। क्या करते हैं? सुर्खी वगैरह प्राप्त करते हैं। बहुत गॉट इट ना, समझ में आ गया सभी को? बहुत ही बढ़िया। चलो सर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। ये था आपका पीला brick, एक है आपका जामा brick. क्या है बेटा? जामा brick है। जामा brick क्या कहती है इसके बारे में जरा सुन लिया जाए। चलो ओवर बर्न्ट brick, जैसे मैंने बोला this is the less burnt brick, मतलब कि कम पकी हुई ईंट, कम पकी हुई ईंट, कम पकी हुई ईंट, ठीक है। और अगर इसी को मैं बोल दूं ज्यादा पकी हुई ईंट, तो ज्यादा पकी हुई ईंट देखा होगा तुमने क्या होती है, वो आपकी ब्लैकिश ब्लू कलर की होती है, देखो ऐसी होती है। तो ओवर बर्न्ट brick का मतलब क्या हो बच्चे, ये हो गया ज्यादा पकी हुई brick, ज्यादा पकी हुई ईंट, ठीक है। तो ज्यादा पकी हुई ईंट होती है उसे हम लोग बोलते हैं जामा brick. और जामा brick जो है आपकी, ये आपकी कुछ ऐसी दिखाई देती है, सही है क्या? देखा है सभी ने जामा brick? किस किसने देखी है जल्दी से बताओ, सभी ने देखी होगी। तो बेटा this is the Jama brick, okay. तो जामा brick जो होती है, इन bricks का इस्तेमाल हम लोग मैसनरी में नहीं करते क्योंकि इनका शेप उल्टा सीधा होता है। इनका इस्तेमाल हम लोग करते हैं कंक्रीट या foundation के अंदर एग्रीगेट का इस्तेमाल करने के लिए, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया। तो आगे देखेंगे सर, इसकी जो स्ट्रेंथ है वो काफी ज्यादा होती है, 25 से 40 एमपीए, लेकिन इसको मैसनरी में इस्तेमाल नहीं किया जाता, ये बात आप ढंग से याद रखोगे, ठीक है। बेटा brick की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितनी होती है देख रहे हो एक बार आरजे ऑफिशियल, तुमने तो मेरा पसीने निकाल दिए दोस्त, क्योंकि अभी की अभी जस्ट दो मिनट पहले हमने बात करी थी about the first class, second class, third class brick के बारे में। लेकिन फिर भी एक चीज बता देता हूं कि एक brick की मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 3.5 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए IS code के अनुसार। इससे कम अगर आपकी स्ट्रेंथ है आपकी brick की, तो उस brick को इस्तेमाल ही नहीं करना है तुमको। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं सर। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास इंपॉर्टेंट नोट, देखो आ गया ये क्वेश्चन आपका जो अभी आपने पूछा दोस्त, अभी आपका क्वेश्चन आ गया। चलिए आ गया।
ओके, और एक और चीज भाई, एक चीज और मुझे चाहिए, इस कमेंट बॉक्स के अंदर वीडियो जब एक कंप्लीट हो जाए, जब आप इसको पढ़ रहे हो, रिवाइज कर रहे हो या कुछ भी नोट्स बना रहे हो, तो कमेंट बॉक्स के अंदर आपका दिल प्यार भरे एकदम कमेंट जरूर आने चाहिए कि सर कैसा लगा सेशन। यहां तो आप लिखते ही हैं, हमें बहुत पसंद आता है, लेकिन कमेंट बॉक्स के अंदर लिखोगे तो चार चांद लगा जाते हैं, क्योंकि मैं उनको लंबे समय तक देख पाता हूं। चैट बॉक्स को तो मैं बाद में नहीं देखूंगा ना। चलिए आगे बढ़े सर नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास में important note. In the dimension of the first class brick, tolerance should not be greater than plus minus 3 mm। मतलब कि टॉलरेंस का मतलब क्या है? टॉलरेंस का मतलब होता है ऊपर नीचे। मतलब जैसे कि कोई चीज 10 mm है तो 10 mm हम बोल देते हैं कि 12 11 mm हो सकती है, 9 mm, हम बोलते हैं ना 19 20 का अंतर। तो बताया जा रहा है कि अगर फर्स्ट क्लास brick के डायमेंशन जो है L B H, length width height, उनमें जो डायमेंशन है, उनमें जो चेंजेस हैं वो 3 mm से प्लस माइनस हो सकते हैं, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं हो सकती। और सेकंड क्लास या थर्ड क्लास भी इसी में काउंट कर सकते हो, जनरली सेकंड क्लास का ही पूछा जाता है। सेकंड क्लास के अंदर हम लोग इसका जो टॉलरेंस है वो पांच प्लस माइनस फाइव एमएम से ज्यादा नहीं होना चाहिए। बात समझ में आ गई बच्चे? चलिए आगे बढ़ते हैं sir. Pila brick and jama brick are not use the masonry work. पीला brick और जामा brick का इस्तेमाल हम लोग मैसनरी में नहीं करते हैं। ये बात हमने बात करी थी कि नहीं करी थी, जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में। चलो सर आगे बढ़ते हैं बढ़िया तरीके से। लिखा हुआ है if the compressive strength of any brick is less than 3.5 MPa this should not be use for the masonry. यदि किसी भी brick की brick की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 3.5 एमपीए से कम होती है तो उससे हम लोग brick masonry में इस्तेमाल नहीं करते, ईंटों की चिनाई नहीं करते। इसका मतलब minimum compressive minimum compressive strength minimum compressive strength of brick of brick, एक ईंट की जो मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होगी वो आप लोगों की कभी भी कितनी 3.5 एमपीए से कम नहीं होनी चाहिए। ये वाली बात किस किस बच्चे के भेजे में जा चुकी है मुझे बताइए जरा। अरे क्वेश्चन आया भाई साहब कई बार, मजा आ जाएगा क्वेश्चन आ गया तो, तो मैं, अरे ये तो घूम रहा है इस पे, हाँ मजा आ जाएगा तुम लोगों को अगर तुम इस क्वेश्चन को पढ़ लोगे तो, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करें हम लोग, स्टार्ट करें आगे की कहानी। देखिए सर अब आ गया आपके पास में next point is the use of the first class, second class and third class brick. अब यूज भी तो पता होने चाहिए, first class, second class, third class brick के यूजेस क्या होते हैं। तो देखो यूजेस देखो, सबसे पहले देखेंगे sir use of the first class brick. First class brick के क्या क्या यूज हैं, क्या देखेंगे सर फर्स्ट क्लास brick के क्या क्या यूज होते हैं। तो पहला लिख रहा है इसमें आपके पास में that is the all structural member, जितने भी स्ट्रक्चरल मेंबर हैं वो। दूसरा लिखा है नॉन प्लास्टरिंग वॉल, जिसमें कोई प्लास्टर नहीं किया था ऐसी एक वॉल। तीसरा आपका रेनफोर्समेंट, मतलब फर्स्ट क्लास brick का इस्तेमाल सभी आपके पास जितने भी आपके पास स्ट्रक्चरल मेंबर हैं, जितने भी नॉन प्लास्टरिंग वॉल हैं जिन पे प्लास्टर नहीं होता ऐसी वॉल्स। तीसरा रेनफोर्स brick वर्क के ऊपर, आरसीसी brick वर्क पे, लोड बियरिंग वॉल जिसमें लोड बियर करता है। अच्छा देखो लोड बियरिंग वॉल मतलब ऐसी जो वॉल्स जो कि लोड को वियर करती है उनको लोड वियरिंग वॉल बोलते हैं, ठीक है। और मतलब एक तो होती है पार्टीशन वॉल जो लोड को वियर नहीं करती, सिर्फ पार्टीशन बनाने में काम में आती है, एक होती है वियर करने वाली। फिर उसके बाद लिखा है कोपिंग वर्क। कोपिंग वर्क मतलब बुलनोज brick के थ्रू जो आप कोपिंग वर्क कर रहे हो उसमें भी आपको first class, first class quality की बढ़िया brick का इस्तेमाल करना होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें हम लोग, नेक्स्ट पॉइंट आपके पास क्या है, that is the second class brick. Use of the second class brick क्या क्या है, इसका इस्तेमाल हम लोग प्लास्टरिंग वॉल के लिए करते हैं, मतलब ऐसी दीवार जिन पे प्लास्टर कर सकते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा दीवार होती है उन पे प्लास्टर किया जाता है, तो प्लास्टरिंग वॉल के ऊपर, नॉन लोड वियरिंग वॉल के ऊपर हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और use of the third class brick, third class brick के अंदर भी हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब अनइम्पॉर्टेंट वर्क, मतलब थर्ड क्लास brick का इस्तेमाल कहां कहां करेंगे, अनइम्पॉर्टेंट वर्क में और टेम्पररी कंस्ट्रक्शन वर्क में हम इसका इस्तेमाल करेंगे। कहां पे करेंगे बेटा, एक तो करेंगे अनइम्पॉर्टेंट वर्क में और टेम्पररी कंस्ट्रक्शन में हम लोग थर्ड क्लास brick का इस्तेमाल करेंगे। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कोपिंग का मतलब होता है बेटा, कोपिंग का मतलब होता है किसी जगह पर जब कभी भी हम लोग क्या करते हैं, राउंड कॉर्नर शेप बनाते हैं डेकोरेटिव पर्पस के लिए, उसको कोपिंग बोलते हैं, ठीक है। चलिए सर आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, उसको देखते हैं क्या समझ में आएगा क्वेश्चन। चलिए देख, देखते हैं एक बार नेक्स्ट लिखा हुआ है, इसमें हार्मफुल कंपोनेंट क्या क्या होते हैं। brick के अंदर कुछ हार्मफुल कंपोनेंट होते हैं और इसके बाद हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। हार्मफुल कंपोनेंट क्या क्या होता है तो पढ़ें एक बार। सबसे पहले क्या लिखा है सर, आयरन पायराइट। क्या लिखा हुआ है इसका, एक लिखा हुआ है इसमें आयरन पायराइट। क्या लिखा हुआ है, आयरन पायराइट। इसमें लिखा हुआ है कि जो आयरन है वो आपका यदि आयरन पायराइट के रूप में उपस्थित है तो it will form crystal structure. यदि आपका आयरन, आयरन पायराइट के रूप में उपस्थित है brick के अंदर तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक आयरन पायराइट बोल रहे हैं जनरली हम उसको। आयरन पायराइट के रूप में यदि उपस्थित है आपका आयरन तो वो brick के अंदर क्रिस्टल स्ट्रक्चर बना देगा, जो कि brick के, brick के किसमें काम, किसमें भूमिका निभाएगी, उसकी क्रैकिंग में भूमिका निभाएगी, इसलिए बेकार है। पेबल्स एंड स्टोन, मतलब तुमने देखा होगा कई बार कंकड़ पत्थर आ जाते हैं तो जब उसको गर्म करोगे, ईंट को जब पका रहे होगे तो ईंटें चटकेंगी, ठीक है। तो इसके बाद देखो क्या लिखा मैंने, this creates the difficulty in mixing of clay, मतलब कि जब हम लोग क्ले, जो मिट्टी है जिससे हम लोग क्या बना रहे हैं, brick को बना रहे हैं, उस brick की मिक्सिंग में क्या करेगी, ये आपकी डिफिकल्टी क्रिएट करेगी, मिक्सिंग प्रॉपर नहीं होने देगी। नेक्स्ट है due to presence of pebble and stone it affect the structure of brick. अब तुम्हें पता है कि यदि आपका कोई brick है, यदि मानना कि यदि कोई आपके पास में क्या है बेटा, एक brick है, अब उस brick का जो आपके पास में अगर उसमें पत्थर, कंकड़ पत्थर आ गए तो जो brick का शेप है क्या वो अभी भी वैसा रहेगा, नहीं रहेगा। brick का जो शेप है वो क्या हो जाएगा बेटा, बिगड़ जाएगा। नेक्स्ट लिखा हुआ है it form the voids and make the brick weak, मतलब ये क्या करेगा, brick के अंदर जब हम लोग कंकड़ पत्थर देखोगे, छोटे छोटे कंकड़ पत्थर होते हैं ना, जब पकते हैं ना वो तो चटक जाते हैं, चटक के मतलब वहीं की वहीं वो फूट जाते हैं और फूट के वहां पे वॉइड्स बना देंगे, और जैसे ही वॉइड्स बनाएंगे तो ईंट जो होगी वो आपकी कैसी हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी। तो ये वाली कहानी भी आप लोगों को समझ में आनी चाहिए, तो आप लोगों को मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा।
तो हाँ बिल्कुल एक बच्चे ने कहा सर मोल्डिंग में समस्या है क्योंकि मैं मोल्डिंग अभी तक नहीं पढ़ाया तो मैंने मोल्डिंग वर्ड का इस्तेमाल नहीं किया। मोल्डिंग वही मैंने बोला कि इसको प्रॉपर शेप और साइज देने में दिक्कत करेगा। तो सीधी भाषा में समझो कि पेबल जो होते हैं वो मिक्सिंग में भी डिफिकल्टी क्रिएट करते हैं, उसके शेप को भी खराब कर देते हैं brick के शेप को, और साथ ही साथ उस brick के अंदर वॉइड्स भी क्रिएट कर देते हैं जिससे कि ईंट आपकी कमजोर बन जाती है। नेक्स्ट देखेंगे सर लिखा हुआ है एल्कलीज क्या करती हैं। तो एल्कलीज तो आप सीधी सीधी भाषा में जानते हो, एल्कलीज क्या करेंगी, खार उत्पन्न करेंगी, मतलब कि उत्फुलन, उत्फुलन का काम करेंगी। इसमें लिखा है एल्कली सोडा और पोटास के रूप में उपस्थित होती है जो कि अनडिजायरेबल है फॉर द brick अर्थ। ये कोई भी brick अर्थ के लिए कैसी है, अनडिजायरेबल है, अशोभनीय है, क्योंकि वो मेल्ट हो जाते हैं किस पे, लो टेम्परेचर पे। मतलब ये बताया गया है कि प्रेजेंस ऑफ एल्कली, एल्कली की उपस्थिति सोडा पोटास के रूप में होती है और ये अनडिजायरेबल होती है एक brick अर्थ, एक उस ईंट के लिए जिससे हम उस मिट्टी के लिए जिससे हम लोग brick को बना रहे हैं, क्योंकि ये क्या करती है, सिलिका को लो टेम्परेचर पे मेल्ट कर देती है। ठीक है, आगे लिखा है स्पेशली एल्कली जो होती है अनडिजायरेबल होती है क्योंकि एल्कलीज क्या करेंगी, वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी को बढ़ा देती है। मतलब कि मैंने पहले ही बताया था पानी को क्या करती है, ये एब्जॉर्ब कर लेती हैं और एक समय आने पर स्ट्रक्चर पर गंदे पानी को उगल देती हैं या वोमिटिंग कर देती हैं, तो उससे एक धब्बे बन जाते हैं, व्हाइट पैचेस बन जाते हैं, व्हाइट पैचेस और लाइंस बन जाती हैं, येलो व्हाइट, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, एफ्लोरेंस कहते हैं, उत्फुलन कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा उसको, उसको हम लोग कहते हैं उत्फुलन, उत्फुलन इसको हम लोग कहते हैं। तो ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए। This is the efflorescence. अब देखो एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है, ये चीज तो समझ में आ गई, लेकिन एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है सर कि एफ्लोरेंस जो है आपके पास में, यानी कि उत्फुलन आईएस कोड 3495 पार्ट 3 के अनुसार कुछ तरीके से यहाँ पे क्लासिफाई किया गया है। तो देखो हालांकि आप लोगों को मैंने डायग्राम दिखा दिया कि सर क्या होता है, इंग्लैंड में मोस्टली ब्रेकआउट विदाउट प्लास्टरिंग <clears throat> होता है, उसका डायमेंशन और कौन सा ब्रेक, बेटा वहां पे ना अलग चीजें होती हैं, वहां पे ना ब्लॉक्स का इस्तेमाल किया जाता है और उनका डायमेंशन भी अलग अलग होता है। आजकल इंडिया में भी एएसी ब्लॉक आजकल आने लग गए हैं, ऑटोक्लेव्ड एरेटेड कंक्रीट ब्लॉक्स के बारे में बात कर रहा हूं, तो वो भी आजकल आने लग गए हैं। तो वो भी इंडिया से पहले बाहर इस्तेमाल किया करते थे, अभी इंडिया में पॉपुलर होने लगे, काफी हल्के होते हैं, काफी बड़े साइज में अवेलेबल होते हैं, फिनिशिंग बहुत शानदार होती है। उनको ईंट की तरह, जैसे ईंट को काटोगे तोड़ोगे तो उसका शेप प्रॉपर नहीं आता, लेकिन उसका प्रॉपर शेप होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं सर। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, efflorescence according to the IS code this 3495 part 3 के अनुसार क्या होगा। पहली बात, पहला लिखा है इस पे निल, दूसरा लिखा है स्लाइट, ठीक है, तीसरा आपके पास में लिखा हुआ है यहाँ पे मॉडरेट, चौथा लिखा हुआ है हैवी और पांचवा लिखा हुआ है आपके पास में सीरियस। काफी इंपॉर्टेंट है भाई, एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, देखिएगा एक बार क्या क्या क्वेश्चन बनेंगे। लिखा हुआ है when there is no no perceptible deposit of the efflorescence, मतलब इसका मतलब यह है कि कोई भी जो आपके पास में वॉल है उसके ऊपर कुछ भी नहीं हुआ, किससे, एफ्लोरेंस का कोई प्रभाव ही नहीं हुआ, तो उसको नील प्रभाव बोलेंगे। दूसरा, यदि आप लोगों का पूरा का पूरा जो हिस्सा है, यदि ये 10% से ज्यादा हिस्सा आप लोगों का एफ्लोरेंस से प्रभावित हो चुका है तो उसे हम लोग स्लाइट एफ्लोरेंस की कैटेगरी में रखेंगे। तीसरा पॉइंट सुनेंगे आपके पास में, कि यदि आप लोगों का जो हिस्सा है वो यदि आप लोगों का स्लाइड समझ में आ गया आप लोगों को, ठीक है। अब आगे लिखा हुआ है कि when there is heavier deposit than under slide, मतलब स्लाइड वाली कंडीशन से थोड़ा और आगे बढ़ जाएं। इसका मतलब ये हुआ कि यदि आप लोगों का जो हिस्सा है वो 50% तक लिखा है ना, कवरिंग अप टू 50%, मतलब 10 से ज्यादा और 50% तक यदि आपका हिस्सा प्रभावित है किससे, एफ्लोरेंस से, तो उसको मॉडरेट एफ्लोरेंस कहेंगे। और यदि आपका कोई भी हिस्सा 50% से ज्यादा प्रभावित है तो उससे हम लोग क्या कहेंगे, हैवी एफ्लोरेंस। और लिखा है when there is a heavy deposit of salt accompanied by the powdering and the flaking of the expose surface, मतलब कि हद से ज्यादा आपके पास पाउडर जो या फिर आपके जो दीवार है वो बहुत ज्यादा बुरी तरीके से प्रभावित हो जाती है किससे, आपके उस चौक पाउडर से, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, that is known as the serious efflorescence. तो ये आपको सब बेटा याद करना पड़ेगा, बहुत ही बढ़िया चीज मैंने आपको दे दी है। IS code के बारे में पूछता है कि बेटा पूछ सकता है, और पूछेगा तो आप लोग गलत तो नहीं करके आओगे। पाठक सर की क्लास का यही रोल है कि आपको कंटेंट मैं पूरा दूंगा, आप कितना पढ़ के जा रहे हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मजा कंटेंट में आएगा कि नहीं आएगा ये आप बताओगे। एग्जाम में क्वेश्चन बनना है कि नहीं बनना है। इवन लास्ट ईयर जितने भी क्वेश्चन आप लोगों ने पढ़े थे, क्या वहां से जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाए हैं वो जो मैंने आपको पढ़ा रहा हूं क्या उससे सभी बन रहे हैं? हालांकि पेड क्लासेस में मैंने और डिटेल में, हालांकि पढ़ाया सब वही है लेकिन थोड़ा और डिटेल में पढ़ाया क्योंकि समय मेरे पास ज्यादा था। तो वहां पे जैसा स्टूडेंट बताते हैं कि 90 टू 95 टू 98% क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, तो I hope आपके भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े सर नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में है ऑर्गेनिक मैटर। ये अभी कौन सा टॉपिक चल रहा है बेटा, ये आपका वही चल रहा है हार्मफुल कंपोनेंट। पहला आयरन पायराइट, फिर पेबल्स, फिर एल्कलीज, फिर एल्कलीज के अंदर ही एफ्लोरेंस चल रहा था। Then उसके बाद में क्या है ऑर्गेनिक मैटर और लाइम। तो इसमें लिखा हुआ है कि these create problem in moulding of the brick. पहली बात तो ये brick को मोल्ड करने में, मोल्ड का मतलब सांचे में ढालने में दिक्कत करता है। Due to liberation of gases, gases के निकलने के कारण से, and burning of organic matter, और ऑर्गेनिक मैटर के जलने के कारण से brick जो होती है वो पोरस बन जाती है, मतलब कि छिद्रनुमा बन जाती है। लाइम देखेंगे, when lime is burn with the brick, जब लाइम जो होता है बर्न के, जब brick के अंदर जो लाइम है जब वो जलता है तो ये आपका ना जो लाइम है ये आपका स्लैक्ड लाइम में चेंज हो जाता है। किसमें? स्लैक्ड लाइम में चेंज हो जाता है। और जब brick आपकी पानी के कांटेक्ट में आती है ना तो ये डिसइंटीग्रेट हो जाती है, मतलब पूरी तरीके से इसका विघटन हो जाता है, पूरी तरीके से टूटना चालू हो जाती है। तो इसलिए यहाँ पे बताया गया कि ये सारे के सारे आपके हार्मफुल कंपोनेंट है। एग्जाम में अगर कोई पूछ रहा है तो उसका रीजन भी आप बता सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, इसका आंसर देंगे सभी लोग जल्दी से। 30 सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास, 30 सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास, जल्दी से आप लोग प्रोवाइड कराएंगे इसे, मुझे जल्दी से प्रोवाइड कराएंगे भाई आप लोग कि क्या आंसर आएगा सर इसका। हाँ जी जल्दी से बताएंगे क्या आंसर आएगा इसका।
जल्दी से बताएंगे कि इसका आंसर क्या आएगा। बहुत बढ़िया चल रहा है, ए आंसर आएगा। थोड़ी आवाज कम बता रहे थे बच्चे, थोड़ी बढ़ा दो ना आवाज इसकी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है आपके पास भाई, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे, red colour, red colour, red colour, red colour. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ सर कि brick का जो रेड कलर है वो किसके कारण से आ रहा है? आयरन ऑक्साइड के कारण से आ रहा है। तो इसका जो सही आपके पास आंसर होगा वो क्या होगा? ए आंसर सही होगा। तो देखते हैं कितने बच्चों ने दिया, 100% बच्चों ने इसका आंसर सही दिया भाई, बहुत ही बढ़िया भाई, अरे वाह जबरदस्त। ठीक है, चलिए 80% बच्चों ने, मतलब 80 बच्चों ने एकदम करेक्ट आंसर दिया। नेक्स्ट देखेंगे, मतलब पोल में नेक्स्ट है गुड brick अर्थ में आपके पास एल्यूमिना का कितना परसेंटेज होना चाहिए। एक अच्छी brick अर्थ के अंदर एल्यूमिना का जो परसेंटेज है वो कितना होना चाहिए, वो जल्दी से बताइए। ठीक है, पहला लिख रहा है 35 से 40, दूसरा है 15, तीसरा है 9 से 10, तीस, चौथा है आपके पास 20 से 40%। पोल दे देते हैं आपको 30 सेकंड का और जल्दी से इसका आंसर बताएंगे कि इसका आंसर आपके पास में क्या आएगा। एक चाय के लिए बोल दोगे क्या? बढ़िया सी बना के लाए उनको बोल देना प्लीज। ठीक है, जल्दी से बताएंगे इसका आंसर क्या आएगा भाई, क्या आएगा इसका आंसर बाबू बताओ जल्दी से। आंसर सभी का आना चाहिए। 35 से 40 दिया कुछ बच्चों ने, मतलब कुछ बच्चों ने नहीं, किसी ने नहीं दिया, सभी ने क्या आंसर दिया बेटा? डी आंसर दिया। बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया। और अगर सेशन पसंद आ रहा है तो तुमको क्या करना चाहिए, मैं बोल नहीं सकता हूं यहाँ पे, तो अगर सेशन पसंद आता है ना तो उसको इंग्लिश में जो भी बोल रहे हैं वो कर दो जरा जल्दी से, तुरंत कर दो, ठोक दो एकदम जबरदस्त तरीके से। आगे बढ़ते हैं, चलो नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं सर। क्या लिख रहा है? 35 से 40, 15, 9 से 10, 20 से 30%। सही है, एकदम आंसर हो गया सही। तो इसका क्लियर क्या हुआ? D is the correct answer for this question. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में the nominal size of the standard modular brick, nominal size of the standard modular brick का नॉमिनल साइज पूछा हुआ है आपसे, कितना होता है भाई नॉमिनल साइज? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओगे नॉमिनल साइज क्या होता है, नॉमिनल साइज कितना हो जाता है, जल्दी से बताएंगे। 10:30 नॉमिनल साइज बताएंगे जल्दी से कितना होता है, नॉमिनल साइज बताएंगे तुरंत जल्दी से क्या होता है भाई आप लोगों का नॉमिनल साइज। तो देखेंगे एक बार, एक बच्चे ने दिया nominal size C C C answer आ रहा है, बहुत बढ़िया। चलो पोल देते हैं एक बार, पोल दे देते हैं 30 सेकंड का, 10:30। मेरा टाइम एक बार चेक करो, नहीं बताएंगे जल्दी से। हाँ जी, तो क्या आंसर आएगा बेटा? C will be the correct answer for this question. क्या आ जाएगा? सी आपके पास यहां पे इसका करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा। ओके, क्लियर है सभी को, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो इसका C is the correct answer for this question. बहुत अच्छे, देखते हैं एक बार क्या आंसर आप लोगों ने दिया है सभी ने।
जबरदस्त जबरदस्त। देखते हैं एक बार, C is the correct answer. Next question की बात करेंगे, the term frog means, term frog जो होता है, साढ़े एक मिनट, साढ़े दस तक है ना, ठीक है। टर्म फ्रॉग, जो फ्रॉग होता है इसका क्या मतलब है? तो पहला लिखा हुआ है इसमें एन एपरेटस, पहले तो इसमें पोल चालू कर देता हूं आपके लिए 30 सेकंड का। अब इसको पढ़ते हैं क्वेश्चन को, क्या लिखा हुआ है बेटा? लिखा हुआ है कि an apparatus to lift, an apparatus to lift the brick, brick को लिफ्ट करने का एपरेटस। दूसरा soaking brick in the water, पानी को वाटर में सोक करना। तीसरा a depression on the face of the brick, brick के फेस के ऊपर डिप्रेशन। दूसरा नेक्स्ट लास्ट में क्या हुआ है, vertical joint in a brick, एक brick के अंदर वर्टिकल जॉइंट। सही है बात एकदम। तो यहां पे आपसे ये पूछना चाह रहा हूं मैं कि फ्रॉक का यहां पे मतलब क्या है। तो एक बच्चे ने लिखा है कि एक एपरेटस है जो कि brick को लेफ्ट करता है, गलत है। दूसरा पानी में brick को डुबोना, ये गलत है, इसको फ्रॉग नहीं कहते। Depression on the face of the brick, brick के फलक पर अवनमन या एक गड्ढा बना हुआ होता है, तो एकदम सही है। लास्ट में vertical joint in the brick, brick के अंदर वर्टिकल जॉइंट को बोलते हैं, नहीं, तो ये भी गलत हो गया। इसका मतलब इसका जो सही आंसर हुआ बेटा वो C will be the correct answer. C आपके पास में क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर यहां पर हो जाएगा। बहुत ही अच्छे, C is the correct answer. चलिए वेरी नाइस, सी दिया बच्चों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सर, क्या लिखा हुआ है कि the brick, इसको पहले तो इसको देते हैं आपको पैंतीस, तीस सेकंड का पोल। आगे लिखा हुआ है इसमें the brick use for the load bearing masonry building should possess the following crushing strength, crushing strength values। मतलब कि जो bricks होती हैं लोड बियरिंग मैसनरी बिल्डिंग के अंदर should possess the following crushing strength values। कुछ क्रशिंग स्ट्रेंथ वैल्यूज होती हैं, जैसे पहले लिखा रखा है इसमें 3.5 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, दूसरा लिखा रखा है 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, 2.5 एमपीए, लास्ट में लिख रखा है 15 किलो न्यूटन। ये आपकी वैल्यूज दिखा रखी हैं। जल्दी से एक बार बताएंगे आपके पास में क्या वैल्यू यहां पे आपकी देखने को जो है मिलेगी, जल्दी से बताएंगे एक बार क्या आपके पास में आंसर आएगा इसका, जल्दी से बता दीजिए क्या आपका आंसर आएगा, तुरंत बता दें भाई क्या आंसर आपका आएगा, जल्दी से बता दीजिए प्लीज, क्या आंसर आएगा जल्दी से बता दें। चलिए बढ़े आगे, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो यहां पे क्या आ जाएगा बेटा आंसर, दैट इज 105, यानी कि B will be the correct answer. तो 61% आपके पास करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा। ओके चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। 61% बच्चों ने आंसर दिया इसका, बस बी। अरे भाई क्या कर रहे हो, सही है, B is the correct answer. चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं सर। अब आगे आपके पास में फील्ड टेस्ट, टेस्ट के ऊपर बात करेंगे सर। सबसे पहले लिखा हुआ है फील्ड टेस्ट क्या होते हैं, तो देखो ऐसे टेस्ट जो फील्ड में परफॉर्म किए जाते हैं उनको हम लोग फील्ड टेस्ट कहते हैं। अब जैसे कि फील्ड टेस्ट के बारे में थोड़ी सी बात करूं तो देखो brick should be well burnt and free from cracks. पहली बात तो brick जो है आपकी वो वेल बर्न्ट यानी कि अच्छे से पकी होनी चाहिए, पकी हुई होनी चाहिए, और उसके बाद में वो आपकी वेल बर्न्ट होनी चाहिए और फ्री फ्रॉम क्रैक्स, क्रैक्स नहीं होनी चाहिए उसके अंदर। दूसरा पॉइंट सुनेंगे क्या लिखा हुआ है, brick should have the uniformly red colour, brick के पास का जो कलर है उसका यूनिफॉर्मली रेड कलर होना चाहिए। तीसरा, brick should not break into pieces, जो brick है आपकी वो टुकड़ों में नहीं टूटनी चाहिए, ठीक है।
When drop from 1.5 metre height, जब उसको 1.5 मीटर के हाइट से गिरा रहे हैं तो वो टूटा टुकड़ों में नहीं टूटनी चाहिए। Brick should not broken on corner, जो ईंट है आपकी वो किनारों से टूटी हुई नहीं होनी चाहिए, ठीक है, किनारा क्या होना चाहिए, वो किनारों से टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। लास्ट में है it should produce the metallic ringing sound, ये आपकी मेटेलिक रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करनी चाहिए जब इनको आपस में बजाया जा रहा है। जब ईंटों को आपस में बजाया जा रहा है तो ये एक मेटेलिक रिंगिंग साउंड को प्रोड्यूस करनी चाहिए, ठीक है। लास्ट में लिखा हुआ है कि यदि brick को पानी में इमर्ज करके रख रहे हैं तो वो अपने ओरिजिनल वेट के 20% से ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब नहीं करनी चाहिए। अब आपके माइंड में क्या आ रहा होगा बताए, आपके माइंड में यह आ रहा होगा कि सर ये चीज तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो ये क्या चीज है बेटा, यही जो हम लोग पढ़ रहे थे first class, second class, third class brick, उनको भी हम लोग ऐसे ही आइडेंटिफाई करते हैं। तो brick को ही तो आइडेंटिफाई कर रहे हैं, तो उसी चीज को हम लोग brick के फील्ड टेस्ट कह देते हैं कि brick आपका अच्छी तरीके से पका होना चाहिए, प्रॉपर रेड कलर होना चाहिए, किनारों से टूटा नहीं होना चाहिए ये आप लोगों का, और मेटलिक रिंगिंग साउंड सुनाई देना चाहिए इनको टकराएं जब ये पीसेज में नहीं टूटना चाहिए, डेढ़ मीटर के हाइट से गिराने पर, पानी में डुबोने पर, चौबीस घंटे के लिए पानी में डुबोने पर ये अपने वेट के बीस परसेंट से ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब नहीं करना चाहिए। ये सारी चीजें आप लोगों को याद रखनी होंगी। चलिए, कोई क्लास चल रही है कि भाई, मतलब बच्चे जो है वो ज्यादा हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, तो या तो यूट्यूब का ग्लिच है या फिर मुझे लग रहा है कि आपके कोई क्लास व्लास चल रही है क्या आप लोगों की, या जो पेड वाले स्टूडेंट है उनकी शायद कोई क्लास ही है, आई थिंक सो। चलो अब आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें हम लोग। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास क्या होगा सर, नेक्स्ट पॉइंट आपके पास डायमेंशन टेस्ट को देखते हैं, ठीक है। क्या है बेटा डायमेंशन टेस्ट? देखो बेटा डायमेंशन टेस्ट में पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट कि इस टेस्ट के अंदर हम लोग कितने bricks का इस्तेमाल करते हैं, तो 20 ईंटों का इस्तेमाल हम लोग करते हैं किसके अंदर, डायमेंशन टेस्ट में। डायमेंशन टेस्ट में 20 ईंटों का इस्तेमाल किया जाता है, इस बात को पहले याद रखें। <clears throat> और देखो अभी तक किसी ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आप लोग हमारा प्यारा प्यारा सा टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। प्यारा सा टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हो आप लोग जल्दी से क्लास के अंदर। <clears throat> अच्छा, रेलवे की क्लास चल रही है ऐप के अंदर, ओके, और शायद सॉइल की क्लास भी चल रही है ऐप के अंदर, आई थिंक सो सॉइल की क्लास भी चल रही है शायद ऐप के अंदर ही, है ना। चलो आगे बढ़े बच्चे, आगे बढ़े। <clears throat> ओके ओके, चलिए तो देखो बेटा फर्स्ट क्लास brick सबसे पहले क्या लिखा है इसमें, पहली बात तो डायमेंशन टेस्ट, अभी कौन सा था, फील्ड टेस्ट था जो अभी किया था, अब आया डायमेंशन टेस्ट। देखो फर्स्ट क्लास जो आपके पास में brick है ना, तो इस फर्स्ट क्लास brick को हम लोग इसके अंदर 20 bricks का इस्तेमाल करेंगे। क्या कह रहा हूं मैं, हम लोग जब डायमेंशन टेस्ट करते हैं तो कितनी bricks का इस्तेमाल करते हैं, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आता है भाई, ठीक है, बहुत बार आता है। उसके बाद यहां पे लिखा है फर्स्ट क्लास brick, तो according to this test first class में आपकी जो 20 ईंटों का हम लोग डायमेंशन टेस्ट में इस्तेमाल कर रहे हैं उनमें क्या टॉलरेंस पावर होती है, टॉलरेंस वैल्यू होती है। तो इस टेस्ट के अनुसार लेंथ, विड्थ और थिकनेस जो है वो वैल्यू आपकी इससे कम नहीं होनी चाहिए। <clears throat> तो पहला दिख रहा है जैसे लेंथ, विड्थ और हाइट, तो लेंथ में देखोगे तो 380 प्लस माइनस 12 <clears throat> सेंटीमीटर, तो बोलोगे सर इतना ज्यादा, हाँ देखो एक brick कितने की है? एक brick है आपके पास में 19 इंटू नौ इंटू नौ की सेंटीमीटर में, इंटू बीस कर दो पूरे में, कितना आ जाएगा बेटा? This is उन्नीस दूनी अड़तीस, मतलब तीन सौ अस्सी into one eighty into one eighty. सही है बात एकदम। तो यहाँ से बताया गया है। अब इसको सेंटीमीटर में देखोगे तो एक ईंट का अगर तुम वैल्यू निकालो, कई बार पता क्या होती है गड़बड़ एग्जाम में, क्या क्वेश्चन आता है वो आपको मैं बताता हूं। पता है दिक्कत क्या आती है, गड़बड़ क्या होती है एग्जाम के अंदर? ये गड़बड़ होती है बेटा आप लोगों की कि कई बार जैसे 380 लिखा हुआ है ना, क्या लिखा हुआ है, ये 380 लिखा हुआ है एक जगह पे। अब तुम देखना ये तो कितनी brick में हुई बेटा, ये brick में हुई आपके पास में, ये जो दिखा रखी है 12 सेंटीमीटर, ये हुई 20 brick में। कैसे सर? ये मैंने दिखा दिया 380, ये 180 और ये 180। कैसे आए सर? क्योंकि 20 ईंटें हैं, एक ईंट 19 बाई नौ बाई नौ की, तो 20 ईंट इतनी की हो जाएंगी। क्लियर है? तो अब यहां पर, <clears throat> अब यहां पर ये 20 ईंटों का है, यदि एक ईंट का देखोगे तो इस 12 सेंटीमीटर को, 12 सेंटीमीटर को 20 से डिवाइड कर दो तो वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, 6 एम एम हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? 6 एम एम हो जाएगी। या फिर, या फिर इसको देखो 20 से डिवाइड करो तो ये कितनी हो जाएगी, 0.6 आपके पास वैल्यू हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? 0.6 सेंटीमीटर आपकी वैल्यू होगी। कई बार एग्जाम में बच्चे गलती कर जाते हैं, इसको 12 एम एम ढूंढ रहे होते हैं, तो 12 एम एम नहीं होगा उस जगह पर। अगर एक brick के अंदर पूछ रहा है तो एक brick के अंदर बेटा 0.6 सेंटीमीटर या 6 एम एम उसका आंसर आएगा। भूलना मत, गलती मत करना बेटा, गलती मत करना, ठीक है ना। तो समझ में आई कहानी? देखो एक बार, तो यहां पे लिखा हुआ है प्लस माइनस बारह, तो इसमें बारह जोड़ोगे तो 392 और बारह घटाओगे तो 368। ऐसे ही 180 में 6 जोड़ोगे तो 186, घटाओगे तो 174, ये दोनों के लिए दिखा रखा है। सेम टू सेम ऐसे ही जब आप लोग जाते हो कहां पे सेकंड और थर्ड क्लास brick में, तो उसी चीज को 12 को यहाँ पे 30 बना दिया, 6 को यहाँ पे 15 बना दिया। तो यहाँ पे 380 में 30 जोड़ोगे तो 410, घटाओगे तो 350, 180 में 15 जोड़ोगे तो 195, घटाओगे तो 165। ये आपकी कंडीशन है जो आपको याद रखनी है, ये आपके दिमाग में रहना चाहिए, ठीक है बेटा। क्लियर है सभी को? चलिए बेटा, टॉलरेंस है सिक्स एम एम, क्या ये पूछ रहे हो क्या? मैं बताता हूं। ये 12 सेंटीमीटर क्या है? 12 सेंटीमीटर जो है इस लेंथ के अंदर, देखो ध्यान से सुनना, लेंथ के अंदर, लेंथ के अंदर 12 सेंटीमीटर टोटल टॉलरेंस है, मतलब इसका डायमेंशन में ऊपर नीचे कितना हो सकता है, तो टोटल 12 ईंटों के अंदर 12 सेंटीमीटर हो सकता है। तो एक brick में कितना होगा, देखो इसको ऐसे समझा देता हूं कि 12 brick के अंदर, 12 brick के अंदर जो टॉलरेंस है, टॉलरेंस है वो कितना है बेटा, वो 12 सेंटीमीटर है। तो एक brick में आपके पास में कितना होगा, एक brick, सॉरी बारह नहीं बीस, बीस brick में टॉलरेंस 12 सेंटीमीटर है, तो एक brick में कितना होगा, बारह बटे बीस ही तो होगा। तो वैल्यू कितनी आएगी आपके पास में, that is a six centimetre value आएगी आपके पास, ठीक है, सिक्स नहीं जीरो पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। और यदि इसको मैं एमएम में चेंज करता हूं तो उसको लिख सकता हूं मैं सिक्स एम एम, ठीक है। तो यदि एक brick के बारे में पूछेगा तो जो आपको आंसर देना है ना वो आपको वन सिक्स एम एम आपका सही आंसर होना चाहिए उस जगह पे, ठीक है। क्या होना चाहिए, सिक्स एम एम आपका सही आंसर जो है होना चाहिए, ठीक है बेटा। समझ में आ गई कहानी? चलिए अब बढ़ते हैं आगे।
अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास क्या है सर? नेक्स्ट पॉइंट है इंपॉर्टेंट नोट। इसमें लिखा हुआ है कि यदि हमें, यदि हमें brick की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को चेक करना है तो हम कैसे कंप्रेसिव स्ट्रेंथ को चेक करेंगे, ठीक है। और भी सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, हाँ बेटा मैं आरसीसी पढ़ाऊंगा, मैं हाईएस्ट जो हाईएस्ट वेटेज वाले दो सब्जेक्ट हैं मैं वो दोनों पढ़ाता हूं, एक आरसीसी और एक BMC. टोटल मिला के 30 से 40 नंबर का वेटेज रहता है, तो वो मैं आपको दोनों पढ़ाऊंगा, ठीक है। और वो भी बहुत खतरनाक लेवल पे पढ़ेंगे, हर एक चीज को कवर करेंगे, ओके। चलिए तो देखो एक बार यहाँ पे और समझने की इसको कोशिश करते हैं सर। तो लिखा हुआ है इसमें, और लेकिन क्लास में बने रहना, लास्ट तक क्लास में बने रहना, अंतिम छोर तक, अंतिम समय तक, ठीक है। चलिए क्या लिख रहा है इसमें, to check the compressive strength of brick. हम लोग क्या करते हैं, brick की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ चेक करने के लिए पहले जो फ्रॉग होता है ना, इसको वन रेशियो थ्री के सीमेंट सैंड मोटार से भर देते हैं। सीमेंट सैंड के मोटार से इसको भर देते हैं, किस, किसको, फ्रॉग को। फ्रॉग समझ गया ना, उसका जो गड्ढा होता है उसमें सीमेंट सैंड मोटार को हम लोग भर देते हैं। उसके बाद में उसको बहत्तर घंटे यानी कि तीन दिन के लिए हम उसको पानी में डुबो के रखते हैं। डायमेंशन ऑफ द फ्रॉग आपको पता होना चाहिए। देखो आप यहां पे क्लियर कर रहा हूं चीजों को। अगर वो रेक्टेंगुलर शेप का है तो उसको हम लोग nine into four into one dimension लेते हैं। और यदि वो सर्कुलर या एलिप्टिकल शेप का है, कई बार देखा होगा ना तुमने, तुम brick के ऊपर टॉप से दिखाऊं तुम्हें, तुम्हें कुछ ऐसा दिखता होगा राउंड, और किसी जगह पर तो तुम्हें ऐसा भी दिखता होगा, ऐसा भी brick का दिखता होगा। किस किस को देखा है भाई ये चीज बता दो मुझे, देखा है कि नहीं देखा आप लोगों ने ऐसा राउंड कॉर्नर वाला और ये आपका एलिप्टिकल वाला? तो ये जरूर देखे होंगे तो जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। तो यहां पे मैंने आपको बताया रेक्टेंगुलर जो शेप है वो nine into four into one है, जबकि सर्कुलर एलिप्टिकल शेप जो है उसका six into four into one होता है इसका शेप, ठीक है ना। क्लियर है सभी को? चलिए बेटा आगे बढ़ जाएं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो इसमें क्या किया बेटा, तीन दिन तक पानी में डुबोया, उसके बाद वही सीटीएम मशीन में रखा, और सीटीएम मशीन में रखने के बाद इसके ऊपर जो इसकी वैल्यू आएगी वो बताई रखी कि तीन पॉइंट फाइव कम से कम होनी चाहिए। उसके बाद जैसे जैसे आती रहती है उसकी वैल्यू हम लोग काउंट करते रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब इसकी मैन्युफैक्चरिंग आ गई सर कि किसी भी एक brick की मैन्युफैक्चरिंग कैसे की जाती है। क्या कह रहा हूं, brick की जो मैन्युफैक्चरिंग है वो कैसे की जाती है, जरा उसके ऊपर भी नजर डाल लेते हैं। तो देखो brick की मैन्युफैक्चरिंग बेटा चार तरीके के आपके प्रोसेस होते हैं। पहला है प्रिपरेशन ऑफ क्ले। सबसे पहले आप ईंट का मिट्टी तैयार करोगे, उसके बाद उसको मोल्डिंग करोगे, उसको सांचे में डालोगे, फिर उसको सुखाओगे और लास्ट में उसको पकाओगे। तो एग्जाम में अगर कोई प्रोसेस पूछता है तो ये देखो इसी सीक्वेंस में ध्यान रखना है कि सर सबसे पहले तो आपका प्रिपरेशन ऑफ क्ले, क्ले तैयार होगी, उसके बाद में क्ले तैयार होने के बाद में हम लोग उसकी मोल्डिंग करेंगे, मोल्डिंग के बाद में उसको सुखाएंगे और सुखाने के बाद में हम उसकी बर्निंग करेंगे, उसको पकाएंगे। तो ये एक प्रोसेस है किसी भी एक brick को तैयार करने का, ठीक है, क्लियर है? ओके चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। बेटा देखो जो शेड्यूल जो भी बन चुका है उसी के अनुसार आपका ये पूरी कहानी चलेगी। तो इसके ऊपर हम ये नहीं कहेंगे कि मेरा पहले एग्जाम है तो ये सर कब तक करवा दोगे, ये करवा दोगे, तो ये चीज हम लोग नहीं करेंगे बात, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़े बेटा नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो सबसे पहले देखो प्रिपरेशन ऑफ क्ले, मतलब कि क्ले की तैयारी हम लोग कैसे कर रहे हैं, क्ले की प्रिपरेशन हम लोग कैसे कर रहे हैं, ठीक है। प्रिपरेशन ऑफ क्ले सबसे पहला पॉइंट। अब देखो इसमें कई, कई सारे प्रोसेस है और इनका भी एक प्रॉपर सीक्वेंस है। क्या लिखा हुआ है, अनसॉइलिंग, एक बच्चा कल डिगिंग पूछ रहा था तो मैंने बोला था कि वो आपका brick के अंदर आएगा और ये आ गया बेटा, ठीक है। Unsoiling, digging, cleaning, weathering, blending, tempering, ये आपके पास होता है। अब इसको एक एक करके सुनने की कोशिश करना, ठीक है। ओके बेटा, टॉलरेंस का मतलब होता है बेटा कि अपने शेप में वो कितना ज्यादा परिवर्तन को एक्सेप्ट कर सकता है। समझ में आई कहानी? अपने अंदर वो कितना ज्यादा चेंज, लेंथ, विड्थ और हाइट में कितना परिवर्तन को, कितनी डायमेंशन में परिवर्तन को वो एक्सेप्ट कर सकता है, that is the tolerance of the brick, ठीक है ना। चलिए ओके ओके ओके, चैनल पर रहेगा बेटा, हमेशा रहेगा, कुछ टाइम नहीं, हमेशा के लिए रहेगा चैनल के ऊपर, ठीक है। और भाई तुम सेशन को यार पसंद किया करो। चलो अब देखो आगे बढ़ते हैं, अनसॉइलिंग। सबसे पहले देखेंगे बेटा अनसॉइलिंग क्या होती है, तो थोड़ा फास्ट पढ़ेंगे आप थोड़ा सा, क्योंकि काफी बड़ा चैप्टर भी है, इंटरेस्टिंग है और मजा भी आ रहा होगा। देखो सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग सर, हम लोग ना 200 एमएम लेयर को हटाते हैं, जहां से हम लोग जैसे कई जगह से हम लोग मिट्टी इकट्ठी कर रहे हैं, किसके लिए, brick बनाने के लिए, ईंट को बनाने के लिए हम कहीं से मिट्टी इकट्ठा कर रहे हैं, तो हम क्या करते हैं सबसे पहले वहां जहां से हमें मिट्टी लेनी है वहां से हम लोग 200 एमएम की लेयर को हटा देते हैं, क्योंकि इसमें काफी ज्यादा कंकड़ पत्थर और मोटे मोटे पत्थर होंगे तो उनको हम लोग हटा देते हैं। और वहां से 200 एमएम की लेयर को हटाने के बाद वहां से हम लोग क्ले सैंपल कलेक्ट करते हैं और लिखा गया है इसमें sample due to the presence of organic matter of pebbles, पत्थर और ऑर्गेनिक मैटर उपस्थित होने, जैसे पत्तियों के टुकड़े, लकड़ी के टुकड़े पड़े होते हैं, इस वजह से हम लोग 200 एमएम की लेयर हटाते हैं। डिगिंग का मतलब है उसके बाद क्या करते हैं, गड्ढा खोदना। उसके बाद हम लोग 600 से 1200 एमएम लगभग हम लोग गड्ढा खोदते हैं और गड्ढे में से जो मिट्टी निकलती है उससे हम लोग लगभग 600 से 1200 एमएम तक के मिट्टी के ढेर तैयार कर लेते हैं। तीसरा लिखा हुआ है क्लीनिंग। क्लीनिंग का मतलब अब जैसे जो मिट्टी हमारे पास आई तो ऐसा नहीं है कि जमीन के अंदर से जो मिट्टी निकली है उसके अंदर कमियां या कम या फिर आपकी अशुद्धियां नहीं होंगी, इंप्योरिटीज होंगी। तो हम क्या करेंगे इस प्रोसेस में, हम स्टोन, पेबल्स, ऑर्गेनिक मैटर जो और बच गए उस मिट्टी के अंदर उनको भी हम लोग बाहर निकालेंगे और इनको रिमूव कर देंगे। सभी में आ गया समझ में? चलिए सर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या आपके पास, वेदरिंग। अब वेदरिंग क्या होती है, जब आपके पास आपने क्ले सैंपल को क्लीन कर लिया तो उस क्ले सैंपल के अंदर बहुत सारे आपने देखा होगा मिट्टी जो हम लोग जमीन में से निकालते हैं तो उसके अंदर नमी मौजूद होती है, ठीक है। क्या होता है बेटा, नमी मौजूद होती है। तो जो नमी होती है ना आपके पास में, उस नमी को रिमूव करने के लिए हम लोग वहां पे उसको वेदरिंग मतलब खुले मैदानों में डाल देते हैं उस मिट्टी को, ठीक है। तो जब उस मिट्टी को हम लोग खुले मैदानों में डाल देते हैं तो उसको हम लोग फुली सीजन्ड या फिर वेल सीजन करते हैं। फुली सीजन या वेल सीजन का मतलब या तो पूरी तरीके से हम उसमें से जो पानी है उसको सुखा के बढ़िया मिट्टी बना लेते हैं, या उसको वेल सीजन मतलब जितनी पानी की पर्याप्त मात्रा उसके अंदर होनी चाहिए तब तक हम लोग उसको मिट्टी को सुखाते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है आपके पास में, और ये लिखा भी हुआ है कि इस प्रोसेस के कारण से, वेदरिंग के कारण से उस मिट्टी के अंदर आपके पास में क्या लिखा हुआ है इस जगह पे, properties of the brick like plasticity, जो प्लास्टिसिटी प्रॉपर्टी होती है या फिर जो स्ट्रेंथ होती है वो इंप्रूव हो जाती है। ओके चलिए <clears throat> बेटा मैग्मा और लावा, लावा में क्या डिफरेंस था, तो देखो जब पिघले हुए सिलिकेट्स को हम लोग मैग्मा बोलते हैं, लेकिन तब तक मैग्मा बोलते हैं जब तक वो जमीन के अंदर होता है। तो जब जमीन के अंदर होता है तो उसको मैग्मा बोलेंगे, लेकिन जैसे ही ज्वालामुखी के रूप में फट करके वो अर्थ सरफेस पर आ जाता है तो उसको लावा कहते हैं। किस किस को ये बच्चे को ये बात पसंद आई कमेंट बॉक्स में दिल बना दीजिए। चलिए आगे बात करेंगे बेटा ब्लेंडिंग। अब देखो जैसे फॉर एग्जाम्पल क्या होता है कि तुमने ना सब्जी बनाई, अब सब्जी बनाई तो तुमने सबसे पहले क्या किया, ऑयल डाला, फिर उसमें क्या डाले, जीरा, जीरा डाल दिया उसके अंदर। अगर तुम का, काशी फल कद्दू की सब्जी बना रहे हो तो मेथी भी डाल देते हो, है ना, और भिंडी की सब्जी को अलग तरीके से हम लोग क्या करते हैं, छोंक लगाते हैं। तो क्या किया तुमने, पहले तुमने तेल डाला, फिर उसमें जीरा डाल दिया, उसके बाद तुमने उसमें प्याज वगैरह डाल दी, टमाटर डाल दी, जो भी तुम्हें, टमाटर तो बाद में डालते हैं, और फिर तुमने सब्जी आलू वगैरह डाल दिया, या जो भी तुम सब्जी बना रहे हो गोभी डाल दी, गाजर, जो भी डालना है तुमको, ठीक है। उसके बाद तुमने मसाला डाला, सारा कुछ डाल दिया। अब लास्ट में तुमने जब बन गई सब्जी तो थोड़ा बहुत तुमने टेस्ट करके देखा कि यार इसमें कोई कमी तो नहीं रहेगी। जब तुमने देखा कि टेस्ट करके कि यार इसमें नमक की कमी, तो तुम क्या करते हो, ऊपर से उसमें नमक डाल देते हो एक्स्ट्रा। सही है बात एकदम। तो वही है ब्लेंडिंग, मतलब अगर किसी जगह पर आपके पास में कमी रहेगी कोई भी एक इंग्रेडिएंट की, कोई भी एक इंग्रेडिएंट की कमी रहेगी आपके उस आ, किसके अंदर, आ, सब्जी के अंदर या फिर इस मिट्टी के मिट्टी के अंदर जिससे आप ईंट को बनाओगे, तो आप ऊपर से उसको क्या करते हो, एक तरीके से जैसे हम लोग डालते हैं ना, ऐसे यहाँ पे स्प्रे प्रोसेस के थ्रू हम इसमें ऐसी मिट्टी मिला देते हैं जिसके अंदर उस इंग्रेडिएंट की पर्याप्त मात्रा होगी, ठीक है। तो ये समझ में आ गया आप लोगों को। <clears throat> अच्छा अभी टमाटर नहीं डाल रहे हो, हाँ टमाटर का तो बड़ा दुख है यार। <clears throat> एक सॉस ले लो, टोमेटो केचप ले लो और उसको आंख बंद करके ऐसे चार जगह डाल लो, ठीक है, एकदम फीलिंग आ जाएगी तुमको टमाटर वाली, और एकदम आंख बंद करके ऐसे खा लिया करो, फीलिंग ले लिया करो पूरी की पूरी टमाटर की अभी, ठीक है। चलो आगे देखो नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास में, देखो एक बच्चा कह रहा है बार बार 20 ब्रेक पर सर टॉलरेंस प्लस माइनस 80 होता है, <clears throat> एमएम होता है, ये आप, आपने पढ़ा होगा बेटा, वो एक अलग स्टैंडर्ड है, उसको मैं अलग से बता दूंगा, आपको पढ़ना होगा, लेकिन एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन आएगा वो यहीं से बनेगा, ठीक है। <clears throat> तो इसलिए परेशान मत हो, वो 80 और 120 वाला भी मैंने पता है मुझे, लेकिन उसके ऊपर इतना परेशान मत होइए आप, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। देखो मैंने आपको बताऊं, मैंने आपको बताया भी, यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट पढ़ रहे हैं हम लोग टेम्परिंग को। तो देखना एक बार, ये हमने कितने प्रोसेस पढ़ लिया, यहाँ पे ब्लेंडिंग तक पढ़ लिया, लास्ट रह गया टेम्परिंग, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सबसे ज्यादा यही पूछा जाएगा। तो टेम्परिंग के बारे में अब हम लोग सुनेंगे कि टेम्परिंग क्या होती है सर। तो देखो क्या लिखा हुआ है, वेदरिंग और ब्लेंडिंग हो गया, अब पढ़ेंगे टेम्परिंग को। टेम्परिंग सुने क्या चीज है टेम्परिंग, अरे आगे बढ़ जा भाई, हाँ टेम्परिंग क्या चीज है, वेदर्ड सॉइल। अब तुम बोलोगे सर वेदरिंग सॉइल या वेदर्ड सॉइल क्यों लिखा हुआ है भाई इस जगह पे, इसके बाद में तो सर हमने ये भी किया था ब्लेंडिंग भी, लेकिन बेटा ब्लेंडिंग तभी तो करोगे जब उसमें किसी चीज की कमी होगी। अगर किसी चीज की कमी होगी ही नहीं वॉल्केनिक रॉक, तो ड्यू टू लावा होगा ना बेटा।
बात एक ही है, आप उसको मैग्मा ही बोले रखोगे तो कोई कमी नहीं होगी, है ना, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैग्मा के सॉलिडिफिकेशन से आपका अर्थ सरफेस पर क्या बनता है, वॉल्केनिक रॉक बनती है। तो इतना ज्यादा उसके अंदर घुसो मत, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी एक ही चीज के अंदर, ठीक है। बाकी मैंने डिफरेंस आपको बता दिया था। ब्लेंडिंग क्या है बेटा, ब्लेंडिंग जब जरूरत होगी नमक की तभी तो डालोगे, लेकिन वेदरिंग तो हमेशा करना पड़ेगा, इसीलिए ये कंपलसरी नहीं है। तो आगे इसलिए लिखा गया कि वेदर्ड सॉइल जो होती है उसको प्रॉपर मिक्स करने की जो प्रोसेस होती है उसी को हम लोग बोलते हैं टेम्परिंग। ये क्वेश्चन बेटा एग्जाम में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है। आगे बात करेंगे सर, है ना, <clears throat> आज कब तक पढ़ाओगे, तो आज पढ़ाएंगे लगभग साढ़े दस तक पढ़ाएंगे, ठीक है, साढ़े दस तक काफी कुछ चीजें कवर कर लेंगे ना, ताकि आपको अच्छा लगेगा। चलो आगे बढ़े। लिखा हुआ सर टेम्परिंग में हम लोग पगमील्स का इस्तेमाल करते हैं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट लिखा हुआ है पंद्रह हजार से बीस हजार ईंटों को हम लोग एक साथ पगमील के अंदर तैयार कर सकते हैं, ये भी क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। तीसरा, पगमील के अंदर brick अर्थ में 25 से 30% पानी की आवश्यकता होती है जब हम लोग उसको पगमील में डाल रहे होते हैं, तो ये भी एकदम एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का। बात समझ में आ गई। अब टेम्परिंग की बात समझते हैं। यदि हम इसको मैनुअल मेथड से कर रहे हैं, जैसे आटे को गूंथते हैं ना हम लोग, उसमें आटे में पानी डाला, नमक डाला, फिर उसको गूंथ रहे हैं हम लोग, तो उसको हम लोग अगर मैनुअल प्रोसेस से कर रहे हैं तो उससे हम लोग बोलेंगे नीडिंग मेथड। और यदि हम उसको मैकेनिकल प्रोसेस से कर रहे हैं तो उसको हम लोग बोलेंगे पगिंग। और पगिंग किससे की जाती है? पगिंग की जाती है बेटा पगमील से, पगमील से आपकी पगिंग की जाती है। बात क्लियर समझ में आई? बहुत अच्छे से समझ में आ गई, ठीक है। पगमील क्या है बेटा उसके बारे में जानने के लिए आप लोगों को एक डायग्राम भी समझना होगा। अब समझते हैं एक बार मैकेनिकल मेथड, मेथड। देखो जैसे अब ये पगमील ये तो समझ गए, नीडिंग क्या चीज है, हाथ से गूंदना ही आपका नीडिंग है, लेकिन इसके बारे में आप आगे क्या बताना है, लेकिन ये जो मैकेनिकल मेथड है इसको थोड़ा समझते हैं। अब देखो मैकेनिकल मेथड में आपके पास क्या लिखा हुआ है कि प्रोडक्शन कैपेसिटी जो होती है, और मैकेनिकल मेथड को पगिंग मेथड बोलते हैं, और ये पगमील से किया जाता है। थोड़ा समझो, आगे डायग्राम भी दिखा रखा है, धैर्य बनाए रखोगे तो सब कुछ आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा मैंने, सर प्रोडक्शन कैपेसिटी जो होती है पग मील की जो प्रोडक्शन कैपेसिटी होती है वो आप लोगों की मैनुअल मेथड से ज्यादा होती है। मतलब कि जो इसका प्रोडक्शन करने का, जो उत्पादन करने की जो क्षमता है वो मैनुअल मेथड से काफी ज्यादा है। मतलब ये काफी ज्यादा मिट्टी को सही टाइम पर कम समय में, यानी कि कम समय में और ज्यादा बढ़िया क्वालिटी की मिट्टी को तैयार कर सकता है ईंट बनाने के लिए कंपेयर टू मैनुअल मेथड या नीडिंग। ठीक है, if tempering is properly done, यदि टेम्परिंग अच्छे तरीके से की जा रही है, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। यदि मान लो टेम्परिंग बढ़िया से की, ठीक है, टेम्परिंग आपने बढ़िया से की है और जो मिट्टी आपने बनाई है टेम्परिंग के बाद brick बनाने के लिए, तो यदि टेम्परिंग बढ़िया तरीके से हुई तो उस मिट्टी को आप लोग 3 mm के थ्रेड्स में रोल्ड आउट कर सकते हो, तोड़ सकते हो। क्लियर है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ेंगे सर, आगे बढ़ेंगे बेटा, आपको करा दूंगा। लाइम का रिमेनिंग पार्ट भी नहीं करवाया आपने सर जी। भी का क्या मतलब होता है बेटा? बाकी तो करवाया है, आज जो स्टोन वाला पार्ट रह गया था वो तो मैंने करवाया था। और मैंने मैंने एक चीज बताओ, जितने भी बच्चे हैं क्लास के अंदर, आप एक बात बताइए, मैंने आपको तीन पीडीएफ अभी तक प्रोवाइड कराए हैं, लेकिन तीनों के अंदर कंप्लीट नोट्स प्रोवाइड कराए हैं। आपको कुछ ऐसे नोट्स हैं जो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, crash course का मतलब बेटा फुल कोर्स नहीं है, तो मैंने वो पढ़ाया, लेकिन एग्जाम के जब क्लास के बाद में मैंने आपको जो नोट्स दिया वो आप लोगों को मैंने पूरा प्रोवाइड कराया है, हर चीज का, इवन लाइम का भी प्रोवाइड करा चुका हूं। कल मैंने मैसनरी के अंदर भी सारी चीजें प्रोवाइड करा दिया। तो हर चीज जब मैंने प्रोवाइड करा दी है तो थोड़ा बहुत आप भी मेहनत कर लीजिए, बाकी जब टाइम बचेगा तो वो मैं भी करवा दूंगा उस चीज को, क्यों इतना परेशान होते हो। ओके ओके चलिए, ओके आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। नेक्स्ट लिखा हुआ है आपके पास में कि भाई पहली बात तो इसकी कैपेसिटी मैनुअल मेथड से ज्यादा होती है, और दूसरा, और भाई पढ़ते रहना क्लास में लास्ट तक, नहीं तो मैं भी छोड़ दूंगा, मेरे पास भी मैं कह दूंगा कि हो गया बस आज के लिए, कल पढ़ेंगे इसको। तो इसलिए ईमानदारी से पढ़ते हुए जाओ, थोड़ा बड़ा चैप्टर है लेकिन इंटरेस्टिंग है, एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं भाई, ठीक है। चलो क्या लिख रहा है इस जगह पे, और जो रह जाएगा उसको कल की क्लास में कनेक्ट कर लूंगा, टेंशन मत लो बिल्कुल भी। क्या लिख रहा है, यदि टेम्परिंग प्रॉपरली डन की जाती है तो brick को हम लोग, brick के जो brick अर्थ को या उस मिट्टी को हम लोग तीन एम एम के पतले पतले थ्रेड्स में तोड़ सकते हैं, यदि अच्छी क्वालिटी की मिट्टी है तो, ठीक है। आगे लिखा हुआ है for production of the brick, brick के प्रोडक्शन को यदि लार्ज स्केल पर किया जा रहा है तो ये बेस्ट मेथड है। कौन सा? पगिंग आपका बेस्ट मेथड है, यदि या फिर पगमिल आपसे करना आपका बेस्ट मेथड है यदि आप लोग लार्ज स्केल पर कर रहे हैं इसको। बेटा इसका मतलब यह है कि पगमिल जो होती है उनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी मैनुअल मेथड से ज्यादा होती है। मैनुअल मेथड मतलब हाथ से एक तो तुम आटे को तैयार कर रहे हो, जैसे तुमने देखा होगा गुरुद्वारे के अंदर मशीनें होती हैं जिनसे आटा तैयार किया जाता है, और एक तुम एक साइड में तुम दस आदमी लगे हो तो दस आदमी जितना आटा गूंद पाओगे उससे बढ़िया आटा और उससे अच्छी क्वांटिटी का, उससे कम समय में आटा वो मशीन आपको तैयार कर देगी। तो वही यहां पे बताया गया, ठीक है। लास्ट में लिखा होता है process use in the method is called the pugging. जो प्रोसेस इस टेम्परिंग में यूज की जाती है पगमील से, उसको हम लोग पगिंग कहते हैं, वो तो आपको कई बार बता दिया। अब इस डायग्राम से थोड़ा जल्दी से समझ लेना, कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल सा एक डायग्राम है, ठीक है। अरे यार चाय तो रह गई, ओहो ओके सर, कितना ख्याल रखता है यार ये हमारा एक एक क्रिएशन, लव you भाई। चलो नहीं तो चाय ठंडी हो जाती, ठंडी हो गई है, अब इसको गर्म और कर दो यार तुम, है ना, एकदम कमेंट में आग लग जानी चाहिए, आग लगा दो एक बार, अभी मैं गर्म कर लूंगा इसको, तो अब तो पीने का भी मन नहीं कर रहा है। चलो देखो एक बार, यहां से क्या करते हैं बेटा, यहां से हम लोग डालते हैं, यहां से हम लोग डालते हैं मिट्टी को और पानी को। यहां से मिट्टी और पानी डाला जाता है, यहां से प्रेशर मेंटेन किया जाता है और यहां से इसको निकाल लिया जाता है। जैसे आप लोग यहां से इसको सामने से देख रहे हो, यहां से देखो मिट्टी और पानी डाली जा रही है और यहां से आपकी एकदम प्रॉपर, ऐसा नहीं है ईंटें नहीं आ रही है ये, यहां से आपकी प्रॉपर जो ये है मिट्टी है वो यहां से बन के निकल करके बाहर आ रही है। ओके, तो बात समझ में आ गई तुमको कि पगमिल कैसे काम करता है? जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में, पगमिल आया भाई लोगों को समझ में? पगमिल आया आप लोगों को समझ में कि पगमिल क्या चीज है? बेटा इससे बेहतर आप लोगों को कुछ मिलेगा नहीं, और एग्जाम में पढ़ के आना, एग्जाम में देख के आना, क्वेश्चन सीधे सीधे मिलेंगे यहां से।
ओके, बहुत बढ़िया, चलो बढ़े आगे, नेक्स्ट पॉइंट देखें। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं बेटा। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास क्या होगा, that is manufacturing of the brick. Brick की मैन्युफैक्चरिंग हम लोग कर रहे हैं। दूसरा जो आपके पास में प्रोसेस है वो आपके पास में है मोल्डिंग। पहला प्रोसेस क्या था, प्रिपरेशन ऑफ क्ले। समझना इस बात को, पहला पॉइंट क्या था आपके पास में, दैट वाज प्रिपरेशन। मतलब टोटल आपके पास चार प्रोसेस है। पहला हमने कंप्लीट कर लिया प्रिपरेशन ऑफ क्ले, जिसके अंदर क्या था, what is the preparation of clay, तो अनसॉइलिंग, डिगिंग मतलब कि 200 एमएम की लेयर हटाना, डिगिंग मतलब गड्ढा खोद देना, कितने का 600 से 1200 एमएम के ढेर के रूप में इकट्ठा करना, फिर उस मिट्टी को क्लीन करना, फिर उसको सुखाना, फिर उसमें जरूरत पड़ी तो एक्स्ट्रा नमक के हिसाब से मिला देना सामान, उसके बाद टेम्परिंग करना, उसको प्रॉपर मिट्टी उसे तैयार करना। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। एक बच्चा कह रहा है सर आप बहुत क्यूट हो। हाँ, आई एम बॉर्न क्यूट, बचपन से मैं क्यूट ही पैदा हुआ हूं। चलो आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है आपके पास में, ब्लेंडिंग हो गया क्लियर। उसके बाद में ब्लेंडिंग में टेम्परिंग क्या है, टेम्परिंग किससे की जाती है, कैसे की जाती है, सब बता दिया। अब मोल्डिंग के बारे में सुनेंगे जरा सा। मोल्डिंग देखो बच्चे क्या होती है, क्या लिखा हुआ है, the process which give the desired shape and size to the brick. Moulding का मतलब होता है सांचे में ढाल देना, मतलब कि जब हम लोग brick को प्रॉपर शेप और साइज में कन्वर्ट कर रहे हैं तो उससे हम लोग मोल्डिंग कहते हैं। अब ये जो मोल्डिंग है आप लोगों का, ठीक है, जब आप लोगों का जो मोल्डिंग है वो प्रॉपर शेप और साइज में कन्वर्ट करने को बोल रहे हैं, तो mould are generally of three types. Mould जो है वो जनरली तीन प्रकार के होते हैं। पहला स्टील मोल्ड, वुड मोल्ड और wooden moulding lined with the metal sheet. मतलब कि पहला तो स्टील का मोल्ड, दूसरा लकड़ी का मोल्ड, तीसरा लकड़ी का मोल्ड बाहर से लकड़ी का है और अंदर जो उसकी लाइनिंग है वो आप लोगों की किससे बनाई गई है, वो आप लोगों की स्टील की पतली चादर से बनाई गई है। तो ये आप लोगों को याद रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, शार्दुल ठाकुर की तरह लगते हैं, ये कौन है भाई, शार्दुल ठाकुर कौन है मैं जानता नहीं, क्रिकेटर है क्या कोई, तो मैं जानता नहीं हूं क्रिकेटर को, तो चलो खैर बात बाद में बात करेंगे। तो वुडन मोल्डिंग जो है वो मेटल शीट के साथ अंदर से और बाहर से आप लोगों को किससे बनाई जाती है, लकड़ी से। मैं थोड़ा क्रिकेट का कम फैन हूं तो क्रिकेट में पसंद नहीं करता हूं, तो इसलिए डिसलाइक मत कर देना मुझे, ठीक है। चलो आगे बढ़े बेटा, नेक्स्ट पॉइंट। अब देखो स्टील मोल्ड क्या है। स्टील मोल्ड जो होता है ना बेटा, ये सबसे बेस्ट मोल्ड होता है। क्या होता है, स्टील का मोल्ड सबसे बेस्ट मोल्ड होता है। The mould, this is the best moulding process, क्योंकि brick जो होती है इससे सबसे बढ़िया स्मूथ सरफेस की और बढ़िया शार्प कॉर्नर वाली प्राप्त होती है। मतलब इससे बढ़िया शेप और साइज की आपको जो brick है वो प्राप्त होती है, इसलिए हम इसको स्टील मोल्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा है वुडन मोल्ड। लकड़ी के मोल्ड के बारे में बात करेंगे तो लकड़ी का जो मोल्ड है आपके पास, ये थोड़ा सा स्टील मोल्ड के कंपैरिजन में लेस ड्यूरेबल होता है और प्रोडक्शन जो होती है वो भी स्टील मोल्ड के कंपैरिजन में थोड़ी कम अच्छी होती है, ठीक है। बात समझ में आ गई, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, दैट इज द, अब यहां से क्वेश्चन बनेंगे एग्जाम में, जबरदस्त क्वेश्चन बनेंगे, एक एक करके क्वेश्चन देखना, आंसर बताना समझ में आया कि नहीं आया। पहला क्वेश्चन, मोल्ड का जो साइज होता है सर वो ईंट के साइज से 10 से 12% ज्यादा होता है। क्या बोला मैंने? ईंट का, है ना सर, आपने BMC से शादी कर, अरे भाई तुम तो जोश में आ रहे हो, फ्लो में आ रहे हो। ओके चलिए, कहां से मिलेगी थोड़ा गाइड करें। मेरे पास देखो बेटा, यहां से मिलेगी, यहां पे भी मिल जाएगी आपको बच्चे। आ, कोई भी एक बच्चा जो है जिसको ये चाहिए, कैसे गिर गया ये, अगर किसी भी बच्चे को नोट्स चाहिए तो एक तो वो जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन पे जाके आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हो, ये सबसे बेस्ट तरीका है। बाकी आप लोग यहाँ पे आप हमसे बात करेंगे तो हम आपको बता देंगे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं सर। The mould size अब 10 से 12 एमएम का मोल्ड का जो साइज होता है वो ईंट के साइज के 10 से 12 एमएम ज्यादा होता है। दूसरा, मोल्ड का जो साइज होता है 10 से 12 एमएम ज्यादा होता है, इसका मतलब 210 बाई 100 बाई 100 का साइज होता है। मोल्ड का साइज बता दिया, 10% बढ़ा दिया इसको, 10 से 12%, ठीक है। चलिए ओके, ना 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 भाई धोनी नहीं, मैं धोनी को पसंद करता हूं, मैं सचिन तेंदुलकर को और विराट कोहली को भी पसंद करता हूं, ऐसी बात नहीं है, मैं कुछ गलत नहीं बोलना चाहता उसके लिए, सभी को पसंद करता हूं, मैं सारे क्रिकेटर्स को पसंद करता हूं, लेकिन मैं क्रिकेट कम देख पाता हूं, मुझे इतना समय नहीं मिलता, मेरा मतलब ये नहीं था कहने का, ठीक है, वरना विद्रोह हो जाए। अरे नहीं भाई विद्रोह मत करो, चलो ओके चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करें। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपके पास है ना, mould size is 10 to 12% more than the size of the brick. Brick के साइज के 10 से 12% ज्यादा आपके पास। एक चाय ला दोगे क्या? ठंडी हो गई, मैं भूल गया चाय पीना, पी तो ली मैंने, पर एक ला दो, ये लीजिए सर, ठीक है। तो आगे देखेंगे क्या लिखा हुआ है, मोल्ड का जो साइज होता है 10 से 12% ज्यादा होता है, मोल्ड का साइज बता दिया। Top surface of brick is made from the stock board. Exam में कोई पूछेगा कि भाई जो आपके पास में brick के ऊपर, brick के ऊपर जो आपके पास में गड्ढा होता है वो किससे बनाया जाता है, तो आप बता सकते हो कि सर वहां पे आपके पास में स्टॉक बोर्ड से बना सकते हो, ठीक है, ओके ओके, क्या बना सकते हैं बेटा, उसे हम लोग स्टॉक बोर्ड से बनाते हैं। किसको, brick के ऊपर जो गड्ढा होता है। बेटा एक एक लाइन में एक क्वेश्चन है, BMC का जितने नोट्स मैं आपको दूंगा ना, हर एक लाइन में एक क्वेश्चन है 100% इसके साथ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, हाँ थोड़ा गला दर्द कर रहा है, मौसम थोड़ा ठंडा है तो चाय पीने से थोड़ा काम चल सकता है। चलिए okay okay, you are looking handsome sir. अरे बस तुम तो मेरी जान ही ले लोगे, नजर लगाओगे आज मम्मी को बोलूंगा मेरी नजर उतरवा दें, बच्चे नजर लगा देंगे मुझे। चलो आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है, due to the frog bonding and the strength of the brick increase due to the shear. अब ध्यान से सुनो, अब थोड़ा पढ़ाई पे फोकस करते हैं, ज्यादा टाइम हमारे पास बचा नहीं है, 20-25 मिनट और पढ़ेंगे फिर छोड़ देंगे। क्या लिखा हुआ है, मोल्ड का जो साइज है सर वो 10 से 12% ज्यादा होता है साइज ऑफ the brick से। मोल्ड का साइज 210 इंटू सौ इंटू सौ। उसके बाद लिखा है top surface of the brick जो होता है वो स्टॉक से बनाया जाता है। फ्रॉक के कारण से जो brick है, क्या लिखा है, स्ट्रेंथ ऑफ द brick बढ़ जाती है, brick की स्ट्रेंथ है वो स्ट्रांग हो जाती है due to the shear की between the mortar and brick. मतलब कि देखो जैसे एक दीवार में हम लोग ईंट को चिन रहे थे, ये एक brick है, बीच में फ्रॉग है, यहाँ पे मसाला डाला, मोटार, फिर ऊपर एक ईंट रखी। तो ये जो गड्ढा हुआ है इसमें एक्स्ट्रा मोटार जाने की वजह से इसकी जो स्ट्रेंथ है मैसनरी की वो ज्यादा हो जाती है। तो शियर की का काम करता है ये, ठीक है ना, स्ट्रेंथ बढ़ाने का काम करता है। ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे। लिखा हुआ है due to the frog, sorry ये हो गया। नेक्स्ट लिखा है frog also represent the name of the manufacturer. जो फ्रॉग है आपका वो मैन्युफैक्चरर के नाम को भी दर्शाता है, नाम को भी रिप्रेजेंट करता है। लास्ट में लिखा हुआ है frog reduce the weight of the brick, और फ्रॉग साथ में रिड्यूस करता है brick के वेट को, brick के वजन को। अब ऑब्वियसली बात है उसमें से कुछ मटेरियल बाहर निकाल दोगे तो वहां पे उसका वजन भी कम हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अब देखो एंड पैलेट बोर्ड से भी बनाया जाता नहीं बेटा, पैलेट बोर्ड अलग चीज होती है। पैलेट बोर्ड देखो, आ जाओ पैलेट बोर्ड के बारे में आ गया, कहते ही पैलेट बोर्ड तुम्हारी आंखों के सामने देखो बेटा, ठीक है। देखो एक बार क्या हो गया, नहीं बेटा अभी दस दस बजे नहीं, थोड़ा आगे का टाइम भी है, थोड़ा और टाइम लेंगे। तो क्या लिखा, स्ट्राइक क्या होता है, देखो स्ट्राइक क्या है। कई बार तुमने देखा होगा, ध्यान से सुनते हो जाओ, टाइम वाइम के बारे में अभी भी चिंता करोगे, दो महीने बाद एग्जाम में सर फोड़ लोगे, बाद में तुम बोलोगे यार ये तो हमसे क्या हो गया, है ना। तो थोड़ी सी ईमानदारी से पढ़ो, थोड़ा मेहनत कर लो। एक तो मैं कहता हूं हमेशा कि पहले दिन हजार बच्चे, आज अगर 500 बच्चे हैं, मैं कहता हूं नौवें दिन ये बच्चे 200 रह जाएंगे, इसका मतलब 200 बच्चों का ही सिलेक्शन होना है। एक मैं गारंटी लिख के दे रहा हूं इस बात को, <clears throat> क्योंकि लाख लाखों बच्चे फॉर्म भर रहे हैं, बच्चे टोटल सीट कितनी है, हजार सीट है टोटल, कितना भागोगे उनके पीछे। तो मुझे पता है वो जो बेवकूफी कर रहे हैं, लेकिन आप लोग ये भी तो सोचो कि कौन से हजार होंगे, उसके लिए हर किसी को लड़ना चाहिए। लेकिन बेवकूफों की तरह एक दिन पहले दिन हजार आएंगे, उसके बाद 800, 700, 400, 200 और 50 रह जाएंगे। वो 50 जीतेंगे जो लास्ट तक लड़ेंगे। मैंने क्या बोला था, एक लाइन बोली थी कल लास्ट में भी आपको ध्यान होगा कि बीच में रुकना मना है, लास्ट में जाके सांस लेना। लास्ट में जाके जो सांस लेगा ना बेटा वही जीतेगा, वो फोड़ के आएगा एग्जाम को और रैंक निकालेगा। सीपीडब्ल्यूडी भी लेगा, एमईएस भी लेगा, पीडब्ल्यूडी लेगा, सारे डिपार्टमेंट वो लेगा अच्छे अच्छे। और आप लोग वहां पे ना फिर देखते रहना उनके रिजल्ट को, फिर देखते रहना interview with CPWD selected student देखेंगे, फिर देखेंगे strategy of the CPWD student, कैसे उसने पांच महीने में एग्जाम को क्रैक किया, यही देखते रह जाओगे, ठीक है, यही देखते रह जाओगे बाद में फिर बेटा फिर तुम। तो इसीलिए कह रहा हूं कि ईमानदारी से क्लास के अंदर रेगुलर ज्वाइन करोगे बेटा, रेगुलर हम भी तो आ रहे हैं, रेगुलर आप रहोगे तो आपको ईमानदारी से क्लास में बहुत मजा आएगा, ठीक है। क्लास को करो अच्छे से। चलो देखो बेटा, तो मैंने क्या बोला, जब हम लोग brick को बना रहे होते हैं ना, तो देखा होगा सांचे के अंदर हमने क्या किया, मिट्टी को डाल दिया। तुमने देखा होगा घरों में गुजिया बनती है, होली पे बनती है ना तुम्हारे सबके घर पे, किस किस के घर पे बनती है बताओ कमेंट बॉक्स में। गुजिया बनती है तो एक डिबिया सी होती है, छोटी सी डिब्बी होती है, एक सांचा होता है वो भी, उसमें हम लोग क्या करते हैं, एक रोटी सी पूरी टाइप एक बेलते हैं, उसको फिर उसमें रखते हैं, फिर उसको उसमें मसाला भी डालते हैं ना, आ, क्या क्या डालते हैं मुझे पता नहीं, मावा वगैरह, उसको फिर बंद करते हैं। फिर एक्स्ट्रा जो होता है ना आटा, उसको हटाते हैं, एक्स्ट्रा आटे को। ऐसे घरों में गुजिया बनती हैं। ये दे दो सर मुझे, ना, एक्स्ट्रा ऐसे, ऐसे घरों में गुजिया बनती है, सेम ऐसी ईंट बनती है। ईंट कैसे बनेगी सर? सांचा है। अब सांचे के अंदर क्या किया, सांचे के अंदर हमने डाल दिया मिट्टी को और उसके ऊपर हमने पैलेट बोर्ड से क्या, सॉरी जो स्टॉक बोर्ड था उससे हमने किसको बनाएंगे, फ्रॉक को तो बाद में बनाएंगे, पहले उसके ऊपर से एक्स्ट्रा मिट्टी को हटाएंगे। तो एक्स्ट्रा मिट्टी को हटाने के लिए हम लोग स्ट्राइक का इस्तेमाल करते हैं। तो क्या लिखा है बेटा इस जगह पे, यहां पे लिखा हुआ है it is use for removal of the excess clay from the mould. Mould से, सांचे में से जो एक्स्ट्रा क्ले है उसको रिमूव करने की जो प्रोसेस होती है या रिमूव करने वाला जो टूल होता है उसे स्ट्राइक कहते हैं। तो स्ट्राइक जो होता है वो दो तरीके का होता है, एक होता है वुडन स्ट्राइक और एक होता है वायर स्ट्राइक। आजकल सबसे ज्यादा कौन सा स्ट्राइक यूज किया जाता है? Wire strike. एक वायर होता है, तुमने देखा होगा कई बार, तुम यूट्यूब पे इंटरनेट पे सर्च कर लेना, तुम्हें दुनिया भर के वीडियो मिल जाएंगे। तो वहां से क्या होगा, आपके पास स्ट्राइक जैसी तुम हटाओगे तुरंत आपके पास में वो एक्स्ट्रा मिट्टी हट जाएगी। वायर से हटाते हैं हम लोग ज्यादातर, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। आगे पढ़ेंगे, यहां पे लिखा हुआ है देखो, स्ट्राइक जो होता है वो ज्यादा यूजफुल होता है, ज्यादा अच्छा होता है, इसके रिजल्ट ज्यादा अच्छे होते हैं, ठीक है। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आगे आपके पास में पैलेट बोर्ड। अब देखो क्या होता है, आपने क्या किया सर, brick को तैयार किया, आपने मिट्टी को तैयार किया। अब मिट्टी को तैयार करने के बाद में और मोल्ड करने के बाद में आप क्या करोगे, उस ईंट को उस सांचे में से बाहर निकालोगे ताकि आप दूसरी ईंट को तैयार करो उस सांचे में। तो जब ईंटों को आप तैयार कर लेते हो सांचे के अंदर, तो उन ईंटों को एक जगह से उठा करके दूसरी जगह ले जाने में, जैसे तुम घर पे तुम्हारे मेहमान आए और मेहमान आए तो आपने क्या किया, उनके लिए चाय बनाई। जैसे चाय, अरे चाय से याद आया, चाय भी है हमारे पास में। तो जैसे ही तुमने चाय बनाई तो चाय को तुम क्या करोगे, एक ट्रे लोगे, उसके अंदर जैसे पांच मेहमान आए, बुआ जी आई हैं, बुआ फूफा जी आए हैं, उनके बच्चे आए हैं, दो बच्चे आए हैं, तो दोनों के लिए, और एक आपके पिताजी के लिए जो उनके साथ में बातचीत कर रहे हैं, पांच चाय रखी और एक ट्रे के अंदर लेके लेकर के जा रहे हो। This is known as the stock board. क्या बोलते हैं इसको, sorry, this is known as the pallet board. इसे हम लोग पैलेट बोर्ड बोलते हैं। तो पैलेट बोर्ड क्या होगा, जो प्रिपेयर की गई मोल्डेड जो आपके पास brick है, उन मोल्डेड brick को एक जगह से उठा करके दूसरी जगह ले जाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं। तो क्या लिखा हुआ है, it is used to for making out the sorry it is used for taking out the molded brick from one place to another place. एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करेंगे, पैलेट बोर्ड का इस्तेमाल करेंगे bricks को। नेक्स्ट है डायमेंशन की बात करूंगा, 30 टू 12 सेंटीमीटर का डायमेंशन और इसकी जो थिकनेस है वो 1 से 2 सेंटीमीटर। देख सकते हैं आप लोग, पैलेट बोर्ड का जो आपके पास डायमेंशन है 30 टू 12 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर बाई 12 सेंटीमीटर, उसकी जो थिकनेस है वो 1 से 2 होती है, ठीक है। आ गया मजा, आ गया मजा। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, और जब सभी ने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं बेटे, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट। सर चाय पी लीजिए, नहीं तो ये भी ठंडी हो जाएगी, ये ठंडी नहीं होने देंगे, हमारे अंदर अभी आग बहुत लगी हुई है। चलो आगे बेटा, <clears throat> एक जब हम स्कूल में पढ़ा करते थे तो हमने ना एक इंग्लिश पढ़ाया करते थे, अगर वो गुरुजी हमारे इस वीडियो को कभी देखेंगे तो <clears throat> जरूर हमें याद कर लेंगे, और उनका नाम था चंद्रभान शर्मा।
तो जब वो हमें पढ़ाया करते थे तो वो बोलते थे कि, और हम इस जमीन में बैठ के इंग्लिश पढ़ा करते थे, हमारी टेंथ क्लास की बात याद है। तो टेंथ क्लास में हम पढ़ते थे, हमारे बहुत अच्छे मार्क्स रहे, नाइन्टी मार्क्स रहे, नाइन्टी परसेंट के समथिंग और ऊपर रहे उससे। तो वहां पे हम जो हमें बोला करते थे कि आग किसके अंदर लगी होती है, मतलब पढ़ता कौन है, पढ़ता वो है जिसके अंदर आग लगी रहती है, वो कभी नहीं पढ़ेगा जिसके अंदर जो ठंडा बैठा है अंदर से। तो आग होनी चाहिए, जब आग लगी होती है ना अंदर से तो अपने आप एनर्जी आती है पढ़ने की। तो वो जब ये बात बोलते थे ना तो बड़ी अच्छी लगती थी सुनने में, और जब अच्छी लगती थी तो समझ में कम आती थी, लेकिन समझ में तब आने लगी जब एग्जाम पास आने लगा। जब एग्जाम पास आता है ना तो ऐसा लगता है मतलब फोड़ फाड़ देंगे। हमारे बहुत अच्छे मार्क्स थे इंग्लिश में, क्या ओवरऑल पूरे <clears throat> जो टेंथ क्लास में ट्वेल्थ क्लास में बहुत अच्छे मार्क्स रहे। रीजन यही रहा कि वो बहुत ज्यादा हमें क्या करते थे, मोटिवेट करते थे। तो जब टीचर मोटिवेटेड रहेगा ना तो बच्चा तो अपने आप मोटिवेटेड रहेगा। मैं मेरी एनर्जी पहले से लेकर के दस घंटे ही पढ़ाऊंगा तो ऐसी रहेगी, तो आपकी भी एनर्जी भी ऐसी ही रहनी चाहिए। पहले सेकंड पे जब क्लास ज्वाइन करी वो जो एनर्जी से ज्वाइन करी, लास्ट वाले सेकंड पे भी उस एनर्जी से रहोगे तो मैं गारंटी दे रहा हूं आप लोग इस एग्जाम में नहीं तो दूसरे में, दूसरे में तो तीसरे में, लेकिन सफल जरूर होगे, इस बात की फुल गारंटी है। तो इस बात को अपने दिमाग के अंदर बिठा लो कि एक दिन में सफलता नहीं मिलती, लेकिन एक दिन जरूर मिल जाती है। लेकिन उसके लिए मैं क्या कहता हूं हमेशा कि जीवन में कभी गिरो, जीवन में कभी भी किसी भी जगह लगे कि मैं गिर रहा हूं तो उठिए और चलते जाइए, चलते जाइए और चलते जाइए, रुकिए मत कभी भी, तो आप लोगों को सक्सेस जरूर मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। ओके चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है सर आपके पास? मोल्ड जो होता है वो कितने तरीके का है? पहला स्टील मोल्ड और दूसरा वुडन मोल्ड। तो बता दिया स्टील मोल्ड, देखो एक और नई चीज आ गई कि सर स्टील मोल्ड जो होता है वो छह एम एम की मोटी प्लेट का बना हुआ होता है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है आपका। दूसरा, लकड़ी का जो आपके पास मोल्ड होता है वो किसका बना होता है? तो बेटा आपका शीशम का बना होता है। ये एक नया पॉइंट आ गया, जब भी कभी दोबारा रिपीट करूंगा तो नए पॉइंट के साथ रिपीट करूंगा। समझ में आ रही बात? चलिए सर आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपके पास में? On the basis of the moulding condition basis, मतलब मोल्डिंग कंडीशन के आधार पर कितने तरीके के मोल्ड होते हैं? दो तरीके के। पहला ग्राउंड मोल्डिंग, दूसरा टेबल मोल्डिंग। ग्राउंड मोल्डिंग मतलब कि जमीन पर रख करके तुम मोल्डिंग करो, और जमीन तो भाई टेढ़ी मेढ़ी होगी ही, जमीन टेढ़ी मेढ़ी है इसका मतलब वहां पे मोल्डिंग सही से नहीं होगी। तो मैंने क्या लिखा, साइज में वेरी, साइज में वेरी मतलब brick का जो साइज है वो अलग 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 हो सकता है, ठीक है। तो आरसीसी में ही पढ़ाऊंगा बेटा, लेकिन सोम नहीं पढ़ाऊंगा। ओके चलिए, ओके क्लियर है। ओके यहां पे नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। क्या लिखा है, साइज में वेरी task work. Task work का मतलब है एक आदमी एक दिन में कितना काम करता है। तो यहां पे जब एक आदमी बैठ के ईंटों को बनाता है तो वो साढ़े सात सौ ईंटों को पर हेड लिखना, पर हेड पर डे, एक दिन में एक आदमी साढ़े सात सौ ईंटों को मोल्ड कर देता है, सांचे में ढाल देता है। लेकिन यहां पर यह लिखा हुआ है आपके पास में, यहां पर यह लिखा हुआ है कि quality of the brick is better टेबल मोल्ड के अंदर क्या होता है, टेबल के अंदर भाई एकदम आपको स्मूथ सरफेस मिलेगा। तो इसमें लिखा हुआ है कि टेबल का जो आपके पास में क्वालिटी होती है, टेबल के ऊपर जो मोल्डेड brick होती है उनकी क्वालिटी वो बेटर होती है, शेप और साइज एकदम फिक्स होता है। और यहाँ पे जो आपके पास में टास्क वर्क होता है वो कितना होता है बेटा, आपका 1500 ईंटों तक होता है आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। लिखा हुआ है पावर के आधार पर यदि मोल्डिंग की बात करें तो एक होती है हैंड मोल्डिंग, एक होती है मशीन मोल्डिंग। हाथ से मोल्ड करने वाला, हाथ से दबा रहे हो, प्रेस कर रहे हो, और एक होती है मशीन से प्रेस करके उसको मोल्ड कर रहे हो। तो मशीन से जो मोल्ड करोगे वो ज्यादा बढ़िया कॉस्टली होगी, लेकिन बेटर मेथड होता है। हर एक तरीके की चीजें आपको बता रहा हूं, ठीक है, ठीक है। चलिए ओके, नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास में लिखा हुआ on the basis of material use for splitting brick from the mould. मतलब कि लिखा हुआ है कि आधार पर, किसके आधार पर, जो हम लोग brick के मोल्ड के अंदर कई बार हमने क्या करते हैं, लुब्रिकेशन क्रिएट करते हैं। लुब्रिकेशन समझते हो, लुब्रिकेशन का मतलब उसके अंदर चिकनाहट पैदा करते हो ताकि वो चिपके नहीं ईंटें जो है दीवार उस जो मोल्ड है उसकी दीवारों पर। तो यहाँ पे लिखा हुआ है एक होता है सैंड मोल्डिंग और एक होता है बेटा स्लोप मोल्डिंग या वाटर मोल्डिंग। सैंड मोल्डिंग में क्या करते हैं, उस मोल्ड के अंदर अंदर चारों तरफ हम लोग क्या करते हैं, सैंड यानी कि जो रेत होती है उसको बिखेर देते हैं। हाँ, चाय याद आ गई मुझे। क्या करते हैं, उसको हम लोग बिखेर देते हैं मोल्ड को। उसके बाद में नेक्स्ट यहां पे लिखा हुआ है स्लोप मोल्डिंग या वाटर मोल्डिंग में क्या करते हैं, हम लोग उस मोल्ड के चारों दीवारों पर क्या करते हैं, पानी डाल देते हैं, पानी बिखेर देते हैं। ओके, समझ में आ गया। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपके पास में ड्राइंग। अब एक बात दिमाग में फिट करो कि सर मोल्डिंग हो गई और मिट्टी तैयार होगी और मोल्डिंग होगी। अब पॉइंट आया सर हमारे पास में किसका, brick को मैन्युफैक्चर करने का। किसका, brick को मैन्युफैक्चर करने का। देखते हैं। अब देखो brick को मैन्युफैक्चर करने का आया तो यहां पे लिखा हुआ है तीसरा point, that is the drying. अब ड्राइंग में क्या होगा, देखो अगर तुम ईंट को बिना सुखाए ही पकाने के लिए ले गए, मैंने क्या बोला था अभी तुमको थोड़ी देर पहले, तुम एक गीले कपड़े को डायरेक्ट क्या करो, गीला कपड़ा उठाया तुम उसको जला दिया, आग जलती हुई एकदम तेज आग के अंदर डाल दिया, तो क्या गीला कपड़ा जल जाएगा? नहीं जलेगा। लेकिन पता है क्या होगा, जैसे तुम गीले कपड़े को डालोगे उस, उस जलती हुई आग के अंदर, वो तेज आग लगती रहेगी उसके अंदर, ठीक है, लेकिन वो उसको जलाएगी नहीं, पहले उसको सुखाएगी। लेकिन तेज आग के अंदर ज्यादा गीले कपड़े को या किसी एक गीले कपड़े को डाल दोगे ना, तो वो उसको जब सुखाना चालू करेगी और लास्ट जब वो सूखेगा तो वो इतना ज्यादा सूख जाएगा कि जैसे ही वो पूरी तरीके से कंप्लीटली ड्राई होगा, वो तेज धुएं के साथ या तेज आग के साथ बहुत जल्दी से जल के राख हो जाएगा। यही चीज होगा यहां पे। अगर ऐसा हुआ तो तुम्हारी brick टेढ़ी मेढ़ी बुरी तरीके से क्या हो जाएगी, घायल हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी, खराब हो जाएगी। और इसी वजह से हम लोग क्या करते हैं, ड्राइंग करते हैं brick को प्रॉपर। यदि आपको अच्छे तरीके से बढ़िया क्वालिटी की डेंस और ड्यूरेबल brick चाहिए तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, brick को पहले सुखाना पड़ेगा, brick को प्रॉपर तरीके से ड्राई करना पड़ेगा, ठीक है, ओके। अब देखो क्या लिखा हुआ है, if moulding brick are burnt directly without drying, यदि आप लोग किसी एक सांचे में ढाली गई ईंट को बिना सुखाए यदि उसको पका देते हो, पकाने के लिए मतलब जलान जला देते हो, पकाना बोल दो, तो brick जो होगी उसमें एक्सेसिव लॉस ऑफ मॉइस्चर, बहुत ज्यादा लॉस ऑफ मॉइस्चर के कारण से क्या होगा, वो जो ईंट है आपकी वो आपकी वहां पे क्या हो जाएगा, उसमें क्रैक्स आ जाएंगे। एक्सेसिव लॉस ऑफ मॉइस्चर के कारण से एकदम से ज्यादा मॉइस्चर उसमें से गायब हो जाएगा और पूरी तरीके से सूख जाएगा और तुरंत तेज आग के साथ जल जाएगा, इस वजह से खराब हो जाएगी ईंट। आगे लिखा हुआ है ड्राइंग करने के दो method, natural method, artificial method. पहला नेचुरल मेथड का मतलब हुआ कि आप बस ईंटों को आपने देखा होगा सूखे मैदानों में हम लोग बिछा देते हैं, ठीक है, तो सूखे मैदान में बिछा दिया मतलब इस मेथड में bricks को हम लोग ओपन टू एटमॉस्फेयर, खुले वातावरण में हम लोग इसको सुखाते हैं। आगे लिखा है कि bricks obtained from this type of drying process, जो ईंटें इस तरीके के ड्राइंग प्रोसेस से प्राप्त होती हैं उन्हें हम लोग सन ड्राइड bricks कहते हैं। एग्जाम में कोई पूछता भी है ना तो बता सकते हो कि सन ड्राइड bricks क्या होती हैं। जब हम लोग मोल्ड कर लेते हैं ईंटों को और खुले मैदानों में उसको सुखाने के लिए छोड़ देते हैं, that brick are called as the sun dried bricks. आगे लिखा हुआ एग्जाम में कई बार पूछता है कि सन ड्राइड bricks की स्ट्रेंथ क्या होती है, तो आगे देखेंगे लिखी हुई है कि सन ड्राइड bricks की जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है वो 1.5 से 2.5 एमपीए, मतलब ये मत समझना इनकी स्ट्रेंथ कम है, इसने इसकी स्ट्रेंथ है तो इसको स्ट्रेंथ को भी हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे, टेंशन मत लीजिए उसके लिए। आगे देखें, मतलब सन ड्राइड bricks को भी हम लोग यूज कर लेते हैं कंस्ट्रक्शन में। आगे लिखा हुआ है फॉर ड्राइंग bricks, bricks को ड्राई करने के लिए स्टैक्स को इस तरीके से, स्टैक्स का मतलब समझते हो, ईंटें तुमने देखा ईंटें एक दूसरे के ऊपर जमाई जाती हैं, लेकिन ईंटों को, पकी हुई ईंटों को जमाना और कच्ची ईंटों को जमाना अलग अलग है। जब आप कच्ची ईंटों को जमाते हो ना तो एक दूसरे के बीच में गैप रखते हो और इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर जमाते हो कि हवा एक तरफ से आएगी और दूसरी तरफ से घूम के निकल जाएगी, एक तरफ से आएगी दूसरी तरफ से घूम के निकल जाएगी, तो हवा जब उसमें फ्लो होगी तो वो चारों तरफ से आपकी ईंट जो है बढ़िया तरीके से सूखेगी। तो लिखा हुआ है कि brick को, स्टैक्स को इस तरीके से जमाया जाता है, इस तरीके से अरेंज किया जाता है कि एयर का सर्कुलेशन एक दिशा से दूसरी दिशा में बना रहे। आगे लिखा हुआ है इस जगह पे कि ड्यूरेशन जो होती है वो 3 से 10 दिन होती है और इसका जो टेम्परेचर होता है, जब जनरली बाहर का गर्मियों में टेम्परेचर क्या होता है 40 डिग्री, तो 40 डिग्री होगा। आगे देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट आपका आर्टिफिशियल प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। इसमें लिखा हुआ है सर आर्टिफिशियल प्रोसेस में कि जो brick की क्वालिटी होती है, quality of the artificial dried brick वो less than natural dried brick, मतलब नेचुरल ड्राइड brick के कंपैरिजन में जो आर्टिफिशियल ड्राइड brick होती है वो लेस, मतलब क्वालिटी जो होती है वो कम होती है किसके कंपैरिजन में, नेचुरल के कंपैरिजन में। यहां पे आर्टिफिशियल प्रोसेस में हम लोग टनल किल्न का इस्तेमाल करते हैं, क्वेश्चन एग्जाम पूछा जा सकता है। इसका ड्यूरेशन होता है 1 से 3 दिन और इसका टेम्परेचर 120 डिग्री सेल्सियस होता है। इसमें कुछ नहीं है, बहुत आसान है। देखो एक भट्टी है, एक चैम्बर बना रखा है, उस चैम्बर के अंदर क्या कर रखा है, ये दो हिस्सों में उसको बांट रखा है, दिख रहा है, इसको एक डिवाइडेशन कर रखा है। इसमें क्या करते हैं, एक तरफ से ईंटों को डालते हैं, दूसरी तरफ से निकाल लेते हैं, एक तरफ से ईंटों को डालते हैं, दूसरी तरफ से निकाल लेते हैं। तो एक तरफ क्या करेंगे हम लोग, कच्ची ईंटों को, गीली ईंटों को डालेंगे। यहाँ पे हीटिंग जोन बना रखा है, टेम्परेचर से धीरे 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 मूव होती है और ठंडी होती, ठंड सॉरी सूखती चली जाती है, ड्राई होती चली जाती है, मॉइस्चर उड़ता चला जाता है। किसके कारण से, तेज इसमें हॉट गैसेस होती हैं।
उसके बाद में धीरे धीरे जब यहाँ पे आते हैं तो ठंडी होने लगती है, गर्म हुई तो ठंडी भी करना पड़ेगा, ठंडी होकर धीरे धीरे चलने लगती है और इनको यहाँ से कन्वेयर बेल्ट के थ्रू बाहर निकाल लिया जाता है। This is the process, natural artificial process for drying of the bricks. Okay, समझ में आया किसी को? जल्दी से बताएंगे कमेंट बॉक्स में। उसके बाद में है bricks are dried till the moisture content two to three percent. जब इसमें दो से तीन परसेंट मॉइस्चर कंटेंट रह जाता है तब तक हम इसको सुखाते हैं। कब तक सुखाते हैं? जब तक इसमें दो से तीन परसेंट तक मॉइस्चर कंटेंट नहीं रह जाता। जैसे देखो ध्यान रखो, हर चीज में जैसे जब हम लोग टिम्बर पढ़ेंगे तो उसमें दस से बारह परसेंट होता है। बात समझ में आ गया? एक सीमेंट में क्वेश्चन आता है वाटर का कि सीमेंट के अंदर मैंने आपको बताया ना कि चार जलाने पर इसका वेट चार परसेंट से ज्यादा से लेस नहीं होना चाहिए। मतलब अगर सौ ग्राम है तो ज्यादा से ज्यादा छियानवे ग्राम रह जाना चाहिए, लेकिन अगर पचानवे और चौरानवे रह गया ना तो बेकार क्वालिटी का सीमेंट है। ऐसे ही मैंने बताया था कि यदि सीमेंट आपका जो आ, सीमेंट है वो एटमॉस्फेयर से दो परसेंट से ज्यादा हाइग्रोस्कोपिक वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करना चाहिए। यदि पांच परसेंट हाइग्रोस्कोपिक वाटर एब्जॉर्ब कर लिया तो बेकार क्वालिटी का सीमेंट है। सेम यहां पे भी दो से तीन परसेंट पानी तक आपके पास आ, आपको पानी छोड़ना है उसके अंदर, वो एक डिजायरेबल कंडीशन है। ऐसी जब मैं आपको पढ़ाऊंगा टिम्बर के अंदर तो दस से बारह परसेंट होना चाहिए। और लास्ट में लिखा है कि ड्राइंग से पहले brick के brick के अंदर लगभग सात से कितना होता है बेटा, तीस परसेंट तक मॉइस्चर कंटेंट मौजूद होता है उसके अंदर। ओके, I hope आप लोगों को सब कुछ बहुत बढ़िया से समझ में आया होगा। कल से हम लोग इसका मैन्युफैक्चरिंग पढ़ेंगे और मैन्युफैक्चरिंग में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे इसके अंदर अबाउट the burning. Burning में हम लोग पूरी डिटेल बताऊंगा बर्निंग क्या होती है, इसके कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, दो तरीके की बर्निंग होती है आपकी, क्लैम्प बर्निंग और किल्न बर्निंग, तीनों एक्सप्लेन करूंगा। क्लैम्प बर्निंग में इंटरमिटेंट किल्न क्या होती है, बुल ट्रेंच किल्न क्या होती है, अप ड्रॉट डाउन ड्रॉट, उसके बाद में आपके पास हाफ बर्न किल्न क्या होती है, फिर इनके डिफरेंसेस आएंगे क्लैंप और किल्न के डिफरेंसेस, उसके बाद में आपके पास फिजिकल properties रहेंगी इसकी, फिर <clears throat> IS codal provision रहेगा कुछ, IS codal के बाद में IS code के आधार पर इसकी स्ट्रेंथ, और फिर उसके बाद बहुत सारी चीजें आपको बताऊंगा। हैवी ड्यूटी bricks क्या होती हैं, रिफ्रैक्टरी bricks क्या होती हैं, उसके बाद में आपकी ये रिफ्रैक्टरी brick के क्लासिफिकेशन है, हॉलो bricks क्या होती है, परफोरेटेड brick, डिफेक्ट्स इन brick क्या होते हैं, brick masonry, सारा कुछ मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता दीजिए आप लोगों को क्लास में कैसा लगा है पढ़ के, आप लोगों को मजा आया या नहीं आया। और सबसे लास्ट में एक चीज आप लोगों को बोलना चाहूंगा कि अगर इस तरीके से आप लोग काम कर रहे हैं, this should be the highest potential of yourself. सबसे पहले दिखाया मैंने how to work smarter, smarter work कैसे करना चाहिए। सबसे पहला मेक अ वीकली प्लान, पूरे वीक का एक प्रॉपर प्लान बना के तैयार कीजिए। टर्न ऑफ your phone, <clears throat> जब आप पढ़ रहे हैं तो अपने फोन को टर्न ऑफ कर दीजिए, मतलब कि ऑनलाइन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं वही ठीक है, लेकिन अगर आप नोट्स ले रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, तो आप उस टाइम पे फोन का इस्तेमाल ना करें। <clears throat> तीसरा, डोंट मल्टीटास्क, दस काम नहीं करें कि फोन से तुम पढ़ भी रहे हो और उसी टाइम पर आप लोग किसी को मैसेज भी करो, चैटिंग करो, नहीं करें। तीसरा पॉइंट। <clears throat> चौथा पॉइंट है ऑलवेज बी ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज रहें कि आज मुझे बैठ के पढ़ना है तो पढ़ना है, मेरा सिस्टमेटिक टेबल चेयर है उस पर बैठ के मुझे डेली टाइम देना है, मतलब देना है। This should be your attitude. Next है मेजर रिजल्ट नॉट टाइम। समय को मेजर मत करें, समय की आकलन मत करें कि इतना समय बचा है, आकलन करें कि जो मैंने अभी तक किया उसमें मेरे रिजल्ट जो आए उनमें कितना इंप्रूवमेंट किया, पहले क्या रिजल्ट था, बाद में क्या रहा, उसके बाद क्या रहा, इसका कंपैरिजन करें। तीसरा, take regular breaks, regular breaks लें। ऐसा नहीं है ओवरबर्डन आ जाएगा तो आप धीरे धीरे इरिटेट हो जाओगे और उसके बाद में बोरियत महसूस होने लगी, पढ़ाई को छोड़ दोगे। लास्ट में हैव अ प्रॉपर रूटीन, मतलब कि आपके पास एकदम प्रॉपर रूटीन होना चाहिए, सुबह उठने का, पढ़ने का, आपके फोन चलाने तक का, ब्रेक लेने तक का, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने का, सोने का, खाने का, हर चीज का एक प्रॉपर रूटीन होना चाहिए। नेक्स्ट है आपके पास में outsource as much as you can, मतलब कि जितना बाहर से आप सीख सकते हो दुनिया से आप सीखने की कोशिश करिए। और सबसे लास्ट में फिनिश व्हाट यू स्टार्टेड, जो आपने शुरू किया उसको खत्म करें। ये एटीट्यूड से काम करोगे। डेली मैं जो लेके आता हूं आप लोगों के, इसलिए लेके आता हूं ताकि आप लोग एक अच्छे इंसान के साथ साथ एक सक्सेसफुल इंसान भी बने। सो, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then take care, thank you so much, love you, bye bye.